क्या हाल चाल है भाई? एकदम हो गया लंच वंच सबका? ऑल सेट? चलिए बेटा, हाँ जी, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए बेटा करते हैं आज की क्लास स्टार्ट। तो अभी तक जितनी भी पढ़ाई हमने करी उन सारी बातों को रिवाइज करेंगे, फिर आगे वाली बातों को क्लब करेंगे। तो रिवीजन में आप लोग भी पार्टिसिपेट करिएगा बेटा, रिवीजन आपके लिए हो रही है तो प्लीज आप सब यहाँ पर जवाब देंगे। सबसे पहली बात बेटा, इंडिया में law बनाने के लिए सबसे बड़ी अथॉरिटी कौन सी होती है? कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन ने law बनाने की पावर किसको दे रखी है? पार्लियामेंट को। That is parliament is the legislative organ. और किसी भी कानून को बेटा अगर चलाना है तो एग्जीक्यूटिव ऑर्गन कौन होता है? Central government. और किसी भी कानून की इंटरप्रिटेशन में अगर दिक्कत आ जाए तो उसके लिए जुडिशरी, that is हमारे कोर्ट्स को एस्टेब्लिश किया गया है। एंड जी पार्लियामेंट के पास कानून बनाने की पावर है, ये बात संविधान के कौन से आर्टिकल में लिखी थी? 245, जहां पर पार्लियामेंट आप law बना सकते हो, पर पार्लियामेंट के साथ साथ एक और अथॉरिटी को कानून बनाने की पावर दी गई है, किसको? स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली। और इसी के अगले आर्टिकल 246 ने बेटा एक बात और क्या क्लैरिफाई करी कि पार्लियामेंट आप कानून बना तो सकते हो, पर आप सिर्फ उन मुद्दों पर कानून बना पाओगे जो कहां पर लिखे हुए हैं? यूनियन लिस्ट में। स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली आप उन मुद्दों पर कानून बना पाओगे जो कहां लिखे हैं? स्टेट लिस्ट। और एक और लिस्ट आती है बेटा कौन सी? कॉन्करेंट। उस पर कानून कौन बनाएगा? दोनों। और अगर दोनों के कानून में क्लैश आ गया, किसका कानून प्रिवेल करेगा? पार्लियामेंट। और अगर कोई मुद्दा बेटा कहीं लिखा ही नहीं है, उन सारे रेजिडरी मैटर्स पर कानून बनाने की पावर किसके पास है? पार्लियामेंट के पास। और यहीं से पार्लियामेंट ने कंपनीज एक्ट 2013 बनाया था। और जी पार्लियामेंट की जब हम बात करते हैं उसमें लोकसभा, राज्यसभा एंड प्रेसिडेंट आते हैं। एंड कंपनीज एक्ट के ऊपर प्रेसिडेंट ने साइन किए थे 29 अगस्त 2013 को। पर क्या बेटा ये पूरा का पूरा कानून उसी दिन फोर्स में आ गया था, धीरे धीरे फोर्स में आया था? धीरे धीरे फोर्स में आया था। इसकी लीगल बैकिंग कंपनीज एक्ट के कौन से सेक्शन में दी हुई है? सेक्शन नंबर 1। तो बेटा हम आए थे सेक्शन 1 पर, और सेक्शन 1 हमने पढ़ा जिसमें सब सेक्शन 1 ने तो बताया कि इस एक्ट का टाइटल होगा कंपनीज एक्ट 2013। सब सेक्शन 2 ने बताया कि आपका पूरे इंडिया पर अप्लाई करेगा। एंड फिर बेटा आपका सब सेक्शन 3 आया, उसने क्या बताया भाई? पार्लियामेंट ने कहा हमने पूरा कंपनीज एक्ट बना तो दिया है, पर ये वाला कानून धीरे धीरे फोर्स में आएगा और कब कब कौन सा सेक्शन फोर्स में लाना है ये बताने की पावर उन्होंने किसको दे दी? सेंट्रल गवर्नमेंट को। और सेंट्रल गवर्नमेंट बेटा नोटिफिकेशन निकाल निकाल कर धीरे धीरे कंपनीज एक्ट के सेक्शन को नोटिफाई करता गया एंड ग्रेजुअली आपका companies act slowly and steadily force में आ गया। बेटा यही सारी बात हमने जानी। तो सेक्शन 1 ने तो हमें एक्सटेंड बता दिया। इसके बाद बेटा कंपनीज एक्ट के सेक्शन 2 में हमें क्या देखने को मिल जाती है? डेफिनेशन, जिसमें हमने सबसे पहले और इंपॉर्टेंट डेफिनेशन पढ़ी थी ऑफ द वर्ड कंपनी। कौन से सेक्शन में डिफाइन था? सेक्शन 2 क्लॉज 20। कैसे डिफाइन किया गया था कंपनी को? आंसर आना चाहिए सबका। Company means a company incorporated under this act और अंडर एनी प्रीवियस कंपनी law. तो जी चाहे आप नए कंपनीज एक्ट में बने थे चाहे पुराने में, दोनों पर ही नया वाला कंपनीज एक्ट आपका अप्लाई कर जाता है। पर फिर बेटा हमने एग्जांपल लिया था एक कंपनी का, चाइना लाइफ इंश्योरेंस, जो इंडिया के बाहर बनी थी, इंडिया से कोई लेना देना नहीं था। ऐसी कंपनी को हम नाम क्या देते हैं? Company incorporated outside India. क्या वो हमारे law के लिए कंपनी है? नहीं। और उस पर क्या हमारा कंपनीज एक्ट अप्लाई करेगा? नहीं। पर फिर बेटा हमने एग्जांपल लिया था नोकिया का, बनी तो फिनलैंड में है पर इंडिया में भी उसका एक प्लेस ऑफ बिजनेस है। ऐसी कंपनी को नाम क्या देंगे? फॉरेन कंपनी। क्या फॉरेन कंपनी हमारे law के लिए बेटा कंपनी होती है? नहीं। पर क्या हमारा कंपनीज एक्ट थोड़ा थोड़ा उस पर फिर भी अप्लाई कर जाता है? यस, वो वाली बात हम सीखेंगे चैप्टर 22 ऑफ द कंपनीज एक्ट में कि कितना कितना कंपनीज एक्ट फॉरेन कंपनी पर करता है अप्लाई। इसके बाद बेटा यही बात आपकी सेक्शन 1 के सब सेक्शन 4 में रिपीट हो गई थी कि ये वाला कंपनीज एक्ट नए कंपनीज एक्ट की कंपनीज पर और पुराने law की कंपनी दोनों पर अप्लाई करेगा। पर फिर इसने कहा जी इंडिया में कुछ ऐसी कंपनीज हैं जो बनी तो कंपनीज एक्ट में है पर उन पर साथ साथ उनका एक स्पेशल एक्ट भी अप्लाई कर जाता है, for example banking, insurance, electricity. तो ऐसी कंपनी कंपनीज एक्ट की भी बातें मानती है और स्पेशल एक्ट की भी, पर अगर कभी भी क्लैश आएगा वो किसकी बात मानेगी?
स्पेशल एक्ट की बात बेटा उस केस में करेगी प्रिवेल। और सेक्शन वन ने बेटा जाते जाते लास्ट क्लॉज में सीजी को एक और पावर दे दी थी। क्या पावर दी थी सीजी को? कि सीजी चाहे तो किसके ऊपर कंपनीज एक्ट का कोई भी प्रावधान अप्लाई कर सकते किसी भी बॉडी कॉर्पोरेट के ऊपर। तो सीजी अगर आप चाहो आप किसी भी बॉडी कॉर्पोरेट पर कंपनीज एक्ट की कोई भी बात अप्लाई कर सकते हो। और यहीं से बेटा हमने बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब जाना था। बॉडी कॉर्पोरेट आपका डिफाइन था सेक्शन टू क्लॉज इलेवन में। और कैसे डिफाइन किया था? क्या बेटा लॉ मेकर ने बॉडी कॉर्पोरेट का एग्जैक्ट मीनिंग आपको बताया है? नहीं। इसकी डेफिनेशन कैसी है? इंक्लूसिव, क्योंकि लॉ ने क्या कहा? बॉडी कॉर्पोरेट इंक्लूड्स अ, यार आंसर आना चाहिए, ऐसा मजा नहीं आता। Body corporate includes a company incorporated outside India, but it does not include what? एक तो कोऑपरेटिव सोसाइटी और बॉडी कॉर्पोरेट में बेटा क्या नहीं आएगा? It does not include a body corporate with CG में नोटिफाई। क्या बेटा सीजी ने अभी तक किसी को भी बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन से बाहर किया है? एशियन डेवलपमेंट बैंक। पर सीजी किसको बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन से बाहर नहीं कर सकती? एक कंपनी को बेटा बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन से बाहर नहीं किया जा सकता। इसके बाद बेटा लोग कंपनी क्यों बनाते हैं हमने वो जाना, उसके दो एग्जांपल्स लिए थे कि ताकि हमारी लायबिलिटी कहीं ना कहीं लिमिट हो पाए बिजनेसेस के लॉसेस तक, एंड दूसरा segregation of risk and return. And वहीं से हमने कंपनीज के सारे फीचर भी डिस्कस करना स्टार्ट किया। और सबसे पहली बात हमने समझी भाई कंपनी क्योंकि एक आर्टिफिशियल पर्सन है, इसको law में जन्म देने का एक प्रोसेस होता है, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं incorporation. That is company is an incorporated association. Incorporate होते ही ये एक ऐसी एंटिटी है जो एग्जिस्ट तो करती है पर किसी को दिखती नहीं, तो it is an artificial person. अगला फीचर बेटा कौन सा आ गया था? सेपरेट लीगल एंटिटी की। कंपनी एंड शेयर होल्डर दोनों अलग अलग है, और कल को अगर शेयर होल्डर्स की डेथ हो भी गई तब भी क्या कंपनी की एग्जिस्टेंस को फर्क पड़ेगा? नहीं, क्योंकि वहां पर क्या होगा? परपेचुअल सक्सेशन। और बेटा कंपनी के जितने एसेट्स है कंपनी उनकी खुद मालिक है, शेयर होल्डर मालिक होते हैं, कंपनी खुद मालिक है। That is company own all the assets in its own name. किसी को भी केस करना है कंपनी अपने नाम में करेगी। अगली बात बेटा कंपनी में मेंबर की जो लायबिलिटी होती है वो लायबिलिटी कैसी होती है? लिमिटेड। कहां तक लिमिटेड होती है बेटा? डिपेंड करेगा आपने कैसी कंपनी बनाई। अगर आपने बनाई है कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स, ऐसे केस में मेंबर की लायबिलिटी कौन से अमाउंट तक होती है? Amount unpaid if any on the share. अगर आपने बनाई है कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी, यहां पर मेंबर की लायबिलिटी कहां तक लिमिटेड होती है? गारंटी अमाउंट जो मेंबर कब ला करके देता है कंपनी के वाइंडिंग अप पर। और अगर आपने बेटा अनलिमिटेड कंपनी बनाई है, क्या यहां पर मेंबर की लायबिलिटी पर कोई भी लिमिट होती है? नहीं, यहां पर मेंबर की लायबिलिटी आपकी अनलिमिटेड रह सकती है। अगला फीचर बेटा आ गया था कॉमन सील का। क्या कॉमन सील का फीचर आज के दिन में मैंडेटरी है, वॉलंटरी है? अगला फीचर बेटा हमने देखा था ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर। अगर आप पब्लिक कंपनी बनाते हो बेटा, पब्लिक कंपनी का शेयर कैसे ट्रांसफरेबल होता है? फ्रीली। पर प्राइवेट कंपनी का share is transferable subject to some restriction. अगला फीचर हमने जाना बेटा लिमिटेशन ऑफ एक्शन। हर कंपनी के काम करने का एक दायरा होता है, जो दायरा लिखा होता है मेमोरेंडम के ऑब्जेक्ट क्लॉज में, और हर कंपनी को उस दायरे में रहकर काम करना होता है, क्योंकि अगर आपने ऑब्जेक्ट क्लॉज से बढ़कर कोई काम कर दिया बेटा, ऐसी ट्रांजेक्शन पर क्या बोलते हैं? Ultra vires, and ultra vires transactions are void ab initio. And lastly बेटा हमने एक फीचर जाना था सेपरेट मैनेजमेंट का, कि कंपनी में मेंबर्स पैसा लगाते जरूर है पर कंपनी को चलाते हैं डायरेक्टर। पर बेटा क्या कंपनी में हर डिसीजन डायरेक्टर अपनी मनमर्जी से ले सकते हैं? कभी-कभी मेंबर से पूछना पड़ता है।
पूछना पड़ता है। तो बेटा अगर आपसे कोई सवाल पूछे कि कंपनी की कोई पावर कौन एक्सरसाइज करेगा, दैट इज आज अगर कंपनी को एक काम करना है और law में कुछ बता नहीं रखा कि काम डायरेक्टर करेंगे या मेंबर, तो वो काम करने की इंप्लाइड पावर किसके पास है? डायरेक्टर, क्योंकि all the powers of the company is always exercise by the director unless and until it is reserved for member. That is भाई अगर वो काम मेंबर के लिए रिजर्व्ड है तब तो हम मेंबर से पूछेंगे, वरना वो काम डायरेक्टर अपने आप कर लेते हैं। और बेटा जितने भी काम मेंबर के लिए रिजर्व्ड होते हैं, मेंबर के कामों को law में क्या नाम दिया जाता है? बिजनेस। और बिजनेस कितने टाइप के होते हैं? दो। कौन कौन से? Ordinary business and special business. Ordinary business पूरे law में कितने हैं? सिर्फ चार, बाकी सारे कैसे होते हैं? Special business. Ordinary and special business का सेक्शन नंबर किसी को याद हो बेटा? बिजनेस कितने हैं? दो। तो सेक्शन भी कौन सा था? 102। और बेटा इन बिजनेसेस पर मेंबर अपना अप्रूवल देने के लिए क्या पास करते हैं? रिजोल्यूशन। और रिजोल्यूशन भी कितने टाइप के होते हैं? दो। कौन कौन सा? ओआर या एसआर, ऑर्डिनरी या स्पेशल रिजोल्यूशन। और इसका सेक्शन आता है 114। एंड ऑर्डिनरी बिजनेस के लिए ओआर एंड स्पेशल बिजनेस के लिए एसआर, ऐसा कोई भी लॉजिक नहीं है। ओआर को बेटा पास कब माना जाएगा? When votes in favour are more than the votes casted against. और एसआर को पास कब मानेंगे? When votes in favour are at least 3 times the votes casted against. OR या एसआर पास कराने के लिए या तो आप मेंबर की जनरल मीटिंग बुला सकते हो या आप उन्हें चिट्ठी डाल सकते हो। मेंबर को चिट्ठी डालने को क्या बोला जाता है? पोस्टल बैलेट। तो जी आप पोस्टल बैलेट के थ्रू भी वोटिंग करा सकते हो। अगर आपने मीटिंग बुलाई है, मीटिंग में वोटिंग का पहला तरीका कौन सा होता है? शो ऑफ हैंड्स। बेटा शो ऑफ हैंड्स में वन पर्सन वन वोट होता है, वन शेयर वन वोट होता है, वन पर्सन वन वोट। तो अगर किसी मेंबर के पास ज्यादा शेयर है और वो शो ऑफ हैंड से खुश नहीं है, वो क्या डिमांड कर सकता है? पोल। और अगर पोल डिमांड होगा फिर क्या होगा? वन शेयर वन वोट। और एक लास्ट मेथड जनरल मीटिंग में वोटिंग का कौन सा आ जाता है? E voting. Show of hand का सेक्शन आता है 107, पोल का 109, ई वोटिंग का 108, पोस्टल बैलेट का 110। Coming down to director, director पूरे law में कितने टाइप के रिजोल्यूशन पास करते हैं? दो। या तो वो पास कर सकते हैं एक सिंपल रिजोल्यूशन बाय मेजोरिटी, या वो पास करते हैं बेटा यूनानिमस रिजोल्यूशन। यूनानिमस रिजोल्यूशन की आवश्यकता पूरे law में सिर्फ कितने कामों के लिए है? तीन। ध्यान रखना। उसके अलावा डायरेक्टर हमेशा एक रिजोल्यूशन बाय मेजोरिटी पास करते हैं। इनको पास करने के लिए या तो आप डायरेक्टर की क्या बुला सकते हो बेटा? बोर्ड मीटिंग, या आप क्या चाहो तो डायरेक्टर को चिट्ठी भी डाल सकते हो। यस, डायरेक्टर के चिट्ठी डालने को बेटा हम क्या कहते थे? रिजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन। और अगर डायरेक्टर्स चाहते हैं वो अपनी पावर को डेलीगेट भी कर सकते हैं। यहां पर एक छोटा सा पॉइंट, कल डाउट आया था, मैं सबको बताऊं बेटा, जब आपने डायरेक्टर्स की बात लिखी थी, मैं चाहूंगा आप डायरेक्टर्स वाले पॉइंट पर फिर से वापसी आए जहां पर आपने डायग्राम बनाया था सेपरेट मैनेजमेंट का। प्लीज कम टू दैट। बेटा जब आपने डायरेक्टर्स का डायग्राम बनाया था, हमने क्या सीखा था? डायरेक्टर दो टाइप के रिजोल्यूशन पास करते हैं, बाय मेजोरिटी या यूनानिमस। और उसके बाद मैंने आपको क्या कहा था, वो पास आप कैसे करा सकते हो, या तो बोर्ड मीटिंग में या रिजोल्यूशन बाय सर्कुलेशन। बेटा इसका एरो आई होप आपने मेरे जैसे ही तरीके से बनाया होगा, क्योंकि मैंने एरो कैसे बनाया था, मैंने यूनानिमस के नीचे लिखा था बोर्ड मीटिंग और मेजोरिटी के नीचे दो एरो लगाए थे। इसका मतलब क्या बेटा, जो यूनानिमस रिजोल्यूशन है वो हमेशा कहां पर पास होगा? बोर्ड मीटिंग में। ध्यान रखना, उसके लिए आपके पास आरबीसी की इजाजत नहीं होती। तो अगर किसी बच्चे ने गलती से जल्दीबाजी में ऐसा एरो बनाया वो गलत है, ध्यान रखना। जो आपका यूनानिमस रिजोल्यूशन है वो हमेशा बोर्ड मीटिंग में ही पास करवाया जाएगा। कमिंग डाउन टू बेटा आगे वाला टॉपिक, फिर हमने कंपनी की सेपरेट लीगल एंटिटी के फीचर की चर्चा करी और उसमें दो केसेस डिस्कस किए थे। पहले केस में उसने अपना शूज मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस कंपनी के नाम में ट्रांसफर कर दिया था, केस का नाम अरे आंसर ना चाहिए। केस का नाम सेलेमन वर्सेस सेलेमन कंपनी लिमिटेड। दूसरे केस में बेटा एग्रीकल्चर इनकम कमाने के लिए कंपनी बनाई गई थी, पर जब कंपनी ने वो इनकम पास ऑन करी वो डिविडेंड की तरह टैक्स हो गई। केस का नाम मिसेस बच्चा एफ गुजदार। तो अभी कंपनी एक बहुत इंटरेस्टिंग एंटिटी है, उसका इस्तेमाल अगर आप तरीके से करोगे law में बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे, पर अगर आप कंपनी का मिसयूज करना स्टार्ट कर दोगे तो ऐसे केस में बेटा क्या कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट हो सकती है? यस, फॉर एग्जांपल अगर आप चार कंपनीज बनाकर अपनी इन्वेस्टमेंट को स्प्लिट करके टैक्स बचाने की कोशिश करोगे, कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट कर दी जाएगी। केस का नाम सर दिनशा मैनेकजी पैटेड। या बेटा अगर आप कोई कॉन्ट्रैक्ट की ऑब्लिगेशन अवॉइड करने के लिए, क्लाइंट सॉलिसिट अवे करने के लिए आप एक नई कंपनी खोलते तो भी कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट होगी। केस का नाम गिलफोर्ड मोटर वर्सेस हॉर्न। और बेटा जो कॉर्पोरेट वेल आपकी लिफ्ट होती है वो या तो इस तरीके से जुडिशियल केसेस के तहत हो सकती है या अंडर द स्टैट्यूटरी प्रोविजंस भी उसे लिफ्ट किया जा सकता है कि कभी-कभी law मेकर भी कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट करने की इजाजत आपको दे देगा। फिर बेटा हम टॉपिक पर आ गए थे types of the company. Companies कितने प्रकार की होती है, जिसमें पहला टाइप हमने सीखा था बेसिस स्टैट्यूट, कि जी बेसिस law कंपनी या तो हो सकती है company registered under the companies act, या वो हो सकती है कंपनी जैसी, मतलब वो कंपनीज एक्ट में बनती तो नहीं है पर दिखने में कंपनी जैसी लगती है, उसको हम कहते हैं statutory corporation, for example LIC. तो बेटा ये क्लासिफिकेशन हमने जाना था। फिर हम आए थे बेसिस रजिस्ट्रेशन, ये आज हमें स्टार्ट करना है। तो this is all about this batch so far that we have covered. Any doubts? हाँ जी, कोई डाउट? गुड आफ्टरनून चिन्मय। चलो भाई एक सवाल आ रहा है बड़ा अजीब सा, आदित्य भी एक सवाल पूछ रहे हैं, सर जो भी आप क्लास में कराते हो बेटा आप इसका जवाब देना, सर जो भी आप क्लास में कराते हो उसको घर जाकर बस एक बार आराम से रीड कर ले तो क्या एग्जम्पशन आ सकती है? बेटा एग्जम्पशन लाना, रैंक लाना ये मेरे हाथ में नहीं है, ये आपके हाथ में है। आप एक चीज समझना, मैं जब पढ़ाता हूँ मेरे से पढ़ा हुआ बच्चा रैंक भी लाता है, मेरे से पढ़ा हुआ बच्चा एग्जम्पशन भी लाता है और मेरे से पढ़ा हुआ बच्चा फेल भी होता है। तो क्या मैं सबको अलग अलग पढ़ा रहा हूँ? नहीं, मैं तो सबको एक ही चीज पढ़ा रहा हूँ। अब उसको आप कितने अच्छे से ग्रास्प करते हो, कितने अच्छे से रिवाइज करते हो, कितने अच्छे से उसकी तैयारी करते हो और पेपर में कैसा परफॉर्म करते हो, वो आपका पार्ट है। तो अगर आप अपना पार्ट अच्छे से परफॉर्म करोगे, घर जाकर जितना मैं पढ़ाता हूँ उसको रिवाइज करोगे अच्छे से, जब भी मैं क्वेश्चंस कराऊं उनको लिख कर देखोगे, टेस्ट दोगे, तो अगर आप अपना काम ऑनेस्टली करोगे तो मैं बार बार कहता हूँ रैंक एग्जम्पशन ये सब बाय प्रोडक्ट है, ये ऑटोमेटिकली आ जाएगा। और डे वन पे मैंने कहा था बेटा हमारा टारगेट रैंक एग्जम्पशन है ही नहीं, मेरा टारगेट सिंपली है सौ नंबर, सौ नंबर का पेपर दे रहे हो तो हमें सौ लाने हैं, यही सोचकर आपको law का पेपर लिखना है। अब चाहे जितने मर्जी आए, हमें तैयारी सौ की करनी है, बस उस टारगेट से आप चलना। एक और सवाल आता है, पता नहीं कैसे आंसर करो बच्चा का, सर law याद कैसे करनी है, क्या जवाब हुआ बेटा इसका? तो बेटा बचपन से स्कूल में जो याद करने का तरीका सीखा है वो यहाँ अप्लाई करना है। बचपन से आप जैसे कोई भी थियरी सब्जेक्ट याद करते आए हो, सेम पैटर्न पे आपकी law याद होगी, बस law को कभी रटना मत। law को हमेशा लॉजिकली अगर आप पढ़ोगे, किसी भी चीज का अगर आपको एक बार लॉजिक समझ में आ गया कि law मेकर ने ऐसी बात क्यों लिखी, फिर उसको याद करना आसान हो जाएगा। अल्टीमेटली तो याद करना है, पर याद करने से पहले अगर आपने उसका लॉजिक पकड़ लिया तो आपके लिए याद करना कंपेरेटिवली आसान होगा। और उसका एक और फायदा है, पेपर में बाई चांस अगर आपको एग्जैक्ट law की लैंग्वेज या एग्जैक्ट वर्ड याद नहीं आ रहे, पर अगर आपको लॉजिक पता है, आप उस बात को बिल्कुल अपने आप ड्राफ्ट कर कर लिख पाएंगे। तो वही बेसिक्स, या मैं एक चीज कहूंगा बेटा, बेसिक्स ऑफ स्टडीज कभी भी चेंज नहीं हो सकते। जो बचपन से आपने बेसिक्स ऑफ एजुकेशन या पढ़ने का तरीका रखा है वो कभी भी चेंज नहीं होगा। अपनी सिंसेरिटी, रेगुलरिटी, शुरुआत से अपनी तरीके से पढ़ाई कर कर चलना, basics of studies can never change. और बेटा ये आपके इंटर की कोर्स की या जर्नी की शुरुआत है, स्टार्टिंग से ही रेगुलर रहना। बेटा ये कॉलेज या मैं कहूंगा टेंथ इलेवंथ के पेपर नहीं है कि आप सोचोगे आखिरी के एक दो महीने में मैं एक्स्ट्रा एफर्ट डालूंगा और पास हो जाऊंगा, नहीं, प्रोफेशनल लेवल का पेपर है, अभी तो सिलेबस बहुत लिमिटेड है।
Within a matter of two three weeks आपको रियलाइज हो जाएगा कि सिलेबस की डेप्थ कितनी है, किस एक्सटेंट तक जाकर इंस्टीट्यूट सवाल बनाता है, वो आपको समझ में आएगा। तो इसलिए इतना हल्के में मत लेना, शुरुआत से रेगुलर रहना, जो भी टीचर जो पढ़ा रहा है उसको रिवाइज करो, उसकी तैयारी करो, तो बिल्कुल आपका लास्ट रिजल्ट अच्छा आएगा। सर डोंट वरी भाई, इस सवाल का जवाब भी आपको मिल जाएगा। अच्छा, वो कह रहे हैं सर एसआर एंड ओआर में किस टाइप के डिसीजन लिए जाते हैं? तो जो भी डिसीजन लॉ मेकर को लग रहे हैं कि ये काम डायरेक्टर अकेले ना कर पाए, पहले मेंबर से पूछ लें। अब जी किस काम के लिए कब ओआर चाहिए, कब एसआर चाहिए, बेटा ये कैसे पता चले? बताओ, जवाब देखा था हमने, कैसे पता चले कि इस काम के लिए ओआर या एसआर की रिक्वायरमेंट है या नहीं, कैसे पता चलेगा बेटा? लॉ के रिस्पेक्टिव सेक्शन में जाकर बेटा आपको देखना पड़ेगा कि लॉ मेकर ने वो काम करने के लिए क्या मेंबर से परमिशन मांगना जरूरी करा है या नहीं। तो अगर लॉ में कुछ नहीं लिखा डायरेक्टर वो काम कर लेंगे, अगर लॉ में लिखा है तो ओआर या एसआर पास करा जाएंगे। चलिए जी, तो this all about this batch I would say so far. तो क्लास वन से लेकर बेटा अभी तक यही सारी कवरेज हमने करी है। चलते हैं अब आगे। हाँ जी, बेसिस स्टैट्यूट कि जी लॉ के आधार पर कंपनीज कैसे कैसे हो सकती हैं, या तो वो होगी कंपनीज एक्ट वाली कंपनी जिसे कंपनीज एक्ट में बनाया गया है, या कुछ ऐसी एंटिटीज होती हैं जो दिखने में कंपनी जैसी लगती हैं पर वो कंपनीज एक्ट में नहीं बनती, वो बनती हैं पार्लियामेंट या स्टेट के किसी अलग स्पेशल एक्ट में। फॉर एग्जांपल एलआईसी। एलआईसी देखने में आपको कंपनी जैसी जरूर लगती है, पर क्या वो कंपनी है? नहीं, क्योंकि वो कंपनीज एक्ट में इनकॉर्पोरेट नहीं हुई। उसके लिए पार्लियामेंट ने एक अलग कानून पास करके उसे बनाया। तो ऐसी एंटिटीज को हम एक नाम क्या दे देते हैं? स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन। एक और सवाल जो आया था वो ये आया था, सर एलआईसी अगर कंपनी नहीं है फिर उसका शेयर लिस्टेड कैसे है? सवाल ये आया था। एलआईसी क्या मार्केट में लिस्टेड है, स्टॉक मार्केट पर? बिल्कुल लिस्टेड है बेटा। लास्ट ईयर इसका आईपीओ आया था, लास्ट ईयर एलआईसी पहली बार लिस्ट हुई थी। तो जी एलआईसी लिस्टेड कैसे है फिर अगर ये कंपनी नहीं है तो? तो बेटा ये कहां पर लिखा है कि शेयर सिर्फ कंपनी का हो सकता है? अगर पार्लियामेंट एलआईसी एक्ट में लिख दे कि जी एलआईसी भी शेयर इशू कर सकती है, वो एलआईसी एक्ट में लिख दे कि इसका शेयर भी लिस्ट हो सकता है, तो क्या एलआईसी भी लिस्ट हो सकती है? यस। तो वो सारी लीगल बैकिंग एलआईसी एक्ट से निकल करके आती है, वहां ये सारी बातें लिखी हैं कि एलआईसी में भी शेयर्स होंगे, यहां भी शेयर होल्डर होंगे, ये भी लिस्ट हो सकता है। तो ध्यान रखना उनको आप बिल्कुल लिस्ट, या लिस्ट करवा सकते हो, चलेगा। हाँ जी गोपाल, बिल्कुल तो एग्जाम्पल आपने दिया। चलिए बेटा चलते हैं अब आगे। तो लास्ट क्लास में हमने अपना टॉपिक स्टार्ट किया था टाइप्स ऑफ द कंपनी। आज आते बेटा उस टॉपिक पर। विवेक कह रहे सर चार्टर्ड कंपनीज क्या होती हैं? अरे यार, तो मेरे को बता दो चार्टर्ड अकाउंटेंट क्या होता है? कंपनीज पे तो बाद में आएंगे बेटा। आप जो कोर्स कर रहे हो सीए, इसमें जो वर्ड है चार्टर्ड, ये कहां से आया है? भाड़े का। चार्टर्ड का मतलब, चार्टर का अगर आप डिक्शनरी मीनिंग हिंदी में देखोगे तो भाड़े का, उधार पे लिया गया, भाड़े किराए पे लिया गया, तो भाड़े का अकाउंटेंट। हम, हम सब भाड़े के अकाउंटेंट है नहीं। But do you mean by chartered in your word CA? CA में जो चार्टर्ड आता है उसका मतलब क्या होता है बेटा?
रॉयल ऑर्डर। तो बेटा जो वर्ड चार्टर्ड है उसका मतलब क्या है? एक रॉयल ऑर्डर। रॉयल ऑर्डर मतलब सर जब तक बेटा हमारे देश में आजादी नहीं प्राप्त हुई थी तब तक हमारे देश में ब्रिटिशर्स का शासन था, और ब्रिटिशर्स में पहले ईस्ट इंडिया कंपनी का कंपनी रूल चला करता था, पर जैसी कंपनी अच्छे से यहाँ पेनिट्रेट कर गई फिर इंडिया में डायरेक्टली क्राउन रूल चलता था, मतलब सीधा इंग्लैंड की महारानी इंडिया को रूल किया करती थी, उसको हम कहते थे क्राउन रूल। तो इंडिया में किसी को भी उस समय अगर अकाउंटेंट बनना होता था तो महारानी अपनी तरफ से एक रॉयल ऑर्डर या रॉयल चार्टर पास करके उन्हें अकाउंटेंट का दर्जा दिया करती थी, और वहीं से वो वर्ड चार्टर्ड डिराइव हुआ है, और वही नाम हमारे या हमारे प्रोफेशन के अंदर जुड़ गया चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो मतलब हमारे यहाँ पर जो चार्टर्ड वर्ड आ रहा है वो एक रॉयल ऑर्डर, उस लेवल का अकाउंटेंट आप बनने वाले हो, तो वहीं से बेटा चार्टर्ड कंपनी भी वर्ड डिराइव्ड है, मतलब ऐसी कंपनीज जिन्हें क्वीन के चार्टर पास करके इनकॉर्पोरेट किया जाता था, इंग्लैंड वगैरह में आपको ये कॉन्सेप्ट देखने को मिल जाता है। चलिए एनीवेज, तो दिस इज ऑल अबाउट बेटा आपका क्लासिफिकेशन बेसिस स्टैट्यूट। अगला क्लासिफिकेशन बेटा जो आज हमें स्टार्ट करना है दैट इज बेसिस रजिस्ट्रेशन। कि रजिस्ट्रेशन के आधार पर जब आप कंपनी इनकॉर्पोरेट करने जाते हो वो कितने प्रकार की हो सकती है, या तो बेटा वो कैसी कंपनी हो सकती है, पब्लिक कंपनी, या वो हो सकती है आपकी प्राइवेट कंपनी। तो basis registration, a company can either be a public company और it can either be a private company. तो बेटा लास्ट क्लास में भी जाते जाते एक सवाल पूछा था, शायद आपने घर पर थोड़ा सा research किया हो, कितने बच्चों को ये पता है या मानते हैं कि जी पब्लिक कंपनी में सरकार की कुछ ना कुछ हिस्सेदारी तो पक्का होगी। पब्लिक कंपनी एक ऐसी कंपनी जिसमें सरकार का कुछ ना कुछ स्टेक या इंटरेस्ट होगा। कितने बच्चे ऐसा मानते हैं? कितने बच्चे ऐसा नहीं मानते? अरे पब्लिक कंपनी में गवर्नमेंट की शेयर होल्डिंग होना क्या बेटा जरूरी नहीं होता? ध्यान रखना नहीं होता बेटा। पब्लिक कंपनी में सरकार की हिस्सेदारी हो ये जरूरी नहीं है। फॉर एग्जांपल आप रिलायंस देखते हो, टाटा मोटर्स देखते हो, टाटा स्टील देखते हो, जितनी भी कंपनीज आप ये स्टॉक मार्केट पर देखते हो ये बेटा प्राइवेट कंपनीज हैं, पब्लिक कंपनीज हैं। These all are public companies. और क्या हर कंपनी में गवर्नमेंट ने शेयर खरीद रखा है, ये मैंडेटरी है? नहीं। आप इनकी शेयर होल्डिंग उठाकर देखना, हर कंपनी में आपको सरकार की भागीदारी नहीं मिलेगी। मतलब गवर्नमेंट की शेयर होल्डिंग से एक कंपनी का पब्लिक या प्राइवेट होना डिसाइड नहीं होता। हाँ, अगर किसी भी पब्लिक या प्राइवेट कंपनी में सरकार की शेयर होल्डिंग है और एक सिग्निफिकेंट लेवल की है, तब ऐसी पब्लिक या प्राइवेट कंपनी को हम एक नया नाम क्या दे सकते हैं? गवर्नमेंट कंपनी। तो ध्यान रखना, किसी भी पब्लिक या प्राइवेट कंपनी में अगर सरकार शेयर खरीदना स्टार्ट कर दे और एक सब्सटेंशियल लेवल तक उसकी शेयर होल्डिंग चला जाए, बेटा वो सब्सटेंशियल लेवल कितना होता है वैसे तो सीखेंगे, पर कितना होता है पता होता है? ध्यान रखना 51%। तो अगर सरकार का शेयर होल्डिंग एक डिसेंट लेवल तक पहुंच जाए तब उस कंपनी को हम एक नया नाम क्या दे देते हैं? गवर्नमेंट कंपनी की। जी अब ये एक गवर्नमेंट कंपनी यहां पर बन चुकी है। तो अगर किसी भी पब्लिक या प्राइवेट कंपनी में गवर्नमेंट 51% के अराउंड होल्ड करे तब उसको गवर्नमेंट कंपनी बोलते हैं, या सरल भाषा में लेमैन या मार्केट टर्मिनोलॉजी में उसको एक और नाम क्या दिया जाता है? पीएसयू। तो गवर्नमेंट कंपनी का ही एक और नाम क्या होता है? पीएसयू, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। तो उसको आप पब्लिक कंपनी से कभी भी मिक्स मत करना, वो गवर्नमेंट कंपनी को दिया जाने वाला एक और नाम है, शॉर्ट में हम उसे पीएसयू कह देते हैं। तो पब्लिक कंपनी और गवर्नमेंट कंपनी आपस में इंटरलिंक नहीं है। Is this clear to everyone? तो ध्यान रखना बेटा, उसका कोई भी बेसिस नहीं है। तो सर सवाल उठता है फिर law ऐसे दो टाइप की कंपनीज बनाने की इजाजत क्यों दे रहा है? वो क्यों कह रहे हैं जी बेसिस रजिस्ट्रेशन या तो कंपनी पब्लिक होगी या वो होगी प्राइवेट।
एज द नेम सजेस्ट बेटा, पब्लिक कंपनी में एक वर्ड आ रहा है पब्लिक, तो इसका मतलब क्या है? पब्लिक कंपनी एक ऐसी कंपनी होती है जिसमें पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट आ सकता है। ध्यान रखना, पब्लिक कंपनी एक ऐसी कंपनी है जिसमें पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट अगर वो कंपनी चाहे तो आ सकता है। क्या बेटा हर पब्लिक कंपनी में पब्लिक का इंटरेस्ट होगा ही होगा? इज दैट मैंडेटरी? नहीं, उसमें पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट आ सकता है। सवाल उठता है सर, किसी भी पब्लिक कंपनी में पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट किस तरीके से आता होगा? जनरली जब वो कंपनी क्या लेकर के आती होगी? पब्लिक इशू। पब्लिक इशू मतलब आईपीओ वगैरह, अगर आपने कभी नाम सुना है तो। पब्लिक कंपनी बेटा एक ऐसी कंपनी होती है जिसमें पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट या स्टेक आ सकता है, इसलिए इसको बोला जाता है पब्लिक कंपनी। फॉर एग्जांपल अगर वो चाहे तो वो पब्लिक इशू लेकर आ सकती है, तो यहां पर पब्लिक एट लार्ज इंटरेस्टेड हो सकती है। फॉर एग्जांपल रिलायंस, अदानी, टाटा, इंफोसिस, जितने भी कंपनीज बेटा आप स्टॉक मार्केट पर देखते हो, इसमें से कुछ लिमिटेड लोग इंटरेस्टेड है, पब्लिक एट लार्ज इंटरेस्टेड है। पब्लिक, यहां पर बेटा पब्लिक एट लार्ज का पैसा लगा हुआ है, तो ये सारी कंपनीज आपकी पब्लिक कंपनी का एग्जांपल बन जाती है। पर जी हर पब्लिक कंपनी में पब्लिक का इंटरेस्ट होगा ही होगा, क्या वो मैंडेटरी होता है? नहीं, इंटरेस्ट आ सकता है, अगर वो कंपनी चाहे तो पब्लिक एट लार्ज से भी पैसा वैसा रेस कर सकती है। कमिंग डाउन टू बेटा प्राइवेट कंपनी, प्राइवेट कंपनी में जो वर्ड आ रहा है वो है प्राइवेट। बेटा प्राइवेट कंपनी में प्राइवेट वर्ड का क्या मतलब है? प्राइवेट कंपनी का जो स्ट्रक्चर law के अंदर दिया गया या जिस इंटेंशन से वो बनाई गई, किस इंटेंशन से बनाई गई, जहां पर कुछ गिने चुने लोग आपस में आकर प्राइवेट अरेंजमेंट की तरह एक धंधे को चलाना चाह रहे हैं। उनका जो इंटेंशन है वो कभी भी पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट अपनी कंपनी में लाना नहीं है, वो आपस में मिलकर क्लोजली हेल्ड रहकर एक कंपनी को आपस में रन करना चाहते हैं। वो शायद ये काम एज अ पार्टनरशिप भी कर सकते थे, पर क्योंकि उन्हें कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर चाहिए था इसलिए उन्होंने प्राइवेट कंपनी बना डाली। तो इसलिए जब कुछ गिने चुने लोग आपस में मिलकर प्राइवेटली कोई बिजनेस रन करने की सोचते हैं, तब वो वहां पर प्राइवेट कंपनी बना सकते हैं। और यहीं से बेटा एक लॉजिक क्या बना, क्या प्राइवेट कंपनी में पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट कभी भी आ सकता है? ध्यान रखना, कभी आ ही नहीं सकता। प्राइवेट कंपनी एक ऐसी कंपनी है जिसमें पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट कभी भी नहीं आ सकता, उसमें पब्लिक एट लार्ज कभी भी इंटरेस्टेड नहीं हो सकती। फॉर एग्जांपल बेटा आज अगर हम बात करें, आपने शायद एक कंपनी का नाम सुना होगा जोमैटो, कुछ जोमैटो बोलते हैं, कुछ जोमाटो बोलते हैं, ठीक। जोमैटो बेटा, जोमैटो की अगर हम थोड़ी सी बैकग्राउंड में जाएं, जोमैटो जो वर्ड है कहां से डिराइव्ड है? टोमेटो से। हाँ, टोमेटो से डिराइव्ड है, टोमेटो से मिलता जुलता ही नाम उन्होंने रखा जोमैटो। तो जोमैटो का बेटा अगर आप थोड़ा सा भी हिस्ट्री उठाकर देखोगे तो जोमैटो इनिशियली कैसे काम करती थी, जोमैटो स्टार्ट कैसे हुई थी? तो बेटा जोमैटो को इनोवेट या स्टार्ट करने का जो पर्पस रहा था वो क्या रहा था, एक एम्प्लॉय थे, वो अपनी कंपनी में काम करते थे और जब लंच ब्रेक होता था ना, वो लंच ब्रेक के लिए कैंटीन में जाते थे और कैंटीन में अलग अलग स्टॉल्स लगे होते थे और वो देखते थे सारे के सारे एम्प्लॉइज अलग अलग स्टॉल्स के मेन्यू उठाने के लिए भाग रहे हैं, वो भी मेन्यू दे दो, वो भी मेन्यू दे दो, और मेन्यूज के लाइन अलग से लग जाती थी। तब उन्होंने कहा यार मैं एक काम करता हूं, मैं एक ऐप बनाकर सब ये आउटलेट्स के मेन्यूज पर डाल देता हूं ताकि लंच ब्रेक में लोगों का ये समय बच पाए और उन्होंने वो मेन्यू ढूंढने में दिक्कत ना आए। वहां से उन्होंने जोमैटो को शुरू किया।
जब उन्होंने सिर्फ उस कैंटीन के रेस्टोरेंट्स को उस मेन्यू पर डाला, फिर उन्होंने लगा इसको मैं क्यों स्केल अप ना कर दूं, और मैं स्केल अप करके काम करता हूं, पूरे के पूरे अपने एरिया के जितने भी रेस्टोरेंट्स हैं सबके मेन्यू डाल देता हूं, क्योंकि कई बार लोग घर से निकलने से पहले रेस्टोरेंट का मेन्यू देखने में इंटरेस्टेड होते हैं, तो उन्हें वो काम वहां ना करना पड़े, तो उन्होंने पूरे एरिया के डाले। फिर उन्होंने कहा एक काम करता हूं, पूरे के पूरे इंडिया के ही सारे रेस्टोरेंट्स के मेन्यू वहां पर डाल देता हूं, ताकि लोगों को कभी भी कोई मेन्यू पढ़ना वो घर से ही डिसाइड करके जा पाए किस रेस्टोरेंट में जाना है। सो विद दैट विजन बेटा उन्होंने जोमेटो को बनाया, और जोमेटो इनिशियली सिर्फ एक सर्च या गूगल या सर्च इंजन की तरह काम करा करती थी। वहां पर आपको सिर्फ मेन्यूज देखने को मिलते थे और आप मेन्यूज वहां पर देखा करते थे। और इस तरीके से बेटा जोमेटो पर लोगों का एक बहुत बड़ा डेटाबेस रेडी हो गया। और जैसे ही उन्होंने ये देखा यार अब तो इंडिया में फूड डिलीवरी के अंदर फूड पांडा जैसी कंपनीज आ रही है, उबर ईट्स जैसी कंपनी आ रही है, तो क्यों ना मैं भी फूड डिलीवरी में उतर जाऊं, क्योंकि मेरे पास तो लोगों का इतना बड़ा डेटाबेस है, मेरे को पता है लोगों की ईटिंग हैबिट्स के बारे में कि वो कैसे कैसे रेस्टोरेंट्स में जाना पसंद करते हैं, और मेरे पास पूरा डेटाबेस है। तो बड़ा इमीडिएटली उन्होंने अपने बिजनेस मॉडल को फूड डिलीवरी में कन्वर्ट कर दिया, और तो बहुत सारी चीजें जोमेटो आगे ऐड कर रहा है। तो slowly and steadily Zomato grow करता गया, और बेटा इतना ग्रो कर गया कि आज के दिन में जोमेटो कैसी कंपनी बन चुका है, लिस्टेड। तो आज के दिन तो जोमेटो का आपका शेयर लिस्टेड भी है। तो बेटा जब जोमेटो की इनिशियली शुरुआत हुई और वहां पर कंपनी बनाने की सोची गई होगी, क्या उन्होंने सीधा पब्लिक कंपनी खोल दी होगी या प्राइवेट कंपनी बनी होगी? प्राइवेट, क्योंकि उन्हें पता नहीं था उनका बिजनेस कितना ग्रो करेगा। पर फिर उन्हें लगा यार ये बिजनेस ग्रो कर सकता है, इसलिए उन्होंने बाद में अपनी कंपनी को लिस्ट करवाने का सोचा। पर बेटा प्राइवेट कंपनी का अंदर क्या पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट कभी भी आ सकता है? नहीं। इसलिए बेटा उन्होंने पहले कंपनी को किसमें कन्वर्ट किया होगा? पब्लिक में। तो ध्यान रखना जोमेटो पहले पब्लिक कंपनी में कन्वर्ट हुई थी, तब वो पब्लिक एट लार्ज से पैसा रेस कर पाई थी। अगर वो प्राइवेट ही रहती वो पब्लिक एट लार्ज से पैसा रेस नहीं कर सकती। ध्यान रखना एक प्राइवेट कंपनी में कभी भी पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट आ ही नहीं सकता। ये बेसिक बाइफर्केशन है between a public and private company. तो पब्लिक कंपनी एक ऐसी कंपनी है जहां पर पब्लिक एट लार्ज इंटरेस्टेड हो सकती है, प्राइवेट में कभी भी पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट नहीं आ सकता। तो इसी इंटेंशन से लॉ मेकर ने बाइफर्केशन किया है। विद दिस इंटेंशन बेटा आते हैं और देखते हैं कि कंपनीज एक्ट प्राइवेट कंपनी को कैसे डिफाइन करता है। तो आ जाओ भाई, अगर कंपनीज एक्ट प्राइवेट कंपनी को बेटा डिफाइन करता होगा तो कौन से सेक्शन में करता होगा? सेक्शन टू। तो जाकर के देखना क्या सेक्शन टू में प्राइवेट कंपनी डिफाइंड है, और अगर है तो कहां? सेक्शन टू क्लॉज 68, देखते हैं अभी। जी बिल्कुल, अगर आप आएंगे पेज नंबर 1.16 पर बेटा, वहां पर आपको प्राइवेट कंपनी की डेफिनेशन देखने को मिल जाती है, और सेक्शन टू क्लॉज 68 में प्राइवेट कंपनी डिफाइंड है। देखते हैं भाई लॉ मेकर एक प्राइवेट कंपनी को कैसे डिफाइन करता है। तो कह रहे हैं private company means a company having a minimum paid up share capital as may be prescribed. पहले तो यहां रुक जाते हैं। उसने कहा जी private company means a company having a minimum paid up share capital as may be prescribed. तो सवाल उठता है बेटा आज के दिन प्राइवेट कंपनी ओपन करने के लिए मिनिमम पेड अप कैपिटल की रिक्वायरमेंट कितनी है? जीरो। मतलब सौ रुपए के साथ भी आप कंपनी चालू कर सकते हो। क्या आज आपका और मेरा मन कर रहा है चलो एक प्राइवेट कंपनी खोले, पचास रुपए की कैपिटल वाली कंपनी चालू, कितने बचे कर सर? जीरो है, कोई मिनिमम रिक्वायरमेंट है ही नहीं। कितने नहीं सर, कुछ तो रिक्वायरमेंट है।
कितनी है? पांच लाख है। कितने बचेगा सर? पांच lakh is the minimum capital. Private company चालू करने के लिए कम से कम पांच होनी चाहिए। हाँ जी, बिना पैसों के भी चालू कर सकते हैं। ओके ओके सर, मैं कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी बना लूंगी विदाउट शेयर कैपिटल। है तो जी अगर आप प्राइवेट कंपनी चालू करना चाह रहे हो बेटा, मिनिमम कैपिटल की रिक्वायरमेंट कितनी है? अच्छा बेटा, ये सेक्शन अगर मैं कहूं, ये सेक्शन आपकी बुक में या law में किसने लिखा है? सेंट्रल गवर्नमेंट में मोदी जी ने, पार्लियामेंट ने, किसने लिखा है? पार्लियामेंट। और पार्लियामेंट बेटा law ड्राफ्ट करते वक्त क्या कह रही है? प्राइवेट कंपनी एक ऐसी कंपनी होगी जिसकी मिनिमम पेड अप कैपिटल कितनी होगी, एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड। अब बेटा जब आप आगे कंपनीज एक्ट पढ़ोगे, ये प्रिस्क्राइब्ड वर्ड पूरे कंपनीज एक्ट में बहुत बार आता है। तो सर ये प्रिस्क्राइब्ड का मतलब क्या है? तो बेटा प्रिस्क्राइब्ड का मतलब क्या है, इस पर हम अटक गए। अगर अटक गए तो प्रिस्क्राइब्ड अगर डिफाइंड होगा तो कहां होगा? सेक्शन टू में जाकर देखना, क्या सेक्शन टू में वर्ड प्रिस्क्राइब्ड डिफाइंड है? हाँ जी, डिफाइंड है। और कैसे डिफाइंड है जी? Prescribed means prescribed by rules made under this act. तो ध्यान रखना बेटा, पूरे कंपनीज एक्ट में अगर कहीं पे भी वर्ड प्रिस्क्राइब्ड आ गया, प्रिस्क्राइब्ड का मतलब क्या होता है? रूल्स। और यहां पर बेटा बाजू में एक छोटा सा क्रॉस लगा लेना, क्योंकि ये डेफिनेशन कोई ऐसी इंपॉर्टेंट नहीं जो पेपर में अलग से आएगी, तो पेपर के लिए अलग से आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। पर यह जरूर ध्यान रखना कि पूरे कंपनीज एक्ट में बेटा अगर कहीं पर भी वर्ड प्रिस्क्राइब्ड आया तो प्रिस्क्राइब्ड का मतलब होता है रूल्स। और बेटा कंपनीज एक्ट में जब भी रूल्स की बात आती है, कंपनीज एक्ट में रूल्स बनाने की पावर किसके पास है? Central government. That is why parliament क्या कह रही है? पार्लियामेंट कह रही है देखो भी मैंने कंपनीज एक्ट बना दिया और उसमें एक प्राइवेट कंपनी की मिनिमम कैपिटल कितनी होगी वो मैं नहीं लिख रही, वो बताने की पावर मैं कर रही हूं डेलीगेट। और वो पावर बेटा पार्लियामेंट ने किसको डेलीगेट कर दी? सीजी। और कंपनीज एक्ट में बेटा सेंट्रल गवर्नमेंट का मतलब सरकार की कौन सी मिनिस्ट्री है? एमसीए। दैट इज भी एक प्राइवेट कंपनी ओपन करने के लिए उसमें मिनिमम कितना पैसा डालना है, ये चीज आज के दिन में हमारे देश में कौन बताएगा? एमसीए। और एमसीए ये बात बताने के लिए बेटा क्या बनाएगा? रूल्स। वो रूल्स बना करके या रूल्स प्रिस्क्राइब करके ये वाली बात बताएगा। और यहीं से बेटा हम एक बात समझेंगे कि जो कंपनीज एक्ट है बेटा, companies act is a rule based law. जो कंपनीज एक्ट है बेटा वो एक रूल बेस्ड law है। जब भी कंपनीज एक्ट में बेटा आप कोई चैप्टर पढ़ोगे, हर चैप्टर के साथ आपको कम से कम एक सेट ऑफ रूल्स तो देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। सर क्या कहना चाह रहे हो, समझ में नहीं आ रहा? देखते हैं भाई, प्रैक्टिकल एग्जांपल से देखते हैं कि sir companies act is a rule based law. देख लेते हैं एक बार। निहारिका कह रहे सर एक लाख प्रिस्क्राइब्ड है। चलो पहले तो देखते हैं भाई रूल बेस्ड law का मतलब क्या है। तो बेटा अगर आप एमसीए के वेबसाइट पर जाएंगे, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की वेबसाइट पर अगर आप आएंगे बेटा, यहां पर एक एक्ट्स एंड रूल्स का टैब आएगा, उसमें एक टैब आता है ई बुक का। तो इसको अगर आप क्लिक करोगे आपको पूरे कंपनीज एक्ट की एक इलेक्ट्रॉनिक बुक यहां पर मिल जाती है। तो अगर आपको अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पे कभी कंपनीज एक्ट का कोई सेक्शन पढ़ने का मन पड़ जाए तो एमसीए की वेबसाइट पर यहां पर आकर आप पढ़ सकते हो। तो बेटा जब हम इस टैब को ओपन करते हैं, यहां पर टॉप पर तो क्या लिखा है, एक्ट्स। तो ये सारे आ रहे हैं आपके सेक्शन, और यहां पर आए कंपनीज एक्ट के चैप्टर। पहला चैप्टर कौन सा था, दूसरा कौन सा था, तीसरा, फिर शेयर कैपिटल एंड डिबेंचर, फिर डिपॉजिट, फिर charges, management administration and so on. और बड़ा इन चैप्टर्स को अगर आप ओपन करके देखोगे, इनकॉर्पोरेशन वाला चैप्टर सेक्शन तीन से लेकर बहुत अच्छे बाईस, तो अगर इसको क्लिक करोगे बेटा सारे सेक्शंस यहाँ पर आपके लिए ओपन हो जाएंगे। तो अगर आपको कोई भी सेक्शन पढ़ना है आप यहाँ पर आकर उसे पढ़ पाओगे। पर बेटा ये तो है कंपनीज एक्ट, साथ में क्या आ रहे हैं यहाँ पर कुछ रूल्स। अगर आप रूल्स पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ रूल्स देखने को मिल जाएंगे। और ये रूल्स बेटा किसने बनाए हैं, पार्लियामेंट ने या सेंट्रल गवर्नमेंट ने? सेंट्रल गवर्नमेंट। ध्यान रखना बेटा, यही समझाने के लिए मुझे पार्लियामेंट और सीजी का अंतर आपको समझाना था, वरना ये बात आपको समझ में नहीं आती। ध्यान रखना ये बनाया है सीजी ने, और हर चैप्टर के साथ आपको कम से कम एक सेट ऑफ रूल्स तो देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपका जो चैप्टर नंबर वन है बेटा प्रिलिमिनरी, उसके साथ आपको दो सेट ऑफ रूल्स देखने को मिल जाते हैं। एक तो company specification of definition detail rules and एक company's restriction on number of layer rule. जो चैप्टर टू है बेटा उसके साथ आपको देखने को मिल जाएगा कंपनीज इनकॉर्पोरेशन रूल। जो चैप्टर तीन है उसके साथ आपको प्रोस्पेक्टर रूल्स, जीडीआर रूल्स ये देखने को मिलेंगे। लाइकवाइज बेटा हर चैप्टर के साथ एक सेट ऑफ रूल्स तो हैं ही हैं, और इन रूल्स पर क्लिक करोगे बेटा तो एक कॉरेस्पॉन्डिंग रूल्स आपके लिए ओपन हो जाते हैं बस। तो ध्यान रखना companies act is a rule based law, जहां हर चैप्टर के साथ कुछ ना कुछ रूल्स आपको देखने को मिलते हैं। और रूल क्या होता है बेटा? Rule is a type of delegated legislation, क्योंकि ये बनाने की पावर पार्लियामेंट ने सीजी को डेलीगेट कर दी है और सीजी ये रूल्स बनाता है। अब सवाल उठता है जी हमारे सिलेबस में कंपनीज एक्ट है या कंपनीज लॉ है? में सिर्फ ये एक्ट पढ़ना है, साथ में रूल्स भी पढ़ने हैं? क्या लग रहा है? सिर्फ एक्ट पढ़ने से काम चल जाएगा सर, ये रूल्स भी पढ़ने पड़ेंगे? बड़ा रूल्स भी पढ़ने पड़ेंगे, और हर चैप्टर के साथ आपके कुछ ना कुछ सेट ऑफ रूल्स नहीं है, तो हमें सिर्फ एक्ट नहीं पढ़ना, साथ में जो ये रूल्स आएंगे ये भी पढ़ने हैं। हाँ, एक छोटा सा ब्रीदर बस इसमें क्या है, ए टू जेड सारे रूल्स आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। मतलब हर चैप्टर के साथ जितने भी रूल्स हैं ए टू जेड सारे रूल्स आपके सिलेबस में नहीं है, सिर्फ कुछ सिलेक्टिव रूल्स है जो इंस्टीट्यूट आपके सिलेबस में कवर करता है, तो बस वो कवरेज हमें जरूर करनी है। तो ध्यान रखना ए टू जेड सारे रूल्स आपका पार्ट नहीं है, जितने भी रूल्स आपके सिलेबस का पार्ट हो गए that will be surely discussing. तो ध्यान रखना बेटा कि companies act is a rule based law, या कई सारे रूल्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे। Coming down to the definition of a private company, तो प्राइवेट कंपनी को बेटा लॉ ने कैसे लिखा, पार्लियामेंट कह रही जी private company means a company having a minimum paid up share capital as may be prescribed. Prescribed का मतलब लास्टली बता दो क्या होता है, रूल्स। रूल्स कौन बनाता है? सीजी। और सीजी रूल्स बनाने के लिए बेटा बस एक नोटिफिकेशन निकालते हैं ऑफिशियल गैजेट में और रूल्स बन जाते हैं। तो रूल्स को बनाना बड़ा आसान है। अब सवाल उठता है जी सीजी ने रूल्स में प्राइवेट कंपनी के लिए मिनिमम कैपिटल की कितनी रिक्वायरमेंट लिखी है? तो बेटा अभी तक सीजी ने इसके लिए कोई रूल बनाया ही नहीं है। अगर कोई रूल बनाया ही नहीं है तो इस बात का क्या मतलब है कि आज के दिन प्राइवेट कंपनी की मिनिमम पेड अप कैपिटल की रिक्वायरमेंट कितनी है? जीरो, क्योंकि सीजी ने अभी तक रूल्स में कुछ भी नहीं लिखा। तो करंटली अगर आप चाहो तो पचास रुपए, सौ रुपए, पांच सौ रुपए इतने के साथ भी एक प्राइवेट कंपनी स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि लॉ में मिनिमम की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। आप में सोचता है किसी बच्चे ने ग्यारहवीं बारहवीं में एक दूसरी चीज पढ़ी तो वो भी बता देता हूं। पहले यहां पर लॉ में कुछ और लिखा होता था, यहां पर पहले लॉ में लिखा होता था private company means a company having a minimum paid up share capital of rupees one lakh और such higher amount as may be prescribed. तो पहले कंपनी एक्ट ये बोलता था, तो पार्लियामेंट कहता था जी मिनिमम या तो एक लाख होगी वरना अगर सीजी चाहे तो रूल से इस लिमिट को बढ़ा सकती है। पर बाद में अमेंडमेंट आई और ये बात यहाँ से डिलीट हो गई और पार्लियामेंट कह रहा है मैं कुछ बता ही नहीं रहा, मेरे को टेंशन में पड़ना ही नहीं है, सीजी तू देख लियो, तेरे को कोई बात बतानी है या नहीं। तो ध्यान रखना बेटा, अभी तक सीजी ने कुछ भी नहीं किया। अब एक और सवाल आपके लिए उठता है, आज अगर निर्मला सीतारमन जी का मन कर जाए, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की हेड वो है, यार इंडिया में ना छोटी छोटी प्राइवेट कंपनीज ना खोले, किसी भी प्राइवेट कंपनी को खोलने के लिए लेट से कम से कम एक लाख की कैपिटल की रिक्वायरमेंट जरूर हो। तो सवाल आपके लिए बेटा, ये रिक्वायरमेंट अप्लाई आज के दिन से अगर हमें अपने देश में करनी है तो निर्मला सीतारमन जी को क्या करना पड़ेगा? क्या उन्हें एक बिल बनाकर पार्लियामेंट के पास जाना है? क्या लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट से साइन करवाने हैं? या उन्हें बस एक नोटिफिकेशन ऑफिशियल गैजेट में लानी है? बड़ा इसके लिए उन्हें पार्लियामेंट के पास जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पार्लियामेंट ने पावर ही उनको दे दी है और उन्होंने कहा एमसीए आप बस नोटिफिकेशन निकाल करके ये काम कर लेना, दैट इज रूल्स बनाना और अमेंड करना बड़ा आसान है, वहाँ पर हमें पार्लियामेंट को परेशान नहीं करना पड़ता, इसलिए पार्लियामेंट कई बार वो पावर कर देता है डेलीगेट। चलिए एनीवेज, तो आज के दिन में कोई भी मिनिमम कैपिटल की रिक्वायरमेंट नहीं है। Coming down to the definition, कौन से सेक्शन में डिफाइंड है प्राइवेट कंपनी? सेक्शन 2 क्लॉज 68। तो प्लीज एक बार रिपीट कर देंगे, private company means a company having a minimum paid up share capital as may be prescribed and which by its articles, that is which by its article, ये तीन कंडीशन करती होगी पूरी। दैट इज प्राइवेट कंपनी बेटा एक ऐसी कंपनी है जिसकी मिनिमम कैपिटल की अभी तो कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, पर वो अपने आर्टिकल्स के द्वारा ये तीन कंडीशंस पूरी करती होंगी। मतलब ये तीन बातें बेटा ऐसी बातें हैं जो आपको एक प्राइवेट कंपनी के आर्टिकल्स में देखने को मिलेंगी, पर बेटा क्या ये तीन बातें आपको किसी पब्लिक कंपनी के आर्टिकल्स में देखने को मिलेंगी? नहीं। तो बेटा क्या आप किसी कंपनी के आर्टिकल्स देखकर ये बता सकते हो कि वो प्राइवेट है या पब्लिक? यस। अगर उसमें तीन बातें हुई तो वो कैसी कंपनी है? प्राइवेट। नहीं हुई तो कैसी है? पब्लिक। तो ध्यान रखना जी, प्राइवेट कंपनी के आर्टिकल्स में आपको ये तीन बातें देखने को मिलती हैं और इन तीन बातों में क्या लिखा है लॉ मेकर ने समझने की कोशिश करते हैं, जिसमें बेटा सबसे पहली बात लॉ मेकर ने क्या कही, which by its article restricts the right to transfer its shares। और बेटा हम जो बात सीखते हैं कि प्राइवेट कंपनी में शेयर के ट्रांसफर पर क्या होती है रेस्ट्रिक्शन, वो बात यहाँ से निकल करके आती है। तो लग रहा है जी प्राइवेट कंपनी बनानी है तो वो ऐसी कंपनी होगी जहाँ पर शेयर के ट्रांसफर पर होगी रेस्ट्रिक्शन। सवाल उठता है जी क्या प्राइवेट कंपनी का शेयर ट्रांसफरेबल है? ट्रांसफरेबल है या नहीं? कितने बच्चे कह रहे हैं यस, कितने कह रहे हैं नहीं सर ट्रांसफरेबल नहीं है। तो बड़ा बिल्कुल ट्रांसफरेबल है, क्योंकि law ने क्या कहा है कि ट्रांसफर हो ही नहीं सकता। बट अगर law ऐसा कह देगा तो बड़ी दिक्कत आ जाएगी। आज अगर लेट्स सपोज मैं आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड का शेयर खरीद लूँ तो क्या मैं जिंदगी भर उसे कभी बेच नहीं पाऊँगा? लॉ कह रहे नहीं, बेच बिल्कुल सकते हो, बस ट्रांसफर करने के लिए आपको क्या पूरी करनी पड़ेंगे? कुछ रेस्ट्रिक्शन। अगर बेटा लॉ मेकर यहाँ रेस्ट्रिक्शन ना लिख करके देता prohibits the right to transfer, तो उसका मतलब क्या होता? आप कभी वो शेयर बेच ही नहीं पाओगे और वो बहुत ज्यादा रिगरस law हो जाता। तो law ने यहाँ पर क्या है, restricts the right to transfer it shares, कि प्राइवेट कंपनी में शेयर बिक तो सकता है पर वहाँ पर आपको रेस्ट्रिक्शन पूरी करनी पड़ेगी। तो बेटा लेट्स सपोज आज एक कंपनी है HG private limited, HG private limited ने बेटा आज अपने शेयर होल्डर्स को कुछ इक्विटी शेयर इशू कर दिए और ये शेयर होल्डर पूछ रहा है जी क्या मैं अपने ये इक्विटी शेयर किसी को बेचना चाहूँ तो बेच सकता हूँ? यस, बस आपको क्या पूरी करनी पड़ेंगे? कुछ रेस्ट्रिक्शन। वो कह रहे जी इस कंपनी ने ना मुझे इक्विटी नहीं कुछ प्रेफरेंस शेयर इशू कर रखे हैं।
क्या वो शेयर ट्रांसफरेबल है? और अगर हाँ तो फ्रीली या सब्जेक्ट टू रिस्ट्रिक्शन? पर सवाल उठता है जी, क्या private company preference share issue कर सकती है, या क्या कोई भी कंपनी प्रेफरेंस शेयर इशू कर सकती है? क्या लग रहा है जी, क्या प्रैक्टिकली प्रेफरेंस शेयर इशू होते हैं या सिर्फ इक्विटी होते हैं? रखना बेटा दोनों होते हैं। law में अगर प्रेफरेंस का कॉन्सेप्ट है बिल्कुल आप इशू कर पाओगे। और क्या एक प्राइवेट कंपनी भी चाहे तो वो प्रेफरेंस शेयर इशू कर सकती है? डेफिनेटली यस। और अगर उसने प्रेफरेंस शेयर इशू कर रखा है तो ऐसे केस में बेटा बस ध्यान रखना, क्या वो फ्रीली ट्रांसफरेबल है या वो भी सब्जेक्ट टू रिस्ट्रिक्शन है? सब्जेक्ट टू रिस्ट्रिक्शन, क्योंकि यहां पर बेटा वर्ड क्या आया है? शेयर्स। और ध्यान रखना बेटा पूरा कंपनीज एक्ट पढ़ते वक्त अगर कहीं भी वर्ड सिर्फ शेयर आ जाए, पेड अप शेयर कैपिटल आ जाए या शेयर कैपिटल आ जाए, उसमें आप कौन सी कैपिटल काउंट करोगे, इक्विटी या प्रेफरेंस या दोनों? दोनों, क्योंकि जी दोनों ही शेयर है। तो अगर कहीं भी law में वर्ड सिर्फ शेयर आया है, शेयर कैपिटल आया है, पेड अप कैपिटल आया है, उसमें आपको दोनों टाइप की कैपिटल काउंट करनी है। तो ध्यान रखना यहां पर इक्विटी भी कवर्ड है एंड प्रेफरेंस भी कवर्ड है। बेटा एचजी प्राइवेट लिमिटेड ने एक पर्सन को इशू किए हैं डिबेंचर्स। डिबेंचर्स आप समझते होंगे क्या होते हैं। तो जी जो ये डिबेंचर है कि उधार पर इसने एचजी प्राइवेट लिमिटेड को कुछ पैसा दिया है और आज ये चाह रहा है जी कि काश मैं अपना ये डिबेंचर ट्रांसफर कर दूं। तो सवाल उठता है जी डिबेंचर ट्रांसफर करना एक प्राइवेट कंपनी में फ्रीली ट्रांसफरेबल है या सब्जेक्ट टू रेस्ट्रिक्शंस है? रखना बेटा डिबेंचर कैसे ट्रांसफर हो सकते हैं? फ्रीली, उसके ट्रांसफर पर कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, बिकॉज रेस्ट्रिक्शन प्राइवेट कंपनी में किसके ट्रांसफर पर है? शेयर्स। शेयर्स के ट्रांसफर पर रिस्ट्रिक्शन है, डिबेंचर नहीं होती। तो शेयर के बाजू में कृपया लिख लेना इक्विटी प्लस प्रेफरेंस। हिताक्षी कह रहे कंपनी के रजिस्ट्रेशन के लिए नो मनी नीडेड, टेक्निकली law ने कोई मिनिमम की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप 10 20 50 100 के साथ बनाना चाहो बना सकते हो, प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है कि जब भी हम कंपनी बनाते हैं 10-20 हजार रुपए तो कंपनी में डेफिनेटली डालेंगे। तो law की तरफ से कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई भी 50-100 रुपए के लिए कंपनी नहीं बना देगा, उस कंपनी बनाने का खर्चा इतना हो जाएगा। सीए कई बार कंपनी बनाने बनाने के 10-20 हजार रुपए ले लेता है, ठीक। तो इसलिए जनरली इतने 10-20 रुपए के लिए हम कंपनी बनाते नहीं है। एनीवेज बेटा प्राइवेट कंपनी एक ऐसी कंपनी है जहां पर शेयर बिक तो सकता है पर वहां पर शेयर के ट्रांसफर पर होती है रिस्ट्रिक्शन। एक बड़ा सवाल आपके लिए आ रहा है कि law मेकर प्राइवेट कंपनी में शेयर के ट्रांसफर पर रिस्ट्रिक्शन लगाता क्यों है? वो उसका शेयर फ्रीली ट्रांसफरेबल क्यों नहीं करना चाह रहा? Why there is a restriction on transfer of share? Why? क्या लॉजिक हो सकता है? क्या लॉजिक हो सकता है? लोग कह रहे हैं जी शेयर बेचने से पहले, अगर आज आप कोई प्राइवेट कंपनी बना रहे हो, अपना शेयर ट्रांसफर करने से पहले कुछ रिस्ट्रिक्शन पूरी करना, तो रिस्ट्रिक्शन क्यों है? फ्रीली क्यों नहीं बेच सकते?
बेटा इसका जो ब्रॉडर लॉजिक है वो क्या है? प्राइवेट कंपनी में शेयर ट्रांसफर रिस्ट्रिक्शन किस वजह से? लेट्स सपोज बेटा यहाँ पर ये आप हो, आज आपके पास एक बहुत अच्छा बिजनेस आइडिया आ गया और आपने कहा हर्ष सर कृपया कृपया आप हमारा ना ये आइडिया सुनो। मैंने कहा बताओ बेटा आपका ये आइडिया, मेरे को भी बेटा आपका आइडिया अच्छा लगा। आपने कहा देखो हर्ष सर हमारे पास बहुत अच्छा आइडिया, आपके पास पैसा है, क्यों ना हम इस आइडिया पर वर्क करें और क्यों ना यहाँ से एक बिजनेस बिल्ड करना स्टार्ट करें। मैंने कहा बेटा ठीक है, काम करते हैं, हम ना एक प्राइवेट कंपनी खोल लेते हैं, उसमें मैं आपको भी थोड़ी शेयर होल्डिंग दे दूंगा, मेरे पास भी शेयर होल्डिंग होगी, हम दोनों उसमें शेयर होल्डर हैं और हम आपस में मिलकर इस कंपनी को तरीके से धीरे धीरे ग्रो करेंगे। बेटा आपने मेरे भरोसे पर अपनी सीएवी छोड़ दी, प्राइवेट कंपनी में इस बिजनेस आइडिया पर काम करने आप लग गए, आपके पास इस कंपनी के लेट्स सपोज 45% शेयर है, मेरे पास इसके 55% शेयर है, और आपने मेरे भरोसे पर एक प्राइवेट कंपनी प्राइवेट अरेंजमेंट की तरह काम करना स्टार्ट किया और बेटा एक ही हफ्ते के बाद आपको पता चला कि मैंने सारे शेयर किसी इंसान को बेच दिए, लेट्स सपोज नीरव मोदी या सपोज किसी भी पर्सन को बेच दिया। क्या बेटा आपको अच्छा लगेगा? क्यों नहीं लगेगा? कि बेटा प्राइवेट कंपनी इस इंटेंशन से बनी थी कि हम दोनों आपस में मिलकर इस बिजनेस को धीरे धीरे ग्रो करेंगे, तो क्या इस बिजनेस से एग्जिट लेना मेरे लिए इतना आसान होना चाहिए? नहीं। लोग कहते हैं जी प्राइवेट कंपनी एक ऐसी कंपनी है जहां कुछ गिने चुने लोग आपस में आकर एक दूसरे के भरोसे पर काम करते हैं, इसलिए कोई भी इंसान ऐसी अपनी मर्जी से कभी भी शेयर बेचकर एग्जिट नहीं ले सकता। वो बेचने से पहले आपको कुछ रिस्ट्रिक्शन पूरी करनी पड़ेगी। दैट इज द रीजन कि यहां पर रिस्ट्रिक्शन क्यों लगाई जा रही है। इज दिस क्लियर? तो ध्यान रखना जी, अपना शेयर बेचने से पहले मुझे कुछ रिस्ट्रिक्शन पूरी करनी पड़ेगी। सवाल उठता है जी कैसी रिस्ट्रिक्शन? क्योंकि लॉ मेकर ने ये तो कह दिया कि प्राइवेट कंपनी के शेयर के ट्रांसफर पर रिस्ट्रिक्शन है, पर कैसी रिस्ट्रिक्शन होगी ये लॉ मेकर नहीं बता रहे। तो बड़ा रिस्ट्रिक्शन कैसी होती है, इसका कोई एग्जांपल? बच्चा कह रहे सर रिस्ट्रिक्शन कैसी होती है कि हर्ष सर इस कंपनी के शेयर बेचने से पहले आप बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से परमिशन लेना। अगर बेटा ये कंडीशन लगा दी गई तो क्या ये एक टाइप की रिस्ट्रिक्शन है? बिल्कुल, कि मुझे अपने शेयर बेचने से पहले उस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से एक अप्रूवल लेना पड़ेगा तभी शेयर बेच पाऊंगा। और कोई एग्जांपल? और कोई एग्जांपल? अदर मेंबर से परमिशन लेनी पड़ेगी। चलो और कोई, और कोई रिस्ट्रिक्शन कि जी शेयर हर सर कभी बेच के जाना हो तो किसी मेंबर को ही बेच कर जाना, ऐसा मत करना किसी आउटसाइडर को शेयर बेचकर वही कॉम्पिटिटर है। तो इसलिए अगर आप शेयर बेचो तो किसी और मेंबर को ही बेचना। तो बड़ा इस टाइप की रिस्ट्रिक्शंस आप लगा सकते हो कि बोर्ड से परमिशन लेनी है, मेंबर से अप्रूवल लेना है, तो रिस्ट्रिक्शन कैसी लगानी है लॉ मेकर नहीं करे। लॉ मेकर कह रहे जी आपकी कंपनी है, आप डिसाइड कर लो कि आपको अपनी कंपनी में शेयर ट्रांसफर पर कैसी रिस्ट्रिक्शन चाहिए, वो फ्लेक्सिबिलिटी लॉ मेकर ने आपको दी है। तो इसमें एक सवाल उठता है जी कि किसी भी पर्टिकुलर प्राइवेट कंपनी में शेयर के ट्रांसफर कैसी रिस्ट्रिक्शन है ये कैसे पता चले? क्या आज आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड का शेयर बेचना है तो इसमें कौन सी रिस्ट्रिक्शन है, एचजी प्राइवेट लिमिटेड का शेयर बेचना है इसमें कौन सी रिस्ट्रिक्शन है, ये कैसे पता चले? बड़ा उसके लिए आप क्या कर लीजिए, उस कंपनी के आर्टिकल्स खोल के देख लो, क्योंकि लॉ ने क्या कहा है, which by its articles restricts the right to transfer its shares. तो वो अपने आर्टिकल्स में लिखकर बताएगी कि मेरी कंपनी का शेयर बेचने से पहले आपको कैसी रिस्ट्रिक्शन पूरी करनी है। Is this clear to everyone? अरे बनी कुछ बात? तो ध्यान रखना जी, ये बात आपको प्राइवेट कंपनी के आर्टिकल्स में देखने को मिलेगी। तो बेटा जितनी भी डेफिनेशन अभी तक पढ़ी है प्लीज मेरे साथ रिपीट करेंगे। Private company means a company.
Having a minimum paid up share capital as may be prescribed and which by its article, पहली कंडीशन क्या है, restricts the right to transfer its shares। और जब भी बेटा हम शेयर्स वर्ड बोलेंगे इसमें इक्विटी आएगा, प्रेफरेंस आएगा, दोनों आएंगे, पर क्या इसमें कभी भी डिबेंचर आएगा? नहीं, क्योंकि शेयर्स में दोनों है। तो अगर आप इक्विटी प्रेफरेंस कोई भी शेयर बेचना चाह रहे हो, पहले ये रिस्ट्रिक्शन पूरी करनी है। क्या ये कंडीशन सबको क्लियर है? किसी को कोई डाउट यहां पर? चलिए बेटा अब आ जाते हैं अगली कंडीशन पर। अगली कंडीशन हम पढ़ेंगे कंडीशन नंबर थर्ड। सेकंड पर हम बाद में आएंगे, पहले आप आ जाइए कंडीशन नंबर तीन। ये क्या कह रहा है जी, प्राइवेट कंपनी का एक और फीचर क्या है, दैट इट प्रोहिबिट्स। बेटा आपकी बार वर्ड रिस्ट्रिक्शन है या प्रोहिबिशन है? प्रोहिबिशन का मतलब ये काम कुछ कंडीशन पूरी करके हो सकता है या हो ही नहीं सकता? हो ही नहीं सकता जी, क्योंकि it prohibits any invitation to the public to subscribe for any securities of the company. जी आप पब्लिक एट लार्ज के पास जाकर पैसा नहीं मांग सकते। प्राइवेट कंपनी इस चीज के लिए आपके ऊपर टोटल प्रोहिबिशन है, क्योंकि एक प्राइवेट कंपनी में कभी भी पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट आ ही नहीं सकता। तो it prohibits any invitation to the public, मतलब आप पब्लिक को जाकर न्योता नहीं दे सकते कि पब्लिक पब्लिक ये देखो मेरी कंपनी की इतनी अच्छी हिस्ट्री है, मेरी कंपनी इतना अच्छा प्रॉफिट कमाती है, मेरी कंपनी का इतना अच्छा एसेट बेस है, कृपया आप मेरी कंपनी का शेयर खरीद के मेरी कंपनी को पैसा दे दो। दैट इज आप ये काम नहीं कर सकते। और बेटा सारे प्रोसेस को ही हम क्या कहते हैं, पब्लिक इशू। दैट इज एक प्राइवेट कंपनी बेटा पब्लिक इशू नहीं ला सकती, क्योंकि कोई भी कंपनी जब पब्लिक इशू लाती है वो पब्लिक को अपनी कंपनी के बारे में सब बताती है और फिर पब्लिक पैसा लगाती है। तो एक प्राइवेट कंपनी को बेटा पब्लिक इशू लाना अलाउड नहीं होता। Is this clear to everyone? बेटा आज एक कंपनी है, लेट्स सपोज एचजी वर्चुअल्स प्राइवेट लिमिटेड, और आज बेटा ये कंपनी चाह रही है कि इस कंपनी को कुछ पैसे की जरूरत आन पड़ी, तो क्या बेटा ये आज एक आईपीओ लाकर पब्लिक एट लार्ज को अपने इक्विटी शेयर इशू कर सकती है? हाँ या ना? क्या बेटा ये पब्लिक एट लार्ज को अपने प्रेफरेंस शेयर इशू कर सकती है? सवाल उठता है जी, क्या प्रेफरेंस शेयर्स का आईपीओ आ सकता है या पब्लिक इशू सिर्फ इक्विटी का आता है? मतलब जब आप पब्लिक के पास जाकर पैसा मांग रहे हो तो आप सिर्फ उन्हें इक्विटी देकर उनसे पैसा मांग सकते हो या आप उन्हें प्रेफरेंस ऑफर करके भी पैसा मांग सकते हो? तो आईपीओ सिर्फ इक्विटी का आता है या प्रेफरेंस का भी आ सकता है? देखना बेटा किसी का भी आ सकता है, एक कंपनी की मर्जी है। जनरली कंपनीज आईपीओ में अपना इक्विटी शेयर इशू करती है, पर अगर वो कंपनी चाहे तो क्या प्रेफरेंस शेयर भी इशू कर सकती है? यस, नॉर्मली आईपीओ प्रेफरेंस का आ सकता है, पर क्या प्राइवेट कंपनी प्रेफरेंस का आईपीओ ला पाएगी? नहीं, उसको ये चीज अलाउड नहीं है। तो ध्यान रखना, एक private company public at large को ना तो इक्विटी इशू कर सकती, ना ही प्रेफरेंस इशू कर सकती। पर सवाल आ गया जी डिबेंचर पे कि जी क्या एक प्राइवेट कंपनी अगर चाहे तो वो पब्लिक एट लार्ज को अपने डिबेंचर इशू कर सकती है? With this comes another question, क्या डिबेंचर्स का पब्लिक इशू आ भी सकता है?
दैट इज आप पब्लिक एट लार्ज के पास जाकर कह सकते हो कि मेरी कंपनी को उधार पर पैसा चाहिए, तो लाओ जी ये डिबेंचर पकड़ो और उधार पर पैसा दे दो। अब की बार आप जो पैसा दोगे वो इक्विटी में नहीं लगेगा, प्रेफरेंस में नहीं लगेगा, ये उधार का पैसा है, बदले में मैं आपको ब्याज दूंगी, सिक्योरिटी दूंगी, तो आप अगर ब्याज पर पैसा देने के लिए इच्छुक हैं, आप मेरी कंपनी में ब्याज पर पैसा लगा सकते हैं। क्या कंपनी जाकर पब्लिक एट लार्ज को ये बोल सकती है? रखना, बिल्कुल बोल सकती है बेटा, डिबेंचर्स का भी पब्लिक इशू आ सकता है। तो आप जनरली सुनते हैं कि आईपीओ सिर्फ इक्विटी का आ रहा है, पर आईपीओ नॉर्मली इक्विटी का भी आ सकता है, प्रेफरेंस का भी आ सकता है, डिबेंचर का भी आ सकता है। अगर आप में से कोई इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ता है बेटा, हर दूसरे तीसरे दिन इकोनॉमिक टाइम्स में ऐड आ रखा होता है, कभी-कभी इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस का, कभी किसी दूसरी कंपनी का, वो डिबेंचर पब्लिक को इशू करके पैसा रेस करती है, तो डिबेंचर्स का भी पब्लिक इशू आ सकता है। पर क्या एक प्राइवेट कंपनी डिबेंचर का आईपीओ ला सकती है? क्यों नहीं ला सकती? पढ़ो उस लाइन को दोबारा, वहां पर क्या लिखा है? Prohibits any invitation to the public to subscribe to its shares. नहीं बेटा, अब की बार law ने क्या वर्ड इस्तेमाल कर दिया? सिक्योरिटी। एक प्राइवेट कंपनी आप कभी भी पब्लिक एट लार्ज को अपनी कोई भी सिक्योरिटी इशू नहीं कर सकते। और ध्यान रखना बेटा, law में अगर कभी भी वर्ड सिक्योरिटी आ गया, सिक्योरिटी में सिर्फ इक्विटी शेयर या प्रेफरेंस शेयर आएंगे, डिबेंचर भी आ जाएगा। तो यहां पर भी बेटा एक छोटा सा एरो लगाकर लिख लेना, shares as well as debenture, shares plus debenture. तो ध्यान रखना जी, एक प्राइवेट कंपनी कभी भी पब्लिक एट लार्ज को कोई भी सिक्योरिटी इशू नहीं कर सकती, चाहे वो शेयर है चाहे डिबेंचर, क्योंकि पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट प्राइवेट कंपनी में आ ही नहीं सकता, नहीं आ सकता, नॉट पॉसिबल। अरे बनी कुछ बात थोड़ा, क्या पूरी डेफिनेशन में को रिपीट कर पाओगे जितनी अभी तक पढ़ी है? अरे कर पाओगे? तो private company means a company having a minimum paid up share capital as may be and which by its article, पहला point, restricts the right to transfer its and prohibits any invitation to the public to subscribe to any of its securities. तो क्या एक प्राइवेट कंपनी कभी भी पब्लिक इशू ला सकती है? तो जी आज अगर एच जी वर्चुअल्स प्राइवेट लिमिटेड को पैसे की जरूरत पड़ जाए तो क्या मैं पब्लिक इशू ला सकता हूं? तो फिर मेरी कंपनी पैसा रेस करेगी कैसे? मैं एक प्राइवेट कंपनी हूं, मेरे को पैसा चाहिए, आप कह रहे हो मैं पब्लिक इशू नहीं ला सकता, मैंने मान लिया। तो मेरे को अगर आज पैसा चाहिए, मैं वो पैसा रेस करूं कैसे? मेरे को लोन नहीं चाहिए, बैंक से लोन नहीं, मेरे को इक्विटी कैपिटल में पैसा चाहिए, तो क्या मैं किसी को अपना नया शेयर इशू कर ही नहीं सकता? पर जी क्या मैं वो पब्लिक एट लार्ज को इशू करूंगा या सिर्फ कुछ गिने चुने आइडेंटिफाइड लोगों को करूंगा? दैट इज भाई प्राइवेट कंपनी अगर तुझे पैसा चाहिए ना तो पब्लिक के पास जाकर ढिंडोरा नहीं पीट सकती कि तुझे पैसा चाहिए, तू प्रोस्पेक्टस नहीं ला सकती। तुझे पैसा चाहिए तो तू कुछ गिने चुने आइडेंटिफाइड लोगों से पैसा रेस कर। और बेटा जब हम कुछ गिने चुने आइडेंटिफाइड लोगों से पैसा रेस करते हैं, उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? प्राइवेट प्लेसमेंट। तो इसी के बाजू में बात लिख लेना, वो प्राइवेट प्लेसमेंट होता है। शार्क टैंक में जो आप देखते हो वो सिर्फ कह के चले जाते हैं कि आपकी कंपनी को 10 लाख देंगे, पर वो 10 लाख ऐसे नहीं दे देते, बाद में पूरा प्राइवेट प्लेसमेंट का प्रोसेस वो फॉलो करते हैं। पहली चीज तो आपको ये देखनी पड़ेगी कि जिस इंसान को आप पैसा दे रहे हो वो business as a company run कर रहा है या नहीं। हो सकता है एज एन इंडिविजुअल रन कर रहा हो, हो सकता है एज अ फर्म रन कर रहा हो, तो वहां पर ये सारी बातें नहीं लगेगी। पर अगर वो business as a company run कर रहा है तो वो 10 लाख देने के लिए वो पहले प्राइवेट प्लेसमेंट का एक सेक्शन 42 होता है, उसका पूरा प्रोसेस फॉलो करेगा, तब वो दे पाएगा, ऐसे नहीं। तो जनरली हम क्या देते हैं, पैसा डाला पर उसके लिए पीछे पूरा प्रोसेस चलता है, उसी को हम कहते हैं प्राइवेट प्लेसमेंट। लिख लेना यहां पर बेटा कि पैसा रेज करने के जनरली दो रास्ते होते हैं, पब्लिक इशू या प्राइवेट प्लेसमेंट। प्राइवेट प्लेसमेंट मतलब कुछ गिने चुने आइडेंटिफाइड लोगों से पैसा रेज करना। तो आज अगर बेटा कोई प्राइवेट कंपनी है, वो पब्लिक इशू तो नहीं ला सकती, पर बिल्कुल वो प्राइवेट प्लेसमेंट के जरिए पैसा रेज करेगी। पर अगर कोई पब्लिक कंपनी है, क्या बेटा वो पब्लिक इशू ला सकती है? पर सर क्या वो चाहे तो प्राइवेट प्लेसमेंट कर सकती है? एक पब्लिक कंपनी अगर चाहे तो क्या वो प्राइवेट प्लेसमेंट कर सकती है? ना, बिल्कुल। प्राइवेट प्लेसमेंट के नाम में वर्ड प्राइवेट जरूर है, पर एक पब्लिक कंपनी भी चाहे तो वो प्राइवेट प्लेसमेंट कर सकती है, पॉसिबल है। क्योंकि बेटा आज लेट सपोज रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड को 10 लाख रुपए की जरूरत पड़ जाए कि कंपनी को अर्जेंटली 10 लाख चाहिए, तो क्या वो ये पैसा मांगने पब्लिक एट लार्ज के पास जाकर एक प्रोस्पेक्टस इशू कर दे, या मुकेश अंबानी से कहकर प्राइवेटली वो पैसा रेज कर ले? अरे रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड को 10 लाख रुपए चाहिए तो एक प्रोस्पेक्टस ले आए, पब्लिक के पास जाकर पैसा मांगे, या अपने किसी एग्जिस्टिंग मेंबर या किसी पर्सन को कहते हैं यार तू 10 लाख दे दे, तो जी प्राइवेटली उससे पैसा रेज करेंगे। तो जब एक पब्लिक कंपनी इस तरीके से कुछ गिने चुने आइडेंटिफाइड लोगों से पैसा रेज करेगी, वो कौन सा प्रोसेस law में फॉलो करेगी? प्राइवेट प्लेसमेंट। तो ध्यान रखना, प्राइवेट कंपनी सिर्फ प्राइवेट प्लेसमेंट से पैसा रेज कर सकती है, पब्लिक कंपनी के पास दोनों चॉइस है, वो चाहे तो पब्लिक इशू भी ला सकती है, वो चाहे तो प्राइवेट प्लेसमेंट करके भी पैसा रेज कर पाएगी। Is this clear to everyone? अरे बनी कुछ बात। तो private company means a company having a minimum paid up share capital as prescribed in which by its articles. पहला point, restricts the right to transfer its and prohibits any invitation to the public to subscribe to any of its securities. And coming down to the second and last point, कि एक प्राइवेट कंपनी का सेकंड पॉइंट क्या कहता है देख लेते हैं। क्या कह रहे हैं जी? Except in case of OPC. What is OPC? कि जी अगर ओपीसी को हटा दें, बाकी जितनी भी प्राइवेट कंपनीज होंगी, it limits the number of its members to 200। That is भाई एक प्राइवेट कंपनी में बेटा मैक्सिमम मेंबर्स कितने हो सकते हैं? 200। मिनिमम कितने चाहिए होते हैं प्राइवेट कंपनी बनाने के लिए? मिनिमम कितने लोग चाहिए? दो। ध्यान रखना मिनिमम दो चाहिए होते हैं। ये बात सेक्शन 3 ऑफ द कंपनीज एक्ट में लिखी है। पब्लिक कंपनी में मिनिमम कितने चाहिए होते हैं? 7। पब्लिक कंपनी में मैक्सिमम कितने हो सकते हैं? जितने मर्जी, पर प्राइवेट आपके ऊपर एक लिमिट है, क्योंकि इस कंपनी का कॉन्सेप्ट ही क्या है, जहां पर कुछ गिने चुने लोग आपस में मिलकर एक बिजनेस रन करना चाह रहे हैं, इसलिए मैक्सिमम मेंबर्स आपके कितने हो सकते हैं? 200। 200 इटसेल्फ एक बहुत अच्छी लिमिट है, तो मैक्सिमम मेंबर जो आपको अलाउड है 200, 200 से ज्यादा मेंबर आपकी कंपनी में नहीं हो सकते। पर एक टाइप की प्राइवेट कंपनीज की एक्सेप्शन है, कौन सी? ओपीसी, क्योंकि ओपीसी में बेटा मैक्सिमम मिनिमम कितने मेंबर होंगे?
एक। ध्यान रखना एक ही होगा ना, कोई मैक्सिमम मिनिमम, एक ही मेंबर होगा। It is single person company. तो ध्यान रखना ओपीसी को अगर हटा दे, बाकी किसी भी प्राइवेट कंपनी में मैक्सिमम 200 ही मेंबर हो सकते हैं। तो यहाँ पर बेटा आपके लिए एक सवाल आ रहा है, आज अगर एक कंपनी है एचजी वर्चुअल्स प्राइवेट लिमिटेड और बेटा आज ये कंपनी अपने शेयर इशू करना चाह रही है, कंपनी आपसे पूछ रही थी मैं मैक्सिमम कितने लोगों को अपने इक्विटी शेयर इशू कर सकती हूँ, मैक्सिमम कितने लोगों को? 200, क्योंकि law ने बेटा लिमिट कितनी लगा दी है मेंबर्स पर? 200। तो मैक्सिमम 200 लोगों को इक्विटी इशू कर पाऊंगे। बेटा इस कंपनी ने 200 लोगों को इक्विटी इशू कर दी है, क्या कोई भी दिक्कत? अरे क्या कोई भी दिक्कत? फिर ये 10 लोगों को अपने प्रेफरेंस शेयर इशू करना चाह रही है, क्या कर सकती है? क्यों नहीं कर सकती? उस पर तो आए नहीं अभी, मैं तो प्रेफरेंस कह रहा हूं, पहले इसका तो जवाब दो, आगे भाग रहे हो तुम। मैंने 200 लोगों को अपने इक्विटी दे दी है, उसके बाद मेरे को 10 लोगों से पैसा रेस करना था, कह रहे नहीं इक्विटी से कोई ज्यादा प्रेफरेंस वाला अच्छा शेयर दो जिसको पहले डिविडेंड मिलता हो, पहले वाइंडिंग अप पे पैसा मिलता हो। हमने कहा चलो तुम्हें प्रेफरेंस दे देते हैं। बड़ा क्या मैं 10 लोगों को प्रेफरेंस शेयर इशू कर सकता हूं? सवाल उठता है जी, law ने क्या कहा है, एक प्राइवेट कंपनी में मैक्सिमम मेंबर्स कितने होंगे? तो सवाल उठता है जी मेंबर्स में हम किसको काउंट करेंगे, इक्विटी वालों को, प्रेफरेंस वालों को या दोनों को? क्या प्रेफरेंस शेयर होल्डर हमारी कंपनी का मेंबर होता है? कितने बच्चे कहते हैं होता है, कितने कहेंगे नहीं सर प्रेफरेंस वाला मेंबर थोड़ी ना होता है। और बाकी की क्या सलाह बनी जिन्होंने हैंड रेज नहीं किया? <laughs> आप देख लो, जैसा जैसा कहोगे वैसा समझ लेंगे। और बच्चा कह रहा है एंड में ये बता ही देंगे, मैं क्यों माथा खराब करूं अपना, इनको बता ही देना है। तो देखना बेटा मेंबर का मतलब क्या होता है, मेंबर के लिए law मेकर कहता है जी मेंबर हम उस इंसान को मानेंगे जिसका नाम कंपनी अपने रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में लिखती है। और रजिस्टर ऑफ मेंबर में बेटा नाम दर्ज कराने के लिए या तो आप उस कंपनी का इक्विटी खरीद सकते हो या आप चाहो तो क्या खरीद सकते हो, प्रेफरेंस। तो क्या प्रेफरेंस शेयर होल्डर मेरी कंपनी के मेंबर्स होते हैं? डेफिनेटली यस। इसलिए ध्यान रखना क्या ये 10 और लोगों को अपने प्रेफरेंस शेयर दे पाएगी? द आंसर इज नो। तो जी अगर इसने 180 लोगों को अपने इक्विटी दे रखे होते तब क्या ये 20 और लोगों को अपने प्रेफरेंस दे सकती थी? और उसके बाद ये कंपनी कह रही जी 20 और लोगों को मैं अपने डिबेंचर दूंगी, क्या मैं 20 और लोगों को डिबेंचर दे सकती हूँ? 180 को इक्विटी दे दी है, 20 को प्रेफरेंस दे दिया, क्या 20 को डिबेंचर? कितने बच्चे कह रहे हैं यस दिया जा सकता है, कितने कह रहे हैं नहीं नो। क्या बेटा डिबेंचर होल्डर हमारी कंपनी के मेंबर होते हैं? ध्यान रखना the answer is no. Debenture holder member नहीं होता, क्योंकि मेंबर बनने के लिए आपको क्या खरीदना पड़ता है? शेयर। शेयर खरीदने से आप मेंबर बनते हो। डिबेंचर होल्डर तो एक तरह से हमारा क्रेडिटर है, वो तो उधार पर पैसा देकर गया, एक दिन उसका पैसा ब्याज के सहित लौटा देंगे, तो वो कभी भी मेंबर नहीं होता। तो ये जो 200 की लिमिट है बेटा एक प्राइवेट कंपनी में किस पर लगती है? मेंबर्स पर। और मेंबर में क्या आ जाएगा? इक्विटी वाला भी और प्रेफरेंस वाला भी, तो दोनों को आप मेंबरशिप में काउंट कर लेते हो। तो ये 200 मेंबर होते बेटा, इसको अंडरलाइन करके भी बाजू में लिख लेना, इक्विटी प्लस प्रेफरेंस। लेकिन पर ये कब का मैंने? प्लीज आप जवाब देंगे। बच्चे कह रहे सर थर्ड पॉइंट के हिसाब से एक प्राइवेट कंपनी डिबेंचर दे ही नहीं सकती। क्या हमने ये सीखा है? क्या वो चाहे तो डिबेंचर दे सकती है? यस, बस उसके लिए वो क्या नहीं ला सकती डिबेंचर का पब्लिक। पर क्या वो डिबेंचर का प्राइवेट प्लेसमेंट कर सकती है? यस। तो अगर आपने 20 लोगों को डिबेंचर का प्राइवेट प्लेसमेंट कर दिया, क्या वो आपके 200 के लिमिट में काउंट होंगे? नहीं, क्योंकि 200 में सिर्फ कौन काउंट हो रहा है? या तो इक्विटी वाला या प्रेफरेंस वाला। हाँ जी, हाँ बिल्कुल कर सकती है। कंपनी थोड़ी ना ट्रांसफर करेगी, डिबेंचर होल्डर ट्रांसफर करेगा। आज अगर मैं एक प्राइवेट कंपनी को लेट से 1 लाख रुपए उधार पर दे आऊँ और बदले में मैं डिबेंचर का सर्टिफिकेट ले आऊँ, तब उसको बेचना है या नहीं बेचना, ये कंपनी का कॉल होगा या मेरा कॉल होगा? मेरा कॉल होगा। और मैं बेचना चाहूँगा बिल्कुल बेच सकता हूँ, कंपनी उस पर रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकती। हाँ फ्रीली ट्रांसफरेबल है, क्योंकि रिस्ट्रिक्शन किसके ऊपर है? शेयर्स पर। अरे बनी कुछ बात? चलो बेटा प्लीज एक बार फिर से रिपीट कर देंगे। हाँ जी, फिर से बोलना चाहोगे डेफिनेशन? हाँ जी जवानों, फिर से डेफिनेशन बोलना चाहोगे? No sir. The private company means a company having a minimum paid up share capital as may be prescribed and which by its articles, पहला पॉइंट क्या था, restricts the right to transfer its, तीसरा point prohibits any invitation to the public to subscribe to its, and second point, except in case of OPC, limits the number of its members to 200। तो limits the number of its members to 200। ये सारी बातें बेटा यहां पर आई। अब आता है बेटा एक इंटरेस्टिंग पॉइंट, समझने की कोशिश करते हैं। लेट्स सपोज बेटा कंपनी का नाम वही आ रहा है आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड, और आज आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड ने धीरे धीरे करके over a period of time 199 लोगों को अपने इक्विटी शेयर अलॉट कर दिए। क्या बेटा कोई भी दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद बेटा आईजीपी को थोड़ा सा पैसा और चाहिए था, तो वो आए मेरे पास, हर्ष सर, हर्ष सर हमें पैसा चाहिए, कृपया आप पैसा दे दीजिए और आप हमें शेयर दे दीजिए, मतलब आप हमारा शेयर ले लेना। तो मैंने कहा ठीक है जी, आप मुझे शेयर अलॉट कर देना, मैं बदले में आपको पैसा प्रोवाइड करूंगा, पर मैं चाहता हूं कि मैं ये शेयर इंडिविजुअल नाम में ना खरीदूं, मैं अपनी वाइफ के साथ मिलकर ये शेयर खरीदना चाहता हूं। सवाल उठता है बेटा, क्या आप जॉइंट नेम में किसी कंपनी के शेयर्स खरीद सकते हैं? अलाउड है बेटा। जैसे आप जॉइंट नेम में बैंक में खाता खुलवा सकते हो, जॉइंट डिपॉजिट, सेम चीज कंपनीज एक्ट में परमिटेड है कि अगर आप चाहो आप जॉइंट ओनरशिप में शेयर खरीद सकते हो, 2 3 4 5 जितने लोग चाहें जॉइंट ओनरशिप में कंपनी का शेयर खरीद सकते हैं। तो बेटा मैंने कहा देखो कंपनी पैसा तो दूंगा, पर ये शेयर का जॉइंट ओनर हम दोनों बनेंगे, मैं और मेरी वाइफ। हाँ जी, जैसी कंपनी ने मुझे शेयर अलॉट किया, क्या कोई दिक्कत? एक छोटी सी दिक्कत बेटा यहां पर क्या आ सकती है? नहीं है, वो तो बाद में आएगी। पहले बेटा कंपनी में नंबर ऑफ मेंबर कितने थे? 199। और जैसी कंपनी ने अब की बार शेयर अलॉट किए दो लोगों को, दोनों जॉइंटली मिलकर होल्ड कर रहे हैं, तो इन्हें काउंट कैसे किया जाएगा? अरे हाँ, सिंगल या डबल? फिर भी बेटा कोई ब्रैकेट या कोई एरिया ऑफ डाउट ना रह जाए, इसलिए लॉ मेकर ने बात कर दी क्लैरिफाई, और इस बात को क्लैरिफाई करके ये बना दिया पैराग्राफ। पढ़ना इस पैराग्राफ को, क्या कह रहा है? Provided where two or more persons hold one or more share in a company jointly, they shall for the purpose of this clause be treated as single member. तो उनको हम सिंगल मेंबर की तरह करेंगे ट्रीट। अगर आप जॉइंटली शेयर होल्ड कर रहे हो, यहाँ के लिए आप सिंगल की तरह काउंट किए जाओगे। और बेटा ये बात लिखने के लिए लॉ मेकर ने एक पैराग्राफ बनाकर उसे किससे स्टार्ट किया? वर्ड्स प्रोवाइडेड दैट। इनको law की भाषा में क्या बोला जाता है? प्रोवाइजो। प्रोवाइजो लिख लेना बाजू में, इसी को हम कहते हैं प्रोवाइजो। प्रोवाइजो बेटा क्या होता है? जब भी बेटा law में आप कोई सेक्शन पढ़ रहे हो तो कई बार लॉ मेकर सेक्शन में पूरी बात बताने के बाद फिर अलग से एक पैराग्राफ बनाकर उस बात की क्लैरिटी या एक्सेप्शन वगैरह क्रिएट करता है, तो उसके लिए वो एक पैराग्राफ स्टार्ट करते हैं और पैराग्राफ को जब भी बेटा वर्ड प्रोवाइडेड दैट से स्टार्ट किया जाए उसको हम बोल देते हैं प्रोवाइजो। तो law की लैंग्वेज में प्रोवाइजो बोला जाता है। और प्रोवाइजो का काम क्या होता है बेटा? जनरली प्रोवाइजो एक्सेप्शन क्रिएट करने के लिए लिखा जाता है, मतलब जो बात सेक्शन में बोली गई है उसकी कोई एक्सेप्शन बताने के लिए प्रोवाइजो लिखा जाता है। पर कभी-कभी लॉ मेकर चाहे तो कोई कंडीशन बताने के लिए, कोई नई बात बताने के लिए, किसी क्लैरिफिकेशन के लिए, किसी भी चीज के लिए प्रोवाइजो का इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहां पर बेटा प्रोवाइजो का इस्तेमाल कोई एक्सेप्शन के लिए हुआ है या क्लैरिफिकेशन के लिए हुआ है? क्लैरिफिकेशन। उन्होंने कहा जी देखो कंफ्यूजन ना हो, इसलिए अगर जॉइंट मेंबर है सिंगल की तरह काउंट करेंगे, ये बात उन्होंने लिख दी प्रोवाइजो में। और कई बार बेटा लॉ मेकर प्रोवाइजो बनाने के बाद भी नहीं रुकते, उसके बाद एक और प्रोवाइजो बना देते हैं, तो अगला भी क्या है आपका प्रोवाइजो, उसके लिए लिख देंगे प्रोवाइडेड फर्दर दैट। कई बार वहां भी नहीं रुकते, तीसरा प्रोवाइजो बनाएंगे उसके लिए लिख देंगे प्रोवाइडेड ऑल्सो दैट, फिर लिख देंगे प्रोवाइडेड ऑल्सो दैट। तो कई बार मल्टीपल प्रोवाइजोस आपको देखने को मिल जाते हैं। और कोर्ट में अगर आपको ये पॉइंट रेफर करना हो, आप कैसे रेफर कर सकते हैं कि जज साहब कृपया आप कंपनीज एक्ट में सेक्शन 2 के क्लॉज 68 में जो सब क्लॉज 2 आ रहा है उसका फर्स्ट प्रोवाइजो पढ़ लीजिए, या जज साहब आप इसका सेकंड प्रोवाइजो पढ़ लीजिए, यहां पर ये बात लिखी। तो इस तरीके से प्रोवाइजोस को कोर्ट में कोट किया जाता है, ध्यान रखना इनको बोला जाता है प्रोवाइजो। तो फर्स्ट प्रोवाइजो में लॉ मेकर ने क्लैरिफाई कर दिया कि जॉइंट ओनर को हम सिंगल की तरह यहां पर काउंट करेंगे। इज दिस क्लियर एवरीवन? पर जो भारी समस्या रह गई, जो भाई कह रहा था, कंपनी एक दुविधा में फंस गई, जॉइंट नेम में बेटा शेयर अलॉट तो कर दिए, पर साल के एंड में लेट्स सपोज आई जनरल मीटिंग और जनरल मीटिंग में डालना था वोट, मैं भी मीटिंग में पहुंच गया, इति मैम भी मीटिंग में पहुंच गई, उन्होंने वोट डाल दिया फेवर में, और बेटा मैंने अपनी अथॉरिटी की सारी सीमाएं लांघ दी और मैंने कहा नहीं मैं तो अगेंस्ट में हूं, जो करना शायद ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है, मैंने ऐसा करके दिखाया और मैं बेटा अपनी पत्नी के अगेंस्ट चला गया। यहां पर कंपनी दुविधा में है जी कि मैं फेवर में वोट काउंट करूं या अगेंस्ट में। साल के एंड में डिविडेंड बांटने की बात आई, इतनी मैम कह रही है मेरे को डिविडेंड मिलेगा, मैंने फिर से अथॉरिटी की सारी सीमाएं लांघी, मैंने कहा नहीं मेरे को डिविडेंड मिलेगा। तो जी डिविडेंड किसको मिलेगा?
अब क्या वो हमारा फैमिली मैटर कंपनी वहाँ बैठकर सुलझाएगी? दादा जी, कंपनी वोट डालने की पावर किसको दे, किसका वोट वैलिड माना जाए, डिविडेंड किसको मिले, ये कैसे डिसाइड हो? क्योंकि जॉइंट ओनरशिप में ये दिक्कत कई बार आ जाती है कि लोग शुरू में तो सोचकर खरीद लेते हैं हाँ हाँ जॉइंट नेम में, पर जब अधिकार की बात आती है तब दिक्कत आती है। वो कहेगा नहीं नहीं नहीं, डिविडेंड मेरा, वोटिंग राइट मेरा। तो जी जॉइंट ओनरशिप में कंपनी कैसे डिसाइड करेगी? जिसको ऑफर दिया था, दोनों ने जॉइंटली ऑफर एक्सेप्ट किया तभी जॉइंट नेम में शेयर, पर अप्लाई तो जॉइंटली किया ना। हिंदी मैम कह रहे ऑफर मिला तो क्या हुआ, एक्सेप्ट तो जॉइंटली किया है, एक ही का नाम लिखा जाता है। हाँ भाई, हाँ जी, हाँ जी, आप क्या कह रहे हैं? ध्यान रखना बेटा, जब भी आप किसी भी कंपनी में जॉइंट नेम में कोई शेयर खरीदते हो, उस शेयर पर अधिकार किसको मिलेगा, उसका रास्ता लॉ मेकर ने बताया हुआ है। उन्होंने कहा जी जब भी आप किसी कंपनी में शेयर खरीदते हो आपका नाम लिखा जाता है रजिस्टर ऑफ मेंबर में। तो जब भी आप कोई शेयर जॉइंट नेम में खरीद रहे हो, फॉर एग्जांपल यहाँ पर कुछ शेयर जॉइंटली खरीदे गए, तो इस रजिस्टर ऑफ मेंबर में कंपनी जब नाम लिखती है ना, वो लिखती है फर्स्ट एप्लीकेंट या first joint holder and second holder. That is जब भी जॉइंट नेम में शेयर खरीदे जाते हैं बेटा, वहाँ पर सीक्वेंस वाइज नाम लिखा जाता है। तो जिसका भी नाम सीक्वेंस वाइज पहले आता है उसको उस पर सारे अधिकार मिलेंगे। और सर ये सीक्वेंस डिसाइड कैसे होती है? जिस समय हम शेयर खरीदते हैं उसी समय में बताना पड़ता है, उसी समय मैं कंपनी को बताऊँगा that I will be the first holder and she will be the second holder. तो हम एक सीक्वेंस वाइज वो नाम लगाते हैं और उसी सीक्वेंस में वो नाम लिखा जाता है। फॉर एग्जांपल जब आप बैंक में भी जाते हो खाता खोलने, अगर आपने जॉइंट नेम में खाता खुलवाना है, वो पूछेगा जी फर्स्ट एप्लीकेंट कौन है और सेकंड कौन है। सिमिलर कंपनी में अगर आप जॉइंट नेम में शेयर खरीदोगे आपको बताना पड़ेगा फर्स्ट होल्डर ये होगा, सेकंड होल्डर ये होगा। तो जो भी फर्स्ट होल्डर है बेटा क्रोनोलॉजिकली उनको सारे अधिकार वहाँ पर मिल जाते हैं, तो कंपनी इस डिस्प्यूट में नहीं पड़ेगी। इस तरीके से डिसीजन ले लिया जाता है। इज क्लियर एवरीवन? हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल। वैसे तो जनरली जब हम जॉइंट नेम में शेयर खरीदते हैं सबसे बेस्ट क्या होता है, हम उसके लिए जॉइंट अकाउंट से पैसा लगाते हैं ताकि पैसा जितना भी डिविडेंड का जॉइंट अकाउंट में है। पर अगर कल को कभी भी डिस्प्यूट हो गया तो डिस्प्यूट के केस में कंपनी किसको अधिकार दे देगी? पहले वाले को, जिसका भी नाम पहले आ रहा होगा। हाँ, हाँ जी, क्लियर है बात? हाँ जी, तो अलग अलग खरीद लो, किसने कहा था जॉइंट खरीदने को? हाँ तो मर्जी आपकी। पर जी मेरी बीवी कह रही नहीं जी जन्मदिन का गिफ्ट दो, जॉइंट नेम में शेयर खरीदना है, मैं कैसे मना कर दूँगा बताओ? हाँ जी नहीं बेटा, कई बार जॉइंट में ना जाना पड़ जाता है। जॉइंट में इसलिए जाना पड़ जाता है क्योंकि आपको ना कई बार उसकी वजह से टैक्स बेनिफिट मिल सकता है। कैसे मिलता है वो टैक्स में सीख लोगे। पर जॉइंट में कई बार आप ना प्रॉपर्टी भी जॉइंट नेम में खरीदते हो, एक आपके पास चॉइस होती है, पर आप जॉइंट नेम में खरीदते हो क्योंकि आपको पता है जॉइंट नेम में खरीदते हो तो इनकम टैक्स में बेनिफिट मिलेगा, तो वो सारा दिमाग आप लगाते हो, तो जो रीजन है वो आपको पता चल जाएँगे इनकम टैक्स में कैसे टैक्स वैक्स बच सकता है इस चीज पे। चलिए anyways we won't go into that. हाँ जी, कोई डाउट?
हाँ जी, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, तीन चार पांच छह, जितने आप चाहो ज्वाइंट नेम में, कोई दिक्कत नहीं है, कोई लिमिट नहीं है। अब प्रैक्टिकली ये मत कहना सौ लोग आगे लाओ जी दो, प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है, law ने अपनी तरफ से कोई लिमिट नहीं लगा रखी, जनरली दो तीन चार इतने लोग। क्या बेटा दोनों का पति पत्नी होना जरूरी है या दोस्त यार भी आपस में मिलकर खरीद सकते हैं? तो ये तो कंपनी को कोई दिक्कत नहीं जी, कंपनी को तो पैसे से मतलब है, जॉइंटली पैसा देकर जा रहे हो, आपस में तुम लड़ो मरो जो करना करो, कंपनी को कोई दिक्कत नहीं है, ध्यान रखना, बिल्कुल आप खरीद सकते हैं। हाँ जी, जिसका नाम पहले आ रहा है वही तो समझा, मेंबर तो दोनों है मेरे, पर इस सेक्शन के पर्पस के लिए हमने क्या कहा, इस सेक्शन के पर्पस के लिए दोनों को जॉइंट नेम में जो है उनको हम दो काउंट नहीं करेंगे, उन्हें इस सेक्शन के पर्पस के लिए कैसे काउंट करेंगे, सिंगल। तो ये क्लैरिटी तो प्रोवाइज होनी थी। हाँ जी, कुछ कह रहा था वैसे कोई? अल्फाबेट से कोई फर्क थोड़ी ना है, ऐसा थोड़ी ना कि ई पहले आ रहा है तो उन्हें अधिकार मिल जाएगा, ये थोड़ी ना, <laughs> ये law थोड़ी ना। मैंने कहा हम खुद से एप्लीकेशन में बताएंगे that she will be the first holder, I will be the second holder. तो अल्फाबेट का यहाँ पर कोई एज का, अल्फाबेट का, इनका कोई रोल नहीं होता, लायक। चलिए बेटा एक बहुत बड़ा सवाल पूछो, आईएएस के पेपर में आया था, ध्यान से आंसर कर पाओगे? अरे क्या आप तैयार हैं? चलो बड़े ध्यान से आंसर करना। बेटा एक प्राइवेट कंपनी है, उस कंपनी ने आज तक एक लाख शेयर्स इशू कर रखे हैं और उसने ये एक लाख शेयर इशू कर रखे हैं 194 लोगों को। फिर उस कंपनी ने बेटा दो शेयर इशू करे हैं मिस्टर ए एंड बी को। फिर उस कंपनी ने बेटा तीन शेयर्स इशू करे हैं मिस्टर सी एंड डी को। और इस कंपनी ने बेटा एक और शेयर इशू कर दिया है mister E plus F plus G को। इस प्राइवेट कंपनी में और कितने मेंबर्स आ सकते हैं? इंस्टीट्यूट ने भी एक बार ऐसा एमसीक्यू बनाया हुआ है, मिलता जुलता सा। बहुत बड़ा सवाल है, बताओ मेरे फ्यूचर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स कितने और मेंबर इस कंपनी में आ सकते हैं? ध्रुव कह रहे हैं जीरो, एक आंसर है तीन। कितने बच्चे कह रहे हैं तीन? कितने कह रहे हैं सर जीरो? बाकियों की क्या सलाह बनी? सर आप पूरा बैच खत्म करना है तो हम तब भी सलाह नहीं बनाएंगे, आप क्या बात कर रहे हो सर? हैं? दिमाग लगाओ भाई, एक लाख शेयर एक सौ चौरानवे लोगों के पास है, दो शेयर दो लोगों के पास है, तीन शेयर दो लोगों के पास है और एक शेयर तीन लोगों के पास है। वाह, तो और कितने नए मेंबर इस कंपनी में आ सकते हैं? लास्ट टाइम कितने बच्चे कह रहे सर तीन, कितने कह रहे सर जीरो? चलो बेटा, law ने बेटा जो लिमिट लगाई है वो किस पर लगाई है, कितने मेंबर्स हो सकते हैं मैक्सिमम? दो सौ। तो भाई जब एक लाख लोगों को या एक लाख शेयर आपने 194 लोगों को दिए तो यहां पर नंबर ऑफ मेंबर कितने हैं? 190। अगर आपने दो शेयर दो लोगों को दिए हैं तो आपके मेंबर्स कितने हैं? एक। आपका मेंबर एक से बढ़ा, क्योंकि दोनों जॉइंट को कैसे काउंट किया जाएगा? सिंगल। और उन्हें आप चाहे दो शेयर दो, बीस शेयर दो, बीस हजार शेयर दो, क्या उससे कोई फर्क पड़ेगा?
तीन शेयर आपने दो लोगों को दिए तो यहाँ पर आपका मेंबर कितने से बढ़ा? एक से। अब चाहे उसे आप तीन शेयर दो, चार दो, दस दो, सौ दो, कोई फर्क नहीं है, मेंबर तो कितने से बढ़ा? एक। और जब एक शेयर तीन लोगों को दिया, यहाँ भी मेंबर कितने से बढ़ा? एक। तो हमारे टोटल मेंबर्स बेटा कितने हो गए? 190। तो और कितने आ सकते हैं? I hope this is clear to everyone. बेटा इस टाइप के छोटे छोटे ट्रिक क्वेश्चन कई बार बन जाते हैं, तसल्ली से पढ़कर उनका जवाब देना, तो उसमें कंफ्यूज मत हो जाना। बच्चा मिस्टेक क्या करता है, वो इन शेयर्स को मेंबर मान लेता है कि दो शेयर दो मेंबर है, तीन शेयर तीन मेंबर है, एक शेयर एक मेंबर है। वो गलती कभी भी आप नहीं करेंगे, बड़े ध्यान से पढ़ना कि नंबर ऑफ मेंबर्स कितने हैं। हाँ जी, बनी कुछ बात? चल बेटा, तो दिस ऑल आपका प्राइवेट कंपनी कर लेते हैं इसको रिपीट। तो प्राइवेट कंपनी में तीन फीचर होने जरूरी थे। पहला था restrict the right to transfer it share, तीसरा है जी prohibits any invitation to public to subscribe to security, second हमने पढ़ा except in case of OPC limits the number of its members to 200। पर यहाँ पर लॉ मेकर ने एक प्रोवाइजो बनाया। प्रोवाइजो बेटा किस वर्ड से स्टार्ट होता है? प्रोवाइडेड दैट। और उन्होंने क्या लिख दिया जी कि अगर किसी भी कंपनी में कोई शेयर जॉइंट नेम में होल्ड किया गया है तो इस क्लॉज के पर्पस के लिए उन्हें कैसे काउंट किया जाएगा? सिंगल। क्या बेटा अगर मैं पेपर में लिख कर आता हूं provided that joint owners will be counted as single member for the purpose of this clause. Let's suppose मैंने सिर्फ इतना लिखा, क्या एग्जामिनर इस लाइन के लिए मेरे को पूरे नंबर देगा, नंबर काटेगा? क्यों काटेगा? अरे मतलब अगर सिर्फ इस लाइन की बात करूं, बाकी सारी बातें ठीक लिखी है। अगर मैं ये लिख रहा हूं, क्या बेटा जो स्टेटमेंट मैंने लिखी है ये ठीक है गलत है? गलत क्यों है? अरे भाई मैं कह रहा हूं पूरी बात आगे पीछे की सही लिखी है, उसमें मैंने ये लाइन लिखी है, ये लाइन जो लिखी है बेटा ये लाइन ठीक है या नहीं? पर बेटा क्या ये लाइन लिखने के लिए मैंने अपनी बुक की लैंग्वेज का वर्ड बाय वर्ड इस्तेमाल किया है? पर क्या बेटा अगर मैं ये लिख कर आता हूं क्या मेरे को नंबर मिलेंगे? बिल्कुल मिलेंगे। इसमें एग्जामिनर नंबर क्यों काटेगा? तो जो आप सवाल पूछते हो क्या सर मेरे को बुक की लैंग्वेज वर्ड बाय वर्ड रट के एज इट इज लिख कर आनी है, बेटा जो इंसान आपको ये बात बोले उसको क्या कहना, तू लिख के दिखा। नहीं संभव बेटा। फिर तो मैं कहूँगा आप कोचिंग छोड़कर रटने बैठ जाओ। आपको बात का एसेंस पकड़ना है और आपको वो सारी बातें अपने शब्दों में प्रो के लिखना अलाउड है। फॉर एग्जांपल मैंने लिख दिया जॉइंट ओनर्स या joint member will be counted single, चलेगा। इतना हेरा फेरी आप कर सकते हो क्योंकि आपने law की सारी मेन बातें यहाँ पर लिखी है, चाहे आपने अपने शब्दों का इस्तेमाल क्यों ना किया हो। और यहाँ पर बेटा मैंने थोड़ा सा लीगल फ्लेवर देने के लिए बस ये वर्ड लिख दिए प्रोवाइडेड दैट। इससे देखने में लग रहा है कि मैंने law की लैंग्वेज लिखी है, जबकि मैंने कहीं भी law की लैंग्वेज नहीं लिखी, मैंने अपने शब्दों का इस्तेमाल किया है। तो मैंने बात को समझा, कीवर्ड्स उठाए और अपने शब्दों में पिरोकर उसे लिखा। इसी तरह आपको भी पेपर में आंसर लिखने हैं। पेपर में आप एक एक लाइन एक एक वर्ड बेटा रट नहीं सकते, वो तो फिर रट्टाफिकेशन हो जाएगा। तो बात का लॉजिक समझना और अपने शब्दों में उसका लिखकर आना। Is it clear to everyone? Hitakshi कह रहे सर डिबेंचर क्यों नहीं दे सकती? Because it is a security. Yes Hitakshi, security में शेयर डिबेंचर सब कुछ कवर्ड है, तो पब्लिक को आप कोई भी सिक्योरिटी नहीं दे सकते। चलिए coming down to the definition बेटा, तो क्लॉज टू में फर्स्ट प्रोवाइजो ने क्लैरिफाई कर दिया कि जॉइंट मेंबर को सिंगल काउंट किया जाएगा। इसलिए ध्यान रखना किसी भी प्राइवेट कंपनी में मैक्सिमम मेंबर कितने हो सकते हैं? 200। पर बेटा लॉ मेकर ने आपको एक छोटा सा एडवांटेज दिया है प्राइवेट कंपनी, और उस एडवांटेज का इस्तेमाल कर कर अगर प्राइवेट कंपनी आप चाहो आप अपने 200 के मेंबर की लिमिट को टपा सकते हो।
क्योंकि लॉ मेकर कह रहे हैं जी हम कुछ ऐसे लोगों को इस लिस्ट में काउंट कर रहे हैं कि अगर कंपनी आप इन लोगों को अपना शेयर दे दोगे तो ये इस सेक्शन की 200 के लिमिट को इंपैक्ट नहीं करेगा। मतलब लॉ मेकर एक प्राइवेट कंपनी को मोटिवेट कर रही है और कह रही है जी हम चाहते हैं कि आप इन लोगों को भी अपना शेयर दो, और अगर आप इन लोगों को अपना शेयर दे देते हो तो उसे हम 200 के लिमिट में काउंट नहीं करेंगे। तो बेटा ऐसे लोग कौन है, ये बात लिखी सेकंड प्रोवाइजो में, आकर पढ़ते हैं। और सेकंड प्रोवाइजो ने क्या कहा, प्रोवाइडेड फर्दर दैट पर्सन्स हु, जैसे बेटा मैं पढ़ाऊंगा उसी तरीके से पढ़ना, provided further that persons who are in the employment of the company shall not be included in the number of member। मतलब कि अगर कंपनी आज आपने अपना शेयर अपने किसी एम्प्लॉय को दे दिया, किसी ऐसे इंसान को जो आपका एम्प्लॉय है, तो वो आपके नंबर ऑफ मेंबर्स की लिमिट में इंक्लूड नहीं होगा। कहने का तात्पर्य क्या बेटा, अगर आज कोई कंपनी लेट से आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड, और आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड आज अपने शेयर अलॉट करना चाह रही है, और इस कंपनी ने कहा जी अभी तक मैंने 190 नॉन एम्प्लॉय नॉर्मल लोगों को अपने शेयर अलॉट कर दिए, और ये कंपनी बेटा आज अपने 50 एम्प्लॉइज को शेयर देना चाह रही है, क्या ये कंपनी 50 एम्प्लॉइज को शेयर दे पाएगी? बिल्कुल। जब ये 50 को शेयर देगी बेटा, क्या ये 50 लोग हमारी 200 की लिमिट में काउंट होंगे? नहीं, ये इस सेक्शन की 200 के लिमिट को इंपैक्ट नहीं करेगा। सर 500 एम्प्लॉइज को, 5000 एम्प्लॉइज को, 50,000 एम्प्लॉइज को, यस चलेगा। आप जितने मर्जी एम्प्लॉइज को शेयर दे दीजिए, सेक्शन को कोई भी दिक्कत नहीं है, वो आपके सेक्शन की 200 के लिमिट को इंपैक्ट नहीं करता है। तो आप अपने एम्प्लॉइज को शेयर दिए, क्योंकि लॉ मेकर चाहता है कि कंपनी आप अपने एम्प्लॉय का पार्टिसिपेशन अपनी डिसीजन मेकिंग में बढ़ाएं। तो उसको मोटिवेट करने के लिए एक छोटा सा एडवांटेज दिया गया कि अगर आप अपने एम्प्लॉय को शेयर देते हो चलेगा। तो अगर आपने 50 एम्प्लॉय को शेयर दिए, इसके बाद ही कंपनी पूछ रही है अगर मेरे को और कुछ नॉर्मल लोगों को शेयर देना है, और कितने लोगों को दे पाऊंगी? 10 और, क्योंकि 200 की लिमिट आपके लिए 50 आपके 200 की लिमिट को इंपैक्ट नहीं करता। इज दिस क्लियर? बड़ा इसने 190 नॉन एम्प्लॉय मेंबर्स को शेयर दिए और 50 एम्प्लॉइज को अपने शेयर दिए। साल के एंड में जब कंपनी डिविडेंड बांटेगी, डिविडेंड किसको मिलेगा? 190 को, 50 को, सबको? कितने बच्चे कर सर सबको? कितने कह रहे सर अगर कंपनी साल के एंड में जनरल मीटिंग बुलाती है तो जनरल मीटिंग का नोटिस किसको जाएगा? और जब मीटिंग में कोई वोट डालना होगा किसी भी डिसीजन पर, ओआर या एसआर पर, उस पर वोट कौन डालेगा? 190 या सारे के सारे? ध्यान रखना बेटा, जो ये 50 एम्प्लॉय मेंबर है, क्या इन्हें डिविडेंड मिलेगा? क्या इन्हें नोटिस मिलेगा? क्या इन्हें वोट भी मिलेगा? क्योंकि अगर उन्हें शेयर देने के बाद आपको डिविडेंड नहीं मिलेगा, नोटिस नहीं मिलेगा, वोट नहीं मिलेगा, तो फिर वो क्या कहेगा, इस शेयर का करूं क्या, शेयर भी अपने पास रख लो। तो अगर आप शेयर दे रहे हो तो बेटा शेयर से जुड़े हुए सारे बेनिफिट मिलेंगे, क्योंकि क्या ये लोग भी हमारे मेंबर हैं? बिल्कुल, ये भी मेंबर है और उन्हें मेंबर वाले सारे अधिकार है, बस ये लोग इस क्लॉज के पर्पस के लिए 200 के लिमिट में काउंट नहीं हो रहे। ध्यान रखना, ये भी मेंबर है, इन्हें भी शेयर मिला है, सारे अधिकार शेयर वाले मिलेंगे, बस ये 200 के लिमिट में काउंट नहीं होंगे, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। इज दिस क्लियर एवरीवन? हाँ जी, कोई डाउट?
हाँ बिल्कुल होगा, रजिस्टर मेंबर में इनका नाम आएगा, क्यों नहीं आएगा भाई, शेयर दिया तो, तो शेयर दिया क्यों? तो मेंबर की लिमिट में काउंट नहीं है, वही तो समझा रहा हूँ नालायक कि 200 की लिमिट में काउंट नहीं कर रहा, वैसे तो मेंबर है। चलिए एनीवेज, इज दिस क्लियर टू एवरीवन? चलिए तो ध्यान रखना, एक प्राइवेट कंपनी अगर चाहे वो अपने एम्प्लॉइज को शेयर दे सकती है, उस चीज के लिए लॉ मेकर ने मोटिवेट किया। अब एक दिक्कत आई, कंपनी है बेटा आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड, कंपनी ने आज तक अपने 190 नॉन एम्प्लॉय मेंबर को शेयर दिए थे और 50 एम्प्लॉइज को भी मोटिवेट करने के लिए अपने शेयर कर दिए अलॉट। क्या कोई दिक्कत? तो बेटा ये एम्प्लॉइज 50 के 50 एम्प्लॉइज शेयर मिलते इतने खुश हो गए कि इन्होंने शेयर मिलते ही कंपनी से कर दिया रिजाइन। अरे ठीक है, अब तो हम मालिक हैं, हैं? तो ओनर बन गए, हमें क्या, हम जॉब वॉब नहीं करेंगे यहाँ पर, अब हमारे पास शेयर आ गया। तो बेटा इन्होंने कंपनी से रिजाइन किया तो they are no longer in employment. बेटा जितना आपने अभी तक पढ़ा है, अगर ये मेंबर या ये एम्प्लॉय रिजाइन कर दें तो क्या दिक्कत आ जाएगी? बिल्कुल आ जाएगी कि बेटा अभी तक हमने जितना पढ़ा उसमें law ने क्या कहा है, 200 की लिमिट में हम किसको काउंट नहीं करेंगे, उन लोगों को जो हमारे कंपनी की एम्प्लॉयमेंट में हैं, who are in the employment, वर नहीं लिखा, who are in the employment. तो जो आज के दिन मेरा एम्प्लॉय है, अगर उसके पास मेरा शेयर है तो वो 200 में काउंट नहीं होगा। तो अगर law मेकर इस बात को सिर्फ यहीं लिखकर छोड़ देते, एक बहुत बड़ी दिक्कत आ जाती। इसलिए law मेकर ने यहां पर एक पॉइंट बी भी बनाया, पढ़ना इसको, और यहां पर हमारी समस्या का समाधान कर दिया गया। अरे बनी कुछ बात, क्या कहा इसने? Provided further that persons who having been formerly in the employment of the company were member of the company while in that employment and have continued to be the members after the employment ceased shall also not be counted in the number of member. मतलब अगर आपने किसी ऐसे इंसान को शेयर दिया था कि जिस समय आपने उसको शेयर दिया था वो आपका एम्प्लॉय था और शेयर मिलने के बाद उसने जॉब छोड़ी, पर जॉब छोड़ने के बाद भी शेयर अपने पास रखा, तो ऐसे लोगों को भी 200 के लिमिट में काउंट नहीं किया जाएगा। तो बेटा अगर ये 50 लोग रिजाइन कर भी जाएं तब भी क्या मेरी 200 की काउंटिंग यहां पर बिगड़ेगी? नहीं। law मेकर कह रहे तब भी आप उसे 200 के लिमिट में काउंट नहीं करेंगे। Is this clear to everyone? तो बेटा मैं आपकी स्क्रीन पर एक दो स्टेटमेंट लिख रहा हूं, बताना वो ट्रू है या फॉल्स। मोमेंट रुक जाओ। Present employees of a private company are not counted in the limit of 200, true or false? फिर मैं एक स्टेटमेंट लिख रहा हूं, past employees of a private company are not counted in the limit of 200, true or false?
Past employees of a private company are not counted in the limit of 200। True और फॉल्स? कितने बच्चे कह रहे ट्रू? कितने नहीं सर ये स्टेटमेंट फॉल्स है, पूरी तरीके से ट्रू नहीं है। आप पार्शियली ट्रू कह लो या मैं फॉल्स ही मान रहा हूँ, आधा सच तो झूठी होता है। चलो हाँ जी। बेटा इस स्टेटमेंट में एक छोटी सी दिक्कत है। दिक्कत क्या है, एक एग्जांपल से समझते हैं, बड़े ध्यान से समझना। बेटा आज एक प्राइवेट कंपनी है, प्राइवेट कंपनी ने 190 लोगों को अपने नॉर्मल लोगों को शेयर्स दे रखे थे और उसके थे 50 एम्प्लॉइज, इन्हें अभी तक शेयर नहीं मिला और ये हो गए नाराज कि जब इतनी मेहनत कर रहे हैं, दिन रात एक कर रहे हैं, ना सैलरी ढंग से दे रहे हैं ना शेयर दे रहे, तो बड़ा इन एम्प्लॉइज ने कर दिया मेरी कंपनी से रिजाइन। रिजाइन करने के बाद इन्हें मनाने के लिए कंपनी ने कहा मैं एक काम करता हूं, तुम सबको दे देती हूं अपना शेयर। तो बेटा कंपनी ने इन सब लोगों को रेजिग्नेशन के बाद शेयर अलॉट किया इस एक्सपेक्टेशन से कि शायद ये वापसी लौट कर आ जाएंगे। तो बेटा इस मोमेंट पर जब ये कंपनी 50 पास्ट एम्प्लॉइज को शेयर दे रही है, क्या ये 200 के लिमिट में काउंट होंगे या नहीं? Will they be counted in the limit of 200? उस पॉइंट बी को दोबारा से पढ़ो, समझ में आ जाएगा। हाँ जी, बनी कुछ बात? तो बड़ा लॉ मेकर ने क्या लिखा है कि आपके पास्ट एम्प्लॉय कभी भी 200 में काउंट नहीं होंगे? नहीं। उन्होंने कहा persons who having been formerly in the employment, मतलब ऐसे लोग जो आपकी एम्प्लॉयमेंट में थे, उन्हें शेयर कब मिला, दैट इज वो मेंबर्स कब बने, while in that employment, employment के दौरान ही वो मेंबर बने और शेयर मिलने के बाद उन्होंने एम्प्लॉयमेंट तो छोड़ दी पर शेयर अपने ही पास रखा, तब वो 200 के लिमिट में काउंट नहीं होंगे। मतलब अगर आप इन 50 एम्प्लॉइज को एम्प्लॉयमेंट के दौरान शेयर देते और बाद में रिजाइन कर जाता, तब क्या 200 में काउंट होता? नहीं। पर अगर वो रिजाइन कर गया और उसके बाद बेटा आप शेयर अलॉट कर रहे हो, अब क्या ये 200 में काउंट हो जाएगा? यस, क्योंकि लॉ ये नहीं कह रहा कि पास्ट को सबको हटा देंगे ना, उन्होंने कहा सिर्फ उनको हटाएंगे जिन्हें एम्प्लॉयमेंट के दौरान शेयर दिया गया था और शेयर मिलने के बाद उन्होंने जॉब छोड़ दी पर शेयर अपने ही पास रखा, तब वो 200 में होगा एक्सक्लूडेड। अरे बनी कुछ बात? चल बेटा, तो this all about this section. तो इस तरीके से लॉ मेकर ने प्राइवेट कंपनी को किया डिफाइन। हाँ जी, कोई डाउट यहां तक? लॉ के अंदर किसी भी पर्सन को शेयर देना होगा, हाँ हाँ कर लो, कोई दिक्कत नहीं। बच्चा अगर सर किसी को प्राइवेट कंपनी को शेयर देना है किसी भी पर्सन को, तो पहले उसके साथ एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट कर ले, फिर उसको शेयर दे दे। यस, पर एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट करोगे तो हर महीने उसको कुछ ना कुछ सैलरी भी देनी पड़ेगी।
उसके बाद निकाल दिया, पर वो शेयर बना, कोई दिक्कत नहीं, रखो, एक महीने की सैलरी तो देनी पड़ेगी। हाँ तो आप तो ये law के लूप होल का इस्तेमाल कर रहे हो, तो अगर आप ये प्लानिंग थोड़ा बहुत चार पांच लोगों के साथ कर रहे हो चल जाएगी। पता चला ऐसा कर करके आपने दस हजार लोगों को शेयर दे दिया, तो क्या मैटर कल को कोर्ट में जा सकता है? और क्या फिर वहां पर जज साहब यहाँ पर भी कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट करके आपको लायबल करवा सकते हैं? शायद हाँ। तो सीमित सीमा में रहकर law के लूप होल का इस्तेमाल करोगे तो ठीक है, पर कोई भी इन चीजों के लिए ये प्लानिंग करता नहीं है, क्योंकि दो सौ की limit in itself it's very sufficient. किसी भी नॉर्मल प्राइवेट कंपनी में आपको पांच दस पंद्रह से ज्यादा मेंबर देखने को नहीं मिलते। दो सौ की लिमिट अपने आप में एक अच्छी खासी लिमिट है। पर अगर आप ये करना चाहो बिल्कुल कर सकते हो, law ने कोई प्रोविजन लगाया, आप एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट करो, शेयर दो, नो इश्यूज। पर अगर एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, सैलरी दोगे, उन्हें बाद में टीडीएस भी काटना पड़ सकता है सैलरी के ऊपर, तो सारी दिक्कतें आपके पास आएंगी, पर कर सकते हो, नो इश्यूज। हाँ जी, कोई डाउट भी था? चलो गुड। लास्ट पॉइंट बेटा, इस सेक्शन का बड़े ध्यान से आंसर करना। एक प्राइवेट कंपनी है बेटा, उसने एक सौ नब्बे नॉन एम्प्लॉय लोगों को अपने शेयर दिए। जवाब सबका आना चाहिए, क्या कोई दिक्कत? अरे क्या कोई दिक्कत? पचास लोगों ने, और बहुत जबरदस्त लॉजिक बनेगा, बड़े ध्यान से समझना। पचास उसके एम्प्लॉइज थे बेटा, और इन पचास एम्प्लॉइज को जिस समय वो एम्प्लॉयमेंट में है शेयर दिए गए, क्या कोई दिक्कत? शेयर मिलने के बाद बेटा उन्होंने जॉब से कर दिया रिजाइन, पर शेयर अपने पास रखा, क्या कोई दिक्कत? पर अगर बेटा ये पचास एम्प्लॉय अब रिजाइन करने के बाद इस शेयर को ट्रांसफर कर दें, क्या कोई दिक्कत? फिर तो बेटा दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि अगर आप किसी को शेयर बेच गए तो बड़ी दिक्कत है। दिक्कत बस कब नहीं आएगी, अगर वो ये शेयर किसको बेच दें, या तो किसी एग्जिस्टिंग मेंबर को बेच दें या किसी एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय को बेच दें, क्या तब दिक्कत रहेगी? तब नहीं, क्योंकि तब मेरी दो सौ की लिमिट नहीं बिगड़ेगी। तो सवाल उठता है, क्या हम उस एम्प्लॉय को रोक कर ये कह सकते हैं कि शेयर बेचेगा तो किसी मेंबर को ही बेचेगा? क्यों कह सकते हैं? कि प्राइवेट कंपनी का पहला फीचर ये होता है, और ये रिस्ट्रिक्शन हमें इस वजह से भी लगानी पड़ती है क्योंकि अगर रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाई और वो किसी और को शेयर बेचकर एग्जिट ले गया तो मेरी दो सौ की काउंटिंग बिगड़ जाएगी। तो there are restriction and that is the reason for that restriction on the transfer of shares. हाँ जी, हाँ, क्या दोबारा से बोलो। मेंबर है, माइक देना है एक बार भाई को, सब क्वेरी सुने, सुनिए। सॉरी, दो सौ से ज्यादा मेंबर होते ही आपने प्राइवेट कंपनी का एक बेसिक फीचर मिस कर दिया है। तो ऐसे केस में आप प्राइवेट कंपनी के जो बेसिक पॉइंट्स हैं उनको मीट नहीं करते, तो law में जो भी प्राइवेट कंपनी के फायदे हैं, अरे भाई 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 आराम से, हाँ, तो ऐसी प्राइवेट कंपनी का law का कोई भी प्राइवेट कंपनी का बेनिफिट नहीं मिलेगा, उस पर पूरा law as a public company लगता रहेगा। हम ये कहेंगे आप कोई भी प्राइवेट कंपनी का फायदा नहीं उठा सकते। ठीक, हाँ जी, डाउट चेक कर लो एक बार, कोई नहीं मना करेगा क्या? अच्छा चलो बोलो, आप वैसे ही बोलो।
एम्प्लॉइज को जब शेयर्स देते हैं, employee benefit exchange programme, employee benefit programme, हाँ एम्प्लॉय बेनिफिट प्रोग्राम होता है जनरली ईसॉप वगैरह आप कहना चाह रहे हो शायद, हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, नहीं करे जाएँगे। आप कह रहे हो मैंने एम्प्लॉय से पैसा, अरे मेरी वॉइस क्यों बदल दी, वो माइक ठीक करना है, मेरा माइक में चेंज करो प्लीज। आप कह रहे हो यहाँ, आप कह रहे हैं यहाँ पर कंपनी है, यहाँ पर एम्प्लॉय है, यही कह रहे हैं। कंपनी ने इसको शेयर दिया और इस एम्प्लॉय ने कंपनी को पैसा दिया, यही ना, इसको फ्री में मिला, हाँ इसको शेयर अच्छा आपने फ्री में दे दिया, आपने लेट सपोज इसको स्वेट इक्विटी, रहने दो यार, ओह, आपने लेट सपोज इसको स्वेट इक्विटी अगर कुछ फ्री में कंपनी ने शेयर दे दिया, कोई दिक्कत नहीं, इसको अगर फ्री में भी शेयर मिला हो तब भी क्या है 200 में काउंट हो रहा है? नहीं, उससे कोई फर्क नहीं है। अब आप क्या कह रहे हो, ये आगे शेयर ट्रांसफर कर देता है, किसको करता है, किसी दूसरे एम्प्लॉय को कर देता है, ठीक है, उससे इसने पैसा ले लिया, तो दिक्कत क्या है? तो खरीद के ले रहे तो मेंबर तो है, पर क्या वो भी 200 में काउंट होगा? law ने कहा ये कहा है कि 200 में आप तब नहीं काउंट होगे जब आपने पैसे देकर शेयर लिया। नहीं, law ने ऐसा तो कहीं कहा ही नहीं। law ने कहा अगर एम्प्लॉय को शेयर मिला है और वह एम्प्लॉय मेरा एम्प्लॉय है, 200 में काउंट नहीं होगा, खत्म बात। अब चाहे उसे फ्री में शेयर मिला हो, पैसे देके मिला, उससे कोई फर्क ही नहीं है, ठीक, उससे law को कोई फर्क नहीं होता, ध्यान रखना, उसका कोई लिंक नहीं है यहाँ पर। चलो एनीवेज, तो दिस इज ऑल अबाउट आपका प्राइवेट कंपनी। क्या बेटा पूरी डेफिनेशन आप फिर से रिपीट कर पाएँगे? लग तो नहीं रहा तुम्हारा देखकर, रिपीट कर पाओगे? तो देखते हैं। Private company means a company having a minimum paid up share capital as may be prescribed and which by its article, तीन फीचर आपको देखने को मिलेंगे, आर एल पी, क्या कहते हैं? आर एल पी। तो प्राइवेट कंपनी के बेटा तीन फीचर्स होते हैं, आर एल पी जिसमें आर से क्या बनता है, restricts the right to transfer its share, P से क्या बनता है, prohibits any invitation to the public to subscribe to its shares securities, and L से क्या बनता है, limits the number of its members to 200। पर अगर जॉइंट मेंबर है उन्हें कैसे काउंट किया जाएगा, सिंगल। और अगर किसी प्रेजेंट एम्प्लॉय को शेयर दे रहे हो, क्या वो 200 में काउंट होगा? नहीं। और अगर किसी पास्ट एम्प्लॉय को शेयर दिया था जिस समय वो एम्प्लॉय था और शेयर मिलने के बाद उसने जॉब छोड़ दी पर शेयर अपने पास रखा, तब भी वो 200 के लिमिट में काउंट नहीं होगा। इज दिस क्लियर एवरीवन? चलो बेटा, तो यहाँ पर बुक में बाजू में लिख भी लेना आर एल पी। ये तीन फीचर आपको प्राइवेट कंपनी के आर्टिकल में देखने को मिलेंगे। सर इसका लॉजिक क्या है, एम्प्लॉय को मेंबर में ना रखना, बताया तो Dhruv, law maker is motivating the company कि आप भी अपने एम्प्लॉइज को शेयर्स दो। कंपनी जनरली ऐसा नहीं करती है। तो पूरे law में जगह जगह पर आप पढ़ोगे कि जब भी एम्प्लॉय को शेयर देने की बात आती है, law मेकर अपनी तरफ से लीनियंट हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल बेटा, क्या कोई भी कंपनी डिस्काउंट पर शेयर इशू कर सकती है? आज के दिन में अलाउड नहीं है, पर वो अपने एम्प्लॉय को स्वेट इक्विटी डिस्काउंट पर दे सकती है। तो जगह जगह आप सीखोगे कि एम्प्लॉइज के लिए law मेकर हमेशा लीनियंट है, वो चाहते हैं एम्प्लॉइज का पार्टिसिपेशन बढ़े, तो इसलिए law मेकर अपनी तरफ से बेनिफिट दे देते हैं। हाँ जी, बनी कुछ बात? चलो बेटा, तो दिस इज ऑल आपका प्राइवेट कंपनी। प्राइवेट कंपनी की चर्चा तो यहाँ पर समाप्त हुई, और जैसे बेटा यहाँ पर चर्चा समाप्त हुई, नीचे आ रहा है एक सवाल।
ये सवाल आपका लेटेस्ट जो स्टडी मैट आपका आया है नए सिलेबस का, उसमें भी गिवन है और मई 22 के पेपर में भी आया था। शायद आप सिमिलर क्वेश्चन फाउंडेशन में भी पढ़कर आए हुए हो। तो मैं चाहूंगा बेटा आप इस क्वेश्चन को रीड करें, नीचे इसका आंसर दिया गया है उसको रीड मत करना, वो आंसर गलत है तो कहीं कंफ्यूज ना हो जाओ। आप इसका क्वेश्चन रीड करें और 5 नंबर के हिसाब से आप इसका आंसर लिखना चालू करें। हाथ पर लिख लो फिर अपने, नोटबुक नहीं लाए। फॉर 5 मार्क्स आपकी जैसी भी समझ है बेटा कि इसका आंसर आपको कैसे लिखना चाहिए, आप इस क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे। आंसर लिखते वक्त आप बाजू वाले का भी आंसर देख सकते हो, आप बुक ओपन करके भी आंसर लिख सकते हो, पर उससे कभी भी आपकी राइटिंग प्रैक्टिस डेवलप नहीं होगी। तो you have to be honest with yourself. बेटा अब आप प्रोफेशनल लेवल पर आ चुके हो, आपका हाथ पकड़कर कोई आंसर नहीं लिखवाएगा, तो इसलिए अपनी प्रिपरेशन के लिए आप इसका आंसर खुद से तरीके से लिखेंगे। फुल स्क्रीन कर देना यार, and if possible screen capture भी कर लेना। जैसी भी आपकी समझ है, जो भी आपने आज तक सीखा है कि आंसर्स कैसे प्रेजेंट करने हैं, you present it. Screen capture कर लेना अगर हो जाए। शोर नहीं होना चाहिए बस। एंड मेरी राय रहेगी बेटा, बिना कहीं से देखे, बिना किसी से कंसल्ट किए खुद से आंसर लिखो, क्योंकि आप अपनी राइटिंग प्रैक्टिस के लिए कर रहे हो। तीन बजकर पचपन मिनट अभी हुए हैं। आइडियली इसका आंसर दस एक मिनट में कंफर्टेबली पूरा होना चाहिए। श्योर नहीं भाई। जितने भी अभी लाइव स्टूडेंट्स हैं, लाइव एट होम, एंड जितने भी गूगल ड्राइव पेन ड्राइव स्टूडेंट्स हैं, मेरी आपसे ये एक्सपेक्टेशन रहेगी कि बेटा आप घर पे भी इसका आंसर पैरेलली लिखेंगे। आप चाहो तो बड़ा ईजी है आपके लिए क्लास को स्किप करके आगे बढ़ जाना, बट आपकी राइटिंग प्रैक्टिस फिर कभी भी डेवलप नहीं होगी, तो प्लीज़ ये टाइम आपको अलॉट किया जा रहा है, तो आप आंसर जरूर लिखना।
शोर नहीं भाई।
बेटा पाँच मिनट पूरे हो गए हैं, पाँच मिनट हो रहा है। पाँच नंबर का। शोर नहीं भाई, बाकी बच्चे लिख रहे हैं। जैसा आपकी समझ है वैसा लिखो भाई।
दो मिनट और बचे बेटा आपके पास। कोई दस मिनट बेटा इसका मैक्सिमम टाइम रहेगा पेपर में, इससे ज़्यादा समय आप पाँच नंबर के सवाल को नहीं दे सकते। हाँ टेन मिनट्स हायर साइड पे, बहुत ज़्यादा है। श्योर नहीं भाई प्लीज़। बेटा आदित्य थोड़ा सा ना पेशेंस रखना सीखो। पिछली से पिछली क्लास तक आप कह रहे थे सर law कैसे पढ़ेंगे, उसी क्लास में सर लिखेंगे कैसे, अब मैं आंसर की राइटिंग प्रैक्टिस करा रहा हूँ तो सर सिलेबस कब तक हो जाएगा। तो जीवन में ना संतुष्टि बहुत ज़रूरी है बेटा। तो मैंने बार बार कहा मेरी जिम्मेवारी है, जैसे मैं करा रहा हूँ करते जाओ, don't worry you will be prepared. आपको आज अगस्त दिख रहा है, मेरे को आज ही से नवंबर दिखता है। मेरे को पता है आपके लिए एक एक दिन बड़ा क्रूशल होता है, तो मैं वो लास्ट डे को ध्यान में रखकर पूरा बैच चलाता हूँ। चिंता मत करो, आपका सिलेबस टाइमली ओवर होगा। हाँ जी, आई होप सबका आंसर कंप्लीट हो गया। Time up, ten minutes complete. किसी का आंसर कंप्लीट नहीं हो पाया पहले वो बता दे। चलिए बेटा, अगर किसी का भी आंसर अभी भी कंप्लीट नहीं है तो थोड़ा सा आपको अपनी राइटिंग स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। तो अगर आंसर कंप्लीट नहीं, नो इश्यूज, आपको अपनी राइटिंग स्पीड पर काम करना पड़ेगा। स्पीड पर काम करने के लिए आपको थोड़े से ज्यादा आंसर अपनी तरफ से लिखने पड़ेंगे। तो आपकी राइटिंग स्पीड बेटा पेपर में बड़ी डिसेंट होनी चाहिए। पेपर में आपको टाइम मैनेजमेंट प्रॉपरली आना चाहिए। आंसर लिखने की अप्रोच एक तरफ है, पर आंसर को टाइम बाउंड मैनर में लिखना बड़ा जरूरी है। अगर आप टाइम बाउंड मैनर में ना लिखो, एक ही आंसर लिखने में आपने पंद्रह बीस मिनट लगा दिए और एंड में आपका बीस पच्चीस नंबर का पेपर छूट गया, that is not worth it. तो प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट के साथ आपको कोई भी आंसर अटेम्प्ट करना चाहिए। Now coming down to this very question and law में जनरली आंसर लिखने की अप्रोच क्या होती है, थोड़ा पहली चीज तो अपने मन से एक फियर या एक क्वेश्चन निकाल दो कि law के आंसर लिखे कैसे जाते हैं। बेटा law के आंसर लिखना कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है। आप बचपन से स्कूल लेवल से ही एग्जाम देते हुए आए हो, वहां पर आपने कई थियरी पेपर्स के आंसर लिखे हैं, इलेवन ट्वेल्थ में भी आप बिजनेस स्टडीज वगैरह के आंसर लिखा करते थे, तो उसी पैटर्न पर law के आंसर कहीं ना कहीं चलते हैं। बस उसमें एक थोड़ा सा लीगल एंगल ऐड हो जाता है कि वहां पर आपको law की बातें अपनी तरफ से थोड़ी सी एक्स्ट्रा बतानी पड़ती है। तो law के आंसर लिखना कोई बहुत रॉकेट साइंस है, कोई अलग चीज नहीं है। कई बार बच्चा उसका बहुत बड़ा फियर फैक्टर बना है तो पता नहीं law के आंसर कैसे लिखे जाते हैं। बड़ा लिखने का तरीका बड़ा प्लेन एंड सिंपल है, उसी अप्रोच को हम अपनाएंगे भी। पहले एक बार क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, सवाल एग्जैक्टली कहना क्या चाह रहा है। तो क्वेश्चन कह रहे हैं जी, Flora Fauna Limited was registered as a public company. There were 230 members in the company as noted below. Director and their relative, employees, ex-employees, उनको शेयर मिले थे जब वो एम्प्लॉय थे। पांच कपल्स जॉइंटली शेयर होल्ड कर रहे हैं, इस कैलकुलेशन में 10 की तरह काउंट हुए, एंड अदर्स में 145 मेंबर आ रहे हैं। And the board of director propose to convert it into a private company. Also advise whether reduction in the number of member is necessary. तो बेटा वो इस कंपनी को प्राइवेट में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं, आपको बताना है क्या उन्हें अपने मेंबर रिड्यूस करना यहां पर जरूरी है या नहीं। बेटा जब भी वो तो कैलकुलेशन पर आएंगे, बेटा जब भी हम law के आंसर लिखने जाते हैं, बेटा जब भी आप law के आंसर लिखोगे सबसे पहले आपको क्या बताना चाहिए? क्या आपको ये बताना चाहिए कंपनी में 230 मेंबर हैं उनकी पूरी लिस्ट, या आपको कभी भी फैक्ट्स ऑफ द केस, या आपको शुरू में क्या लिख देना चाहिए नो, नॉट नॉट रिक्वायर्ड, क्या इतने से काम चलेगा? नहीं। Law के आंसर हमेशा लिखते समय सबसे पहली बात हमेशा आप क्या बताओगे, law इटसेल्फ। दैट इज शुरू में हमेशा आपको लीगल प्रोविजन लिखना रहेगा कि आप जो आगे आंसर लिखने जा रहे हो उसका बेसिस क्या है, आप किस बेसिस पर वो बात कहने जा रहे हो। हो सकता है किसी बच्चे ने तुक्का मारकर लिख दिया नो, किसी ने तुक्का मारकर लिख दिया यस, और वो तुक्का लग गया, पर उसका बेसिस क्या था, आपने जो बात कही, जो बात लिखी, वो किस बलबूते पर कही, आपको वो बेसिस सबसे पहले बताना है। तो आप law का अगर पेपर लिख रहे हो आपको वो लीगल बैकिंग सबसे पहले देनी पड़ेगी कि जो बात आप कहने जा रहे हो उसकी लीगल बैकिंग क्या है। तो यहां पर बेटा जो लीगल बैकिंग बनेगी ये किस चीज पर बेस्ड है, क्वेश्चन जो है ये प्राइवेट कंपनी में वो जो 200 की लिमिट है उस वाले पॉइंट पर बेस्ड सवाल है, तो आपको वो वाला प्रोविजन यहां पर पहले लिखना पड़ेगा। तो पहले आपको बेटा बताना पड़ेगा law. जब भी बेटा आप law बताने के लिए जाओगे तो लेट सपोज जब भी हम law बताने की बात करते हैं, क्या आपको अपने आंसर को स्टार्ट करते वक्त सबसे पहली बात कोई भी आंसर लिखना स्टार्ट करोगे, फॉर एग्जांपल अगर ये क्वेश्चन आपके पेपर में क्वेश्चन सेकंड का पहला पार्ट होता तो बेटा कोई भी आंसर लिखने शुरू करने से पहले एक चीज का ध्यान रखना, हर नया आंसर आपको नए पेज से स्टार्ट करना है। ठीक, कभी भी आप पिछले पेज का इस्तेमाल या कंटिन्यूएशन में आंसर नहीं लिखोगे। अगर आपका पिछला आंसर डेढ़ पेज में खत्म हुआ था, नया आंसर हमेशा नए पेज से ही स्टार्ट होगा। आप वहां पर ही कंटिन्यूएशन में आंसर नहीं लिखेंगे बिकॉज उससे एग्जामिनर को पेपर चेक करने में भी दिक्कत आती है और उसमें बहुत हाई चांसेस होते हैं कि शायद कोई आंसर चेक होना ही रह जाए। तो हमेशा नया आंसर आपको नए पेज से स्टार्ट करना है। जब भी आप आंसर लिखना स्टार्ट करोगे, centre of the answer sheet में आपको लिखना है कि आप कौन से सवाल का जवाब दे रहे हो। फॉर एग्जांपल आप क्वेश्चन सेकंड ए का आंसर लिख रहे हो तो सेंटर ऑफ द शीट में आप ये चीज लिखोगे, फिर आप अपना आंसर लिखना स्टार्ट करते हो। जब आप आंसर लिखना स्टार्ट कर रहे हो सबसे पहले यहां पर आपको लिखना है लीगल प्रोविजन। सर क्या लीगल प्रोविजन लिखने से पहले मुझे ऊपर लीगल प्रोविजन हेडिंग डालना, law हेडिंग डालना क्या ये मैंडेटरी होता है? नहीं। कुछ बच्चे ये काम करते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर ऐसा कोई थंब रूल नहीं है, इंस्टीट्यूट ने ये नहीं कह रखा कि आप पहले लीगल प्रोविजन की हेडिंग लिखो फिर law लिखो, नहीं। आप सिंपली अपनी बात लिखना भी स्टार्ट कर सकते हो। ये हेडिंग आपको देना कोई मैंडेटरी नहीं है, देना चाहो that is up to you, आप लीगल प्रोविजन की हेडिंग दे सकते हैं, पर यहां से आप आंसर लिखना स्टार्ट करेंगे जहां पर आप पहले लीगल प्रोविजन बताएंगे। लीगल प्रोविजन बताने के बाद बेटा फिर आप अगले पैराग्राफ में क्या बताते हो, फैक्ट्स ऑफ द केस, कि जी करंट क्वेश्चन क्या कह रहा है और उसके बेसिस पर आपका फाइनल कंक्लूजन क्या होगा, ये बात आपकी लास्ट पैराग्राफ में आती है। और बेटा यही आपका प्रैक्टिकली फ्लो भी चलता है। जब भी कोई आपसे कोई सवाल पूछने आएगा तो पहले आप बताओगे जी कानून ये बोलता है, तो आप जो सवाल करंट केस में पूछ रहे हो कानून के बेसिस पर इस करंट फैक्ट्स का आंसर ये होगा। तो हमेशा हम क्लाइंट को भी ऐसे एडवाइजरी करते हैं, पेपर में भी ऐसे लिखना है, तो आप पहले law लिखोगे, फिर फैक्ट्स ऑफ द केस, फिर कंक्लूजन। अब कई बार होगा क्या बेटा, लीगल प्रोविजन कई बार इतना लेंदी हो जाता है कि उसको लिखते समय आपके लेट से सात आठ मिनट चले गए और आपको लग रहा है जी मेरे पास सिर्फ दो ही तीन मिनट बचे हैं, तो वहां पर आप स्मार्टली क्या कर सकते हो, मे बी फैक्ट्स और कंक्लूजन को मर्ज करके लिख दो। तो वहां पर आप इतनी स्मार्टनेस ऑन द स्पॉट दिखाओगे कि अगर law लिखने में आपका ज्यादा समय चला गया, चलो यार मैं फैक्ट्स कंक्लूजन को मिक्स कर देता हूं, फैक्ट्स भी साथ साथ लिखता गया, कंक्लूजन भी साथ साथ लिख दिया, तो वो मिक्स एंड मर्ज आप अपने हिसाब से करोगे। इतना प्रेजेंस ऑफ माइंड तो आपको पेपर में रखना पड़ेगा। पर ये तीन चीजें जनरली एग्जामिनर आपके पेपर में चेक करेगा कि आपने लीगल प्रोविजन लिखे हो, facts of the case, conclusion, ये आपके आंसर में आना चाहिए। इनकी हेडिंग्स अलग से डालना आपके लिए नेसेसरी नहीं है। अगला सवाल जो बहुत आता है कि सर पांच नंबर के लिए कितने लेंथ का आंसर लिखना है, आधा पेज लिखना है, एक पेज लिखना है, दो सौ शब्द लिखूं, पांच सौ शब्द लिखूं, आपके सब बेटा पांच नंबर के लिए आइडियल लेंथ क्या है या आइडियल नंबर ऑफ वर्ड्स क्या है। ध्यान रखना बेटा, आप किसी एसे राइटिंग कंपटीशन में नहीं बैठे हो, कोई स्टोरी लिखने नहीं गए हो कि हाँ जी इसके ऊपर स्टोरी लिखने कितने वर्ड्स के लिखो। आप एक पेपर देने गए हो प्रोफेशनल एग्जाम जहां पर आपको एक लीगल आंसर देना है, तो वहां पर आपको law बताना है, फैक्ट्स बताने, कंक्लूजन। अब अगर आपने सारी बातें तरीके से बताई हो, आपका आंसर लेट से हाफ पेज में क्यों ना खत्म हो जाए, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। और अगर यही सारी बातें बताने में आपके दो पेज लगने हैं तो दो पेज आपको लगाने पड़ेंगे। आपके आंसर में ये तीनों बातें होनी चाहिए। ध्यान रखना, आप किसी एसे राइटिंग कंपटीशन में नहीं हो कि आधा पेज लिख दिया, एक पेज लिख दिया, नंबर मिलेगा, नहीं। वो क्वालिटी ऑफ द कंटेंट पर जाएगा। अगर आपका कंटेंट ठीक है, आपने law बता रखा है, फैक्ट्स बता रखा है, कंक्लूजन, आपको नंबर मिलेंगे। और बेटा जो एग्जामिनर आपका आंसर चेक करता है, एग्जामिनर को उसके लिए मिलती है आंसर की, और जो उसके पास आंसर की आती है ना वो पब्लिकली अवेलेबल नहीं होती, उसमें होती है स्टेप वाइज मार्किंग। वहां पर इंस्टीट्यूट बताता है अगर क्वेश्चन सेकंड ए में, बीच में शोर नहीं, कितनी बार मैं टोकूंगा बेटा, क्या समझ रहे हो आप, फिर आप खुद बातों में लगे हो। तो वो कहेगा जी क्वेश्चन सेकंड ए में अगर बच्चे ने स्टेप वन लिखा है तो एक नंबर दे देना, स्टेप टू लिखा है तो एक नंबर, स्टेप तीन का दो नंबर, तो इस टाइप से स्टेप मार्किंग होती है। तो वो ये सारी चीजें आपके आंसर में जगह जगह ढूंढ रहा होता है। अगर एक्यूरेट है ऑन द स्पॉट आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे बेटा, पूरे बेटा पूरे नंबर भी law में आ जाते हैं, प्रोवाइडेड ये सारी बातें आप अपने आंसर में लिखेंगे। ध्यान रखना, नया आंसर हमेशा नए पेज से स्टार्ट होगा। और अगली बात, इस टाइप से आपका आंसर फ्लो करना चाहिए। और एक छोटी सी चीज और बेटा, जब आपको आंसर शीट मिलेगी, आंसर शीट में आपको ऑलरेडी मिलती है मार्जिन, तो ये मार्जिन में आपने क्वेश्चन टू ए तो डाल दिया, अब क्या आप अपने पॉइंट्स वगैरह बनाने के लिए इन मार्जिन का यूज कर सकते हो?
पता नहीं कई बार मेरे से बच्चे आकर कहते हैं सर इन मार्जिन का इस्तेमाल हम नहीं कर सकते, ठीक, ये मार्जिन हमें अलाउड नहीं है, तो हम अपनी मार्जिन ना अलग से खींचते हैं। तो हम यहाँ पर अपनी मार्जिन अलग ड्रॉ करेंगे, गलती से भी ये काम आप नहीं करेंगे। उसने मार्जिन दिया तो इस्तेमाल करो, क्यों दे रखी है मार्जिन, इसलिए तो दे रखी है। तो यहाँ पर आप कभी भी अपनी मार्जिन अलग से ड्रॉ नहीं करेंगे। और ज्यादा महानुभाव वो आते हैं जो law के पेपर में कहते हैं मैं हर पेज पर रफ वर्क की मार्जिन अलग खींचूंगा, कि कोई कैलकुलेशन पढ़नी करनी पड़ गई यहीं पे बाजू में करूंगा। पहली बात तो बेटा अब आप प्रोफेशनल एग्जाम लिखते हो, वहां पर आपकी जो भी कैलकुलेशन है वो आंसर में वर्किंग नोट की तरह आप दिखाते हो, तो रफ वर्क नाम का तो कुछ होता ही नहीं है। और law के पेपर में स्पेसिफिकली जब आप ये काम करोगे फिर एग्जामिनर को दिख रहा है कि आप जबरदस्ती स्पेस किल कर रहे हो। ये आर्टिफिशियल तरीके होते हैं अपने आंसर की लेंथ बढ़ाने के, उसको ये चीज समझ में आती है। तो इसलिए ये सब प्रैक्टिसेस आप फॉलो नहीं करोगे, तरीके से आप आंसर लिखोगे, कोई ये मार्जिन आपको नहीं खींचनी है ऐसे, एंड सिंपली आप अपना आंसर इन्हीं मार्जिन का इस्तेमाल करते हुए लिखिए। अब चाहे वो आधे पेज में खत्म हो, चाहे एक में, चाहे डेढ़ में, फिर आप अगले आंसर पर जंप करिए, अगला आंसर आपका नए पेज से स्टार्ट होगा। तो ये कुछ बेसिक्स जो आपको ध्यान में रखने हैं। इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें बेटा, करण कह रहे सर हैंड राइटिंग मॉडरेट चलेगी नहीं चलेगी, सुधारो, ठीक। तो ऑब्वियसली इतनी तो होनी चाहिए ना कि रीडेबल हो। अब कई बार बच्चा बिल्कुल ऐसी राइटिंग लिख देते समझ में नहीं आ रहा, तो एग्जामिनर कैसे नंबर देगा। तो इसलिए बेटा राइटिंग इतनी तो होनी चाहिए कि वो रीजन या रीडेबल हो, तो बिल्कुल ऐसी राइटिंग तो आपको लिखनी पड़ेगी, ये तो हमेशा बेसिक्स हैं। उसी क्वेश्चन में लेट्स से क्वेश्चन सेकंड की वन टू पार्ट है वो आप कर सकते हो, question second A, question second B उतना आप कर सकते हो, उतना चलेगा। इस क्वेश्चन की अगर बात करें बेटा, जैसा मैंने कहा पहले आपको लीगल प्रोविजन लिखने हैं। मैंने भी अपनी तरफ से एक आंसर लिखने की कोशिश करी है, आपका आंसर मेरे से थोड़ा वेरी कर सकता है। जिन शब्दों का मैंने प्रयोग करा है हो सकता है आपके शब्दों का प्रयोग अलग होगा, पर अगर आपके बात का इंटेंट सेम निकल कर करा है आपको नंबर मिल जाएंगे। तो मैं अपने तरफ से जो मैंने आंसर लिखा है वो आपको दिखा देता हूँ। थोड़ा सबसे पहले मैंने लीगल प्रोविजन मेंशन किया, और जब भी आप कोई आंसर लिखना स्टार्ट करो, एक जनरल तरीका जो आंसर स्टार्ट करने का हो सकता है वो सकता है as per this section of the Companies Act, जिसमें अगर आपको सेक्शन नंबर मेंशन याद है आप सेक्शन नंबर लिखिए, उसको अलग से हाईलाइट भी करके आइए कि देखिए एग्जामिनर मेरे को ये सेक्शन नंबर ध्यान था, इसका आंसर मैंने लिखा है, तो this is that section number. थोड़ा वो सेक्शन नंबर आप यहां पर मेंशन करिए। सर अगर सेक्शन नंबर याद ना हो तो क्या करें, as per the relevant provision of the Companies Act, या और ज्यादा सेफ जाना चाह रहे हो as per the relevant provision of the Companies Act read with rules and regulation if any. ये जो भी कंपनीज एक्ट बोलता है कोई रूल भी होता है वो देख लेना एग्जामिनर, मैं अपना आंसर लिखने जा रहा हूं, बड़ा सेक्शन नंबर याद है बहुत अच्छे, वरना फिर आपको यही करना पड़ेगा। अब बच्चा मेरे से सवाल कहेगा सर अगर सेक्शन नंबर याद ना हो तो क्या करूं, तो क्या करोगे, यही लिखना पड़ेगा एज पर रेलेवेंट प्रोविजन, और क्या करोगे, अब याद नहीं है, जबरदस्ती तो याद आएगा नहीं, तो इसलिए फिर तो आपके पास कोई चॉइस ही नहीं है। पर अगर याद है बिल्कुल उसको तरीके से बताइए। सर अगर तुक्का लगाना चाहूं, मेरे को थोड़ा थोड़ा याद है, क्या तुक्का लगाया हूं? नहीं बेटा, गलत सेक्शन नंबर कभी भी मत लिखना। If you are not confident ignore writing a section number, क्योंकि अगर आप गलत सेक्शन नंबर लिखते हो वहां पर आप दो सेक्शन गलत करते हो। ठीक है, तो ध्यान रखना कभी भी गलत सेक्शन नंबर मेंशन मत करना, बैंग ऑन याद है चलेगा। फॉर एग्जाम्पल यहां पर शायद आपको क्लॉज ना याद हो, पर बेटा सेक्शन टू तो सबको याद होगा कि प्राइवेट कंपनी की डेफिनेशन सेक्शन टू में होती है, तो कम से कम जितना याद है वही लिख दो कि as per section two of the Companies Act. तो अगर क्लॉज नहीं भी याद इतना लिखो। तो as per this section of the Companies Act. अब इस आंसर में बेटा मेरे पास दो चॉइस थी, प्राइवेट कंपनी का जो ये क्वेश्चन है ये सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट कंपनी के सेकंड पॉइंट पर बेस्ड है, वो लिमिट्स ऑफ 200, एम्प्लॉयमेंट, जॉइंट मेंबर। तो आप चाहो तो अगर आपने अपने आंसर में सिर्फ वो सेकंड पॉइंट हाईलाइट करके लिखा है तो भी आपका आंसर करेक्ट है। मेरे को लग रहा था 10 मिनट मेरे पास है, मैं पूरा लिख पाऊंगा, तो मैंने प्राइवेट कंपनी की पूरी डेफिनेशन लिखी। तो अगर आपने पूरी डेफिनेशन नहीं भी लिखी है, आपने सिर्फ ये सेकंड वाला पॉइंट हाईलाइट करके लिखा है तो भी चलेगा, कोई इशू नहीं है। मैंने अपनी तरफ से पूरा लिख दिया था, मेरे पास थोड़ा सा समय था तो मैंने सोचा चलो आंसर लिख देता हूं। तो private company means a company having a minimum capital as may prescribe and which by its article. अब बेटा ये रटा रटाया था, सारा भी रटाई था, पॉइंट नंबर 1 बना दिया। अब गलती से भी बेटा यहां पर क्योंकि लॉ मेकर ने भी पॉइंट्स बना रखे हैं 1 2 3, और लॉ मेकर ने पॉइंट ना भी बनाए होते, अगर आप अपना आंसर पॉइंट्स में प्रेजेंट करोगे वो रीड करना आसान है। तो हमेशा आपको अपना आंसर कोशिश करके पॉइंट्स एंड पैराग्राफ में डिवाइड करना है। Wherever possible make pointers. Points बनाने के लिए आप न्यूमेरिक्स लिख लो, एरो, बुलेट्स, जो आप चाहो, पर जब आप अपने आंसर को पॉइंट्स एंड पैराग्राफ्स में डिवाइड करके लिखोगे, एडिक्वेट स्पेसिंग दोगे, तो उसको चेक करना आसान है। बेटा आपको एग्जामिनर की जिंदगी आसान बनानी है, कठिन नहीं। बच्चे जनरली दो अप्रोच पर चलते हैं, कहते हैं जी एग्जामिनर को कुछ नहीं आता, मैं तरीके से सारी बातें सुंदर सुंदर बताऊंगा, नंबर मिलेंगे। एक दूसरा बच्चा आता है, वो कह रहा है यार जो आंसर लिखना है ना वो मेरे को उतना अच्छे से आता नहीं है, इतना कंटेंट लिख दूंगा, इतना कंटेंट लिख दूंगा कि वो ढूंढ ही नहीं पाएगा और परेशान होकर नंबर दे देगा। बट अगर ये सेकंड अप्रोच है तो चिंता मत करो, वो परेशान तो होगा पर नंबर नहीं देगा। ठीक, तो अब आप प्रोफेशनल लेवल में आप सोचोगे वो परेशान होकर कॉलेज का एग्जाम और नंबर दे देगा, नहीं, वो काट मार के आगे बढ़ जाएगा। एंड में कहोगे जी कहीं मैंने आंसर बीच में सर सही लिखा तो था, नंबर क्यों नहीं मिले? बट इतना सारा कंटेंट में बीच में जाकर कहीं आंसर छोटा सा लिख दोगे तो कैसे मार्क बनेगी? ध्यान रखना, प्रोफेशनल एग्जाम को प्रोफेशनल की तरह बैठकर आपको लिखना है। कमिंग डाउन, पहला पॉइंट मैंने बना दिया रिस्ट्रिक्शन का, दूसरा पॉइंट मैंने बना दिया except in OPC limits the number of its members to 200। यहां पर मैंने मेंबर और 200 को अंडरलाइन कर दिया क्योंकि मेरा मेन आंसर इस पॉइंट पर बेस्ड है। फिर बेटा यहां पर आप सिंपली भी लिख सकते हो that in case of joint member they will be counted as single. मैंने सिंपली ना लिखकर शुरू में दो वर्ड ऐड कर दिया, प्रोवाइडेड दैट। तो बस देखने में लग रहा है मैंने लीगल लैंग्वेज लिखी है, जबकि ये लाइन मैंने अपने शब्दों में लिखी है कि joint members will be counted as one. Likewise provided further that, यहां पर दो पॉइंट और बनाने थे, मैंने बुलेट्स बना दी। Persons who are in employment या who were formerly in employment got the shares while in that employment and continued with the member are also not counted. आप चाहो तो ऐसे लिख दो provided that following are not counted, फिर दो पॉइंट बना दिए, चलेगा। इतना ऊपर नीचे आप कर सकते हो, इतने शब्दों का इस्तेमाल चलेगा, पर ये दो बातें तो आपको लिखनी पड़ेंगी कि जो एम्प्लॉयमेंट में है या जो पहले एम्प्लॉयमेंट में थे उस समय उन्हें शेयर मिला, वो 200 में काउंट नहीं होंगे। तीसरा ये प्रोहिबिट्स वाली बात, तो अगर आपने अपने आंसर में पॉइंट वन या पॉइंट थ्री नहीं भी लिखा है चलेगा, आप सिर्फ ये सेकंड पॉइंट लिखते हो, that will also suffice, that will be more than enough. तो यहां तक बेटा आपने law बताया। अब हम पेपर में law पहले बताना क्यों बोलते हैं? बड़ा law पहले बताने का कारण क्या होता है, कई बार एग्जामिनर इतनी हरी में होता है कि वो आपके आंसर में पहले law पढ़ेगा। अगर आपने law सही लिखा है तो क्या बहुत हाई चांसेस है कि आपने फैक्ट्स और कंक्लूजन ठीक लिखा होगा? यस। तो वो law पढ़ के हो सकता है उसी में नंबर देकर आगे बढ़ जाए, वो कहेगा जी बच्चे ने law सही लिखा है तो आगे वाला पार्ट भी ठीक होगा। तो हमेशा आपको law पहले बताना है। ये मैं बार बार हर बैच में चिल्ला चिल्ला के कहता हूं, पहले law बताना है, पहले law बताना है, फिर भी फाइनल एग्जाम में पता नहीं बच्चे फैक्ट्स पहले लिखाते हैं, कंक्लूजन पहले लिखाते हैं, मुझे नहीं पता क्यों।
तो ध्यान रखना चाहिए, law हमेशा पहले बताना है। क्यों बताना है, नहीं बताएंगे तो क्या होगा, तो बेटा ना बताकर देख लेना, पता चलेगा क्या होगा, मुझे नहीं पता। तो law पहले लिखना है तो लिखना है, लीगल प्रोविजन पहले आएगा, ध्यान रखना। तो लीगल प्रोविजन बताने के बाद बेटा फिर आपकी बारी आती है facts of the case and conclusion की। अब यहां पर एक दिक्कत थी, अगर मैं फैक्ट्स की टेबल सारी पहले बनाता फिर कंक्लूजन में अलग टेबल बनाता तो मेरा आंसर बहुत लेंदी भी होता और सेम चीज डुप्लीकेट हो जाती। तो इस आंसर में मैंने फैक्ट्स और कंक्लूजन को कहीं ना कहीं थोड़ा सा मिक्स कर दिया, जिससे सारे फैक्ट्स भी आ गए और कंक्लूजन भी इसी के अंदर मिक्स हो रहा है कि in current case Flora Fauna Limited wants to be converted into a private company, so its members should be up to 200, existing members are as follows. तो मैंने कहा जी इसके एग्जिस्टिंग मेंबर अगर हम काउंट करेंगे इस हिसाब से है। अब पेपर में समय है तो यहाँ पे भी लाइन वाइन खींच के आप प्रॉपर बॉक्स टेबल बना सकते हो, समय नहीं है तो प्रॉपरली स्पेसिंग के साथ एबीसीडी लिखकर सारे पॉइंट्स लिखना, उसको समझ में आ जाएगा, नंबर दे देगा। तो if you have time make proper margins, if you don't have time simply clearly इसको मेंशन करें। मैंने कहा डायरेक्टर एंड रिलेटिव काउंट होंगे, employees not counted 0, ex employees not counted 0, 5 couples jointly holding 5, others 145, तो टोटल मेंबर यहां पर उसके हो गए 200। अब कई बच्चे बेटा यहीं पर अपना आंसर खत्म करके आ जाते हैं, वो नहीं चलेगा क्योंकि आपने फाइनल कंक्लूडिंग लाइन नहीं दी। एंड में आपको लिखना पड़ेगा क्योंकि इस कंपनी में 200 ही मेंबर है तो ये बिल्कुल कन्वर्ट हो सकती है विदाउट रिड्यूसिंग द मेंबर। ये लास्ट लाइन भी आपको लिखनी पड़ेगी। अगर आप ये सोचोगे बस मोटा मोटा law बता दूं, कह दूं कि जी 145 मेंबर या 200 मेंबर है, रिड्यूस नहीं करने नंबर दे देगा, नहीं बेटा, वो फ्री में नंबर लेकर नहीं बैठा, वो आपको सीए की तरह देखना चाह रहा है, तो आपसे एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट जो प्रेजेंटेशन एक्सपेक्टेड है वो एक्सपेक्ट की जाएगी। ये सारी बातें आपके आंसर्स में होनी चाहिए। Is this clear to everyone? तो बेटा ये बेसिक अप्रोच आपके आंसर में होनी चाहिए। कितने बच्चे इस आंसर को देखते हुए अपना आंसर अगर मैच करें खुद को 4 या 5 नंबर दे सकते हैं, 4 या 5 इतना आना चाहिए। कितने का नहीं सर दिक्कत थी, 4 से कम ही आएंगे, कुछ ना कुछ गड़बड़ियां करी है। चलो बेटा धीरे धीरे आप अपनी गलतियों को सुधारेंगे। मैं एक बार आपको इंस्टीट्यूट का आंसर दिखा देता हूं कि इसमें इंस्टीट्यूट आंसर कैसे लिखता है। तो स्टडी मैट का सवाल है, देख लेते हैं आईसीआई का आंसर कैसा है। अरे बस बस क्या हो गया। तो बड़ा ये इंस्टीट्यूट का आंसर है। इंस्टीट्यूट ने अपना आंसर ऐसे स्टार्ट किया, according to section 2 clause 68 of the Companies Act, private company की डेफिनेशन दी, minimum capital as may be prescribed, और यहीं पे कंटिन्यूएशन में लिख दिया which by its article. Institute ने फर्स्ट और थर्ड पॉइंट नहीं लिखा, वो सीधा सेकंड पॉइंट को यहां पर मिक्स करके लिख रहे हैं, except in OPC limits the members to 200, और यहां पर प्रोवाइडेड that की जगह इंस्टीट्यूट ने हाउएवर लिख दिया, however where two और more persons are holding share jointly they shall be counted as one. आगे उन्होंने लिख दिया it is further provided that. तो थोड़ा बहुत चेंज तो इंस्टीट्यूट भी करता है कि जो प्रेजेंट एम्प्लॉयमेंट में है, पास्ट एम्प्लॉयमेंट में थे, they will not be counted. Then एक लाइन का स्पेस देकर उन्होंने कहा इन द इंस्टेंट केस ये कंपनी कन्वर्ट होना चाह रही है प्राइवेट में, तो इसके मैक्सिमम मेंबर होंगे 200। टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स की कैलकुलेशन दिखाई। इंस्टीट्यूट ने अपनी कैलकुलेशन में ऑल टुगेदर एम्प्लॉय और एक्स एम्प्लॉय वाली बात लिखी नहीं। आप लिखो तो बेटर है कि एम्प्लॉय 0, एक्स एम्प्लॉय 0, इंस्टीट्यूट ने कट शॉर्ट करके सीधा 200 मेंबर दिखाया, फाइनल कंक्लूजन आ गया, अकॉर्डिंगली कंपनी कन्वर्ट हो सकती है बिना 200 मेंबर्स या बिना मेंबर्स को रिड्यूस किए। तो बड़ा सेम पैटर्न या सेम अप्रोच आप देख पा रहे हो, इंस्टीट्यूट भी फॉलो कर रहा है, पहले लीगल प्रोविजन आ रहा है, फिर फैक्ट्स एंड कंक्लूजन आपका समअप हुआ। तो this will be our basic approach. आज बेटा थोड़ा थोड़ा राइटिंग प्रैक्टिस हमने स्टार्ट की है, ड्यूरिंग द बैच काफी क्वेश्चंस के आंसर हम लिखेंगे, बाकी आपके काफी सारे टेस्ट भी होंगे, वहां पर आपको ऑनेस्ट रहना है। शुरू में आप बहुत जोश में होते हो कि हाँ हाँ राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे, आंसर लिखेंगे, पर बड़ा धीरे धीरे ना वो जोश ठंडा होता चलता है। आज ही मैं कह देता हूँ, जिस दिन मैं चैप्टर वन का टेस्ट अनाउंस करूंगा, और अगर मैंने ये कह दिया ना टेस्ट क्लास में है, जिस दिन टेस्ट होगा हार्डली तीस परसेंट बच्चे क्लास में होंगे, हार्डली, और लिख कर दे सकता हूँ ये मैं, सत्तर परसेंट से ऊपर बच्चा क्लास में होगा ही नहीं। तो शुरू में तो जोश बहुत रहता है कि मैं राइटिंग प्रैक्टिस करूंगा, बिल्कुल करूंगा, आंसर लिखकर दिखाऊंगा, मेरी जान के पीछे सर आंसर कैसे लिखें बताओ बताओ बताओ। जब मौका आता है तब तुम भाग जाते हो। तो वो गलती कभी भी मत करना बेटा, आंसर लिखना सीखना है तो उसके लिए आंसर लिखना ही पड़ेगा, बिना लिखे राइटिंग प्रैक्टिस नहीं होगी। अभी भी क्लास में ऐसे बहुत सारे बच्चे बैठे हैं जिन्होंने इसका आंसर लिखा ही नहीं है, ठीक, बहुत सारा बच्चा बैठा है क्लास में कि जिन्होंने आंसर लिखा ही नहीं है, उनसे नोटबुक भी नहीं निकली, कह रहे नोटबुक नहीं लाए सर कैसे लिखें, आज तक तो कभी तुम क्लास में नोटबुक नहीं लाते थे, बाजू वालों से पेज मांगकर लिखा नहीं है। तो अगर चाह है तो बेटा आंसर लिख जाओगे, और चाह नहीं है फिर तो आप एक्सक्यूजेस ढूंढते रहोगे, and nobody in this world cares about your excuses. ये चीज ध्यान रखना बेटा, कितना बड़ा एक्सक्यूज आप देते रहो किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता आपके एक्सक्यूज से, चाहे आपके पास कितना जेन्युइन एक्सक्यूज क्यों ना हो, आप फेल हो जाते हो किस वजह से फेल हुए, कोई जेन्युइन एक्सक्यूज था भी या नहीं था, किसी को फर्क नहीं पड़ता बेटा। अपना एक्सक्यूज अपने तक रखना, अपने लिए मेहनत कर रहे हो अपने लिए मेहनत करते चलना। हाँ जी, राइटिंग प्रैक्टिस के रिगार्डिंग या पर्टिकुलर इस क्वेश्चन में किसी का कोई डाउट हो तो पूछ लीजिए। हाँ जी, any doubt specifically in this question या राइटिंग प्रैक्टिस के रिगार्डिंग? बाकी तो हम धीरे धीरे राइटिंग प्रैक्टिस करते हुए चलेंगे। हाँ, मैंने भी कहाँ बनाई है, हाँ इतनी तो बनानी पड़ेगी। ये सारी बात एक सिंगल पैराग्राफ में अगर बेटा आप लिख देते हो, लेट्स सपोज आपने पैराग्राफ में सब लिख दिया, तो उसके लिए चेक करना आसान होगा, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो चीजों को थोड़ा सा नीट एंड क्लीन लिखना पड़ेगा ना, ताकि उसके लिए चेकिंग आसान हो। जैसे मेरी राइटिंग कोई बहुत ज्यादा सुंदर नहीं है, तो मैं अपनी तरफ से क्या कोशिश करता हूँ कि यार मैं एडिक्वेट स्पेसिंग दूं, पॉइंट्स बनाऊं, ताकि चेक करना थोड़ा सा आसान हो पाए, पढ़ना थोड़ा सा ईजी रहे। तो इसलिए अगर आप ये सारी चीजें एक सिंगल पैराग्राफ में लिखाते हो, जैसे आप में से कई बच्चे हो सकते हैं आंसर बिल्कुल सही होगा, पर ये सारा ज्ञान ना एक सिंगल पैराग्राफ में उतार दिया होगा कहानी की तरह, बड़ा वो कभी भी एक अच्छा अप्रोच नहीं होता, बिकॉज उसमें एग्जामिनर के लिए आंसर चेक करना मुश्किल है। आपको यही सोच के आंसर लिखना है कि सामने एक बेवकूफ बैठा है जिसको law की बिल्कुल समझ नहीं है, उसने आज तक ये चीज कभी पढ़ी ही नहीं है, और मुझे उसको ये बात अपने आंसर के थ्रू समझानी है, तो मैं क्या लिखूं, ये सोच के जब आप आंसर लिखोगे तब जाकर आपको पूरे नंबर बेटा ऑटोमेटिकली मिल जाएंगे। चलिए राहुल, डोंट वरी, जितने ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं, जीडीपी स्टूडेंट्स हैं, आप सबके भी टेस्ट होंगे बेटा, समय आने दो, मेरी जिम्मेवारी है, बस आप साथ साथ मेहनत करते हुए चलना, वो मेहनत आपकी होनी चाहिए। तो अगर आप मेहनत करने को तैयार हो, मैं मेहनत करने को तैयार हूँ, चिंता मत करो, जब समय आएगा आपके भी टेस्ट होंगे। मैंने बार बार कहा मेरे लिए सारे बच्चे बराबर है।
सर सेक्शन को मार्जिन में स्पेसिफिकली लिख सकते हैं, समझा नहीं निखिल, आप कह रहे हो लेफ्ट हैंड साइड में ना लिखो तो बेटर है, मेन आंसर में सेक्शन नंबर लिखो। लेफ्ट हैंड साइड में आप पॉइंट्स, एरोज इनका इस्तेमाल कर सकते हो, वो चलेगा। आदित्य कह रहे सर आई सर सेकंड पॉइंट में ओपीसी की जगह प्रोहिबिट वाला पॉइंट लिख सकते हैं। हाँ आदित्य, इतना ऊपर नीचे चलेगा, क्योंकि आदित्य कह रहे सर अगर मैंने सेकंड पॉइंट में पहले प्रोहिबिट लिख दिया फिर मैंने लिमिट वाली बात लिखी, चलेगा, क्योंकि तीनों बातें आपकी निकल कर कह रहे हो और तीनों बातें इंटरकनेक्टेड नहीं है, ठीक, तो वो आप बिल्कुल कर सकते हो, इतना इंटरप्ले चलेगा, ऊपर नीचे आपने करा है, that will work. Saket CA final की आपकी जो भी अमेंडमेंट्स है वो इस मंथ एंड तक आपकी आ जाएगी यूट्यूब पर ही, डोंट वरी। विमल कह रहे अपना आंसर शो कर दो, और कैसे शो करूं भाई, और कैसे कैसे शो करूं बताओ। ध्रुव डोंट वरी, जब समय आएगा आपको सब पता चलेगा, अभी तो आप प्रैक्टिस करते हुए चलो, समय आने पर you will get answer to everything. हाँ जी, कोई डाउट यहाँ पर रह गया हो? और बनी कुछ बात? क्या ब्रेक चाहिए अब? अभी कहाँ से यार, अभी ये तुमने पढ़ा ही नहीं कुछ। चलिए बेटा, आई होप थोड़ा सा आइडिया आपको लग गया होगा। अपनी आंसर शीट में प्रॉपरली प्रेजेंट करना। आपकी आंसर शीट कैसी आती है, लेट मी जस्ट चेक, अगर आंसर शीट कोई पड़ी होगी मैं सैंपल दिखा दूं। हाँ जी, हाँ जी, नहीं उसका नंबर नहीं कटेगा क्योंकि हमारा मेन आंसर में ओपीसी का कॉन्सेप्ट कहीं नहीं था। तो अगर आपने सिर्फ एक्सेप्ट इन ओपीसी नहीं लिखा चलेगा, इतना एग्जामिनर इतना स्ट्रिक्ट नहीं होता। Just give me a minute. तो बेटा जनरली जो आपकी आंसर शीट आएगी, आंसर शीट में एक तो आपको ओएमआर मिलेगी। ओएमआर शीट बेटा जनरली ऐसी दिखती हैं, जब भी आप ओएमआर शीट फिल करो, ओएमआर फिल करने के लिए ध्यान रखना है, एक तो आपको पेंसिल यूज करनी है। आज तक इंस्टीट्यूट ने कहा है ओएमआर के आंसर आप पेंसिल से फिल करोगे। आपका जो भी एग्जाम होगा उससे पहले आपको एक रोल नंबर मिलता है बेटा, उसमें आपकी सारी इंस्ट्रक्शंस लिखी होंगी, उसको पढ़ लेना। वहां पर पेंसिल ही लिखा होगा, पर अगर नहीं लिखा तो उन इंस्ट्रक्शंस आपको पता चलेगा। करंटली द रूल इज आपको पेंसिल से आंसर फिल करना है। जब भी आप कोई आंसर बेटा फिल करते हो, ये एक सवाल आपको पूरा एक नंबर या दो नंबर दिला सकता है, तो आप सर्कल फिल करने में किसी भी लिहाज से लीनियंट नहीं हो सकते। आपको बेटा सर्कल प्रॉपरली पेंसिल से फिल करना है। कई बच्चा कहेगा कर दिया, ए, हो गया, ए, बजे, ये सब नहीं बेटा, एक एक नंबर का सवाल है, ऐसे कैसे आप लीनियंट हो सकते हो? पूरी मेहनत करिए, उसको तरीके से फिल करो, टेक फाइव सिक्स सेकंड्स जो भी आपको लग रहा है कोई दिक्कत नहीं, सर्कल प्रॉपरली फिल होना चाहिए, बिकॉज ओएमआर की चेकिंग जनरली आपकी कंप्यूटर से होती है, कंप्यूटर ऑटोमेटिकली उसे चेक करता है। तो अगर आपका सर्कल थोड़ा सा भी प्रॉपरली फिल नहीं है, हाई चांसेस है कि कंप्यूटर स्कैन में उसे छोड़ देगा। तो इसलिए वो बेवकूफी कभी मत करना। और कई बार आप आंसर गलत कर देते हो, बच्चा कहता है मैं फ्लूइड लगा के आ जाऊंगा, फ्लूइड लगा के बाजू वाला भर दूंगा, बेटा वो भी नहीं। तरीके से सोच समझ के जो करना कर देना, उस तरीके से उस आंसर को फिल करना, कहीं से भी कोई गैप नहीं बचना चाहिए। अपनी तरफ से प्रॉपरली सर्कल को डार्कन करके आप अपना आंसर करेंगे, तब जाकर बेटा आपको इसमें नंबर मिलेंगे। आप किसी भी लिहाज से लीनियंट नहीं होंगे फॉर ओएमआर। ये बेसिक बेसिक बातें हैं, पर ये बेसिक बेसिक बातें बेटा बड़ी जरूरी रहती हैं।
चलो, तो इसलिए ध्यान रखना भी कि ये बहुत जरूरी है आपके लिए। फिर जैसे मैंने बताया, ये आपकी आंसर शीट ऐसी दिखती है। जब भी आप कोई आंसर स्टार्ट करोगे तो हमेशा question second A, question second B centre में लिखना है। लेफ्ट हैंड साइड में आप पॉइंट्स बनाओगे 1 2 3 4 5 एंड सो ऑन, और इन पॉइंटर्स में आपका आंसर आगे फ्लो करेगा। आपके आंसर्स में वही law, facts of the case and conclusion आएगा। अगला आंसर लेट्स सपोज आपका ये वाला आंसर हाफ अ पेज में यहां पर फिनिश हो गया, तो जैसे ही बेटा आंसर फिनिश होगा आप इस पेज का इस्तेमाल नहीं करोगे, आपको अगले पेज से अगला आंसर स्टार्ट करना है, let's say question second C and so on. इस तरीके से आपकी अप्रोच चलनी चाहिए। तो this will be your answer sheet, इसी वे में बेटा आपको प्रेजेंट करते हुए चलना है। This is clear to everyone? चलिए बेटा, बाकी धीरे धीरे जैसे समय आएगा will keep on discussing more questions, writing more questions. यहां पर आप लोग लीजिए एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद फिर आगे वाली बातें कनेक्ट करेंगे। अभी आपके चार बजकर अट्ठाईस मिनट हुए हैं, चार पैंतीस तक बहुत है, चलो चार चालीस, नहीं नहीं फोर्टी फाइव मिनट, फोर्टी इज इनफ। और ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। सृष्टि, फैक्ट्स ऑफ द केसेस में करंट क्वेश्चन में जो जो मेन बातें लिखी हैं वो सब आपको लिखनी चाहिए, if not word by word एक एक चीज नहीं, पर उतना कंटेंट तो आप जरूर लिखो फैक्ट्स का जिस पर आपका आंसर बेस्ड है। ध्रुव कह रहे हैं sir chapter 1 preliminary of companies act, नहीं ध्रुव इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, आप सिंपली सेक्शन 2 क्लॉज 68 ऑफ कंपनीज एक्ट लिख सकते हो। लिखना चाहो अपनी मर्जी है, बट इतना डिटेल में डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है। चलिए लाइव स्टूडेंट्स आप भी लीजिए ब्रेक, अगर आपको कोई डाउट है क्लास के बाद करते हैं डिस्कस।
Hello hello hello. हटो। जल्दी वहाँ से हटो।
हटो। हट तो रे। ऋतुराज।
हाँ जी बच्चों करें स्टार्ट। क्या हो गया? क्या हुआ? समोसा खिला रहे भाई? क्या बात है भाई, सबको समोसा खिलाएगा, समोसा पार्टी दे रहा है। चलिए गाइस फटाफट से सेट लाऊं, मैं खिला दूं? तुम भूल जाते हो तुम्हारे सर बनी है। हाँ तो देखते हैं, मेरे से समोसा निकलवाना इतना आसान नहीं है, कोशिश करो। देखो मेरे लिए अच्छी अच्छी बातें बोलोगे, ऐसे तारीफ करोगे, शायद खुश होकर मैं कभी कर दूं। तो अभी तो इतनी जल्दी है, इतनी आसानी से तो नहीं। वैसे ये वाला बैच थोड़ा सा ज़्यादा स्पेशल बैच इस सेंस में रहता है कि तुम्हारी जनरली पार्टीज आ जाती हैं काफ़ी। इस वाले बैच में पार्टी ज़्यादा क्यों आ जाती है? बर्थडेज बहुत आते हैं बेटा इस बैच में तुम्हारे टीचर्स के। विजेंद्र सर का बर्थडे भी तुम्हारे बैच के दौरान आएगा, कालरा सर का भी आएगा, मेरा भी आएगा।
रोहित सर का जा चुका है, उनका तो नहीं। हाँ जी, डेट पता लगा लोगे तुम लोगों को, <laughs> पार्टी चाहिए तो इतना तो तुम खुद से पता लगा लोगे। हाँ जी पता लगाओ, पार्टी चाहिए तो क्या पता आज हो और मैं चुपचाप निकल जाऊं तो मैं पता भी ना चले और कहो अरे यार पार्टी का मौका मिस हो गया। मेरी Instagram की आईडी पे मेरा बर्थडे पता नहीं शायद तो नहीं है, Facebook पे मेरे को पता नहीं याद भी नहीं है। तुम लोग Facebook यूज करते हो अब? हाँ, कहाँ आजकल की जनरेशन, तुम तो मेरे ख्याल इंस्टा से भी आगे बढ़ चुके हो कि कहीं और ही आजकल क्या चलता है तुम्हारा, स्नैपचैट वगैरह, उससे भी कुछ और हो गया, थ्रेड्स। अच्छा शुरू कर दिया सबने यूज करना। कितने बच्चे हैं ऑलरेडी थ्रेड्स पे? नहीं नहीं कहाँ दस परसेंट भी नहीं है। Twitter पे है। अच्छा Twitter पे कितने बच्चे हैं? Twitter पे भी शायद फिफ्टी परसेंट क्लास में नहीं है। इंस्टा पे कितने हैं? अच्छा ओ भाई भाई, कोई ऐसा है जो इंस्टा या Facebook पे है ही नहीं? अरे भाई बेटा झूठ बोला तो अटेम्प्ट लग जाएगा। कोई ऐसा बच्चा, अब बताओ कौन से ऐसे बच्चे जो Facebook और इंस्टा पे है ही नहीं? चलो यार ये तो डेडिकेशन है, बहुत बड़ी बात है। इस एरा में बच्चा इंस्टा और Facebook यूज नहीं कर रहा। जब पहले थे अब छोड़ दिया, CA INTER में आते ही, क्या बात है, दैट्स सम डेडिकेशन। मैं जनरली करता था ये काम, पर अपने एग्जाम से दो तीन महीना पहले। हमारे टाइम पे इंस्टा इंस्टा तो होता नहीं था, हमारे टाइम पे व्हाट्सएप या Facebook ही ज्यादा चलते थे, तो जनरली दो तीन महीने पहले तो हम डिलीट कर देते थे। पर ये डेडिकेशन बहुत बढ़िया। अच्छा गोपाल कह रहे सर हम भी। आदित्य कह रहे do you laughing when five marks question is written in half page. चलो हाँ जी हाँ जी, क्या कह रहे हो भाई आप, क्या हो, बनिए हो? मैं कह रहे बनिए का दिल बहुत बड़ा होता है, और बनिया ये बात कह रहा है, क्या बात है भाई, सबको समोसा खिलाएगा, क्या बात है, बहुत जबरदस्त। थोड़े से दो तीन बार और कह दोगे ना पक्का खिला देगा। चलो जी let's come back to the our topic. अब तो ब्रेक पर जाने से पहले बेटा हम टाइप्स ऑफ द कंपनी पढ़ रहे थे। बेसिस रजिस्ट्रेशन हमने क्लासिफिकेशन पूरा किया था, और बेसिस रजिस्ट्रेशन बेटा कंपनी उसकी थी पब्लिक या प्राइवेट कंपनी। तो प्राइवेट कंपनी क्या होती है वो तो हमने सीख लिया। अब हमारा टॉपिक आ रहा है बेटा पब्लिक कंपनी। जाकर के देखना क्या सेक्शन टू में कहीं पब्लिक कंपनी डिफाइंड है और कैसे डिफाइंड है। दिल थाम कर पढ़ना बेटा, बच्चे कई बार बेहोश हो जाते हैं डेफिनेशन पढ़ के, एक बार में समझ में नहीं आएगी। हाँ राहुल कह रहे इधर भी भिजवाना, बिल्कुल बिल्कुल, अभी मैं सबका ऑर्डर ले लूंगा। डन डन।
हाँ जी, क्या सेक्शन टू में पब्लिक कंपनी डिफाइंड है? क्लॉज नंबर 71, ध्यान रखना बेटा, प्राइवेट कंपनी का टू क्लॉज 68 होता है, पब्लिक का 271। कभी अगर कंफ्यूज हो जाओ तो डिक्शनरी में पी आर पहले आएगा या पी यू? पी आर, तो इसलिए 268 it is of private company and P U बाद में आता है तो it is of public company. तो देखते हैं भाई लॉ मेकर पब्लिक कंपनी को कैसे डिफाइन कर रहा है। तो बेटा लॉ मेकर कह रहा है what do you mean by public company, section 2 clause 71। उन्होंने कहा जी public company means a company which is not a private company. ओह, कह रहे जी पब्लिक वो होगी जो प्राइवेट नहीं है, मतलब जितनी भी कंपनीज बेटा प्राइवेट नहीं होती क्या वो ऑटोमेटिकली पब्लिक बन जाती है? यस। एंड आगे उसने कहा has a minimum paid up share capital as may be prescribed. That is भाई पब्लिक कंपनी की भी minimum paid up capital parliament खुद नहीं बता रही, वो कह रही है जी बताने की पावर मैं कर रही हूं डेलीगेट। और प्रिस्क्राइब्ड का मतलब बेटा कंपनीज एक्ट में क्या होता है? अरे क्या हो गया तुम्हें, क्या हो गया? अच्छा चलो प्लीज सेटल डाउन, एक बार बैठो आराम से, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, आराम से करो, ये तो चलता रहेगा, कोई नहीं। तो तुम बाहर की तरफ बैठ जाते। अच्छा दोस्त अंदर था, चलो भाई पूछ पे से पैर हटाओ। चलिए anyways, public company means a company which is not a private company and has a minimum paid up share capital as may be prescribed. तो ये बात भी बेटा पार्लियामेंट ने खुद नहीं बताई, उन्होंने बात लिख दी प्रिस्क्राइब्ड। प्रिस्क्राइब्ड का मतलब होता है रूल्स, रूल्स बनाता कौन है? सीजी। और बेटा यहां पर भी सीजी ने अभी तक रूल्स में कुछ भी नहीं बता रखा, तो एक पब्लिक कंपनी की भी मिनिमम पेड अप कैपिटल आज के दिन में कितनी है? जीरो। आप 100, 200, 500 रुपए के साथ एक पब्लिक कंपनी भी स्टार्ट कर सकते हो। पहले किसी जमाने में यहां पर लिखा होता था having a minimum paid up capital of rupees 5 lakh और such higher amount as may be prescribed, पर बाद में अमेंडमेंट आई, आज के दिन में कोई भी मिनिमम लिमिट नहीं है, आप कितने भी रुपए के साथ एक कंपनी स्टार्ट कर सकते हो। तो जी पब्लिक कंपनी एक ऐसी कंपनी है which is not a private company और मिनिमम कैपिटल अभी तक वहां पर नहीं बताएगी। ध्यान रखना बेटा, यहां पर आपकी पब्लिक कंपनी की डेफिनेशन समाप्त हुई कि जो प्राइवेट नहीं है ऑटोमेटिकली हो जाता है पब्लिक। अब एक चीज छोटी सी बताना बेटा, एक तो होती है law में पब्लिक कंपनी, एक होती है private company. Public at large का इंटरेस्ट अगर आ सकता होगा तो किस कंपनी में आ सकता है? पब्लिक। प्राइवेट में कभी भी नहीं आ सकता। तो आपके हिसाब से कंपनीज एक्ट ज्यादा स्ट्रिक्टली किस पर लगता होगा, पब्लिक पर या प्राइवेट पर? देखना बेटा, कंपनीज एक्ट एक पब्लिक कंपनी पर बहुत स्ट्रिक्टली लगता है, पर प्राइवेट कंपनी के लिए कंपनीज एक्ट जगह जगह पर लीनियंट है, क्योंकि जगह जगह पर आपको प्राइवेट कंपनी के लिए बहुत सारी एग्जम्पशंस वगैरह देखने को मिलेगी। तो द एंटायर कंपनीज एक्ट उसको ड्राफ्ट इस तरीके से किया गया है कि वो एक पब्लिक कंपनी पर ज्यादा स्ट्रिक्टली अप्लाई करता है, बिकॉज वहां पर पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट आ सकता है। तो बेटा पब्लिक कंपनी पर क्योंकि law स्ट्रिक्टली लग रहा है, तो आज एक पब्लिक कंपनी के दिमाग में एक बात आई। प्लीज मुझे बताना, आज लेट्स सपोज बेटा आपने एक प्राइवेट कंपनी इंकॉर्पोरेट करी और ये private company public at large से 100 करोड़ रुपया रेस करना चाह रही है, क्या ये प्राइवेट कंपनी पब्लिक से 100 करोड़ रुपया रेस कर सकती है? नहीं, क्योंकि एक प्राइवेट कंपनी में कभी भी पब्लिक एट लार्ज का इंटरेस्ट नहीं आ सकता, आप ये पब्लिक इश्यू नहीं ला सकते। पर बेटा यहां पर लेट्स सपोज अगर कोई पब्लिक कंपनी है, क्या वो पब्लिक एट लार्ज से 100 करोड़ रेस करना चाहे तो क्या वो पब्लिक इशू वगैरह लाकर इनसे 100 करोड़ रुपया रेस कर सकती है? बेटा इसने 100 करोड़ रेस कर लिया। अगला सवाल, क्या ये पब्लिक कंपनी चाहे तो ये क्या प्राइवेट कंपनी के शेयर्स खरीद सकती है? और क्या ये नीचे कंपनी इंकॉर्पोरेट करके उसके शेयर खरीद कर ये पूरा 100 करोड़ उसे ट्रांसफर कर सकती है? मतलब क्या ये नीचे कंपनी ओपन करके उसे अपनी सब्सिडरी बनाकर उसे सारा पैसा इन्वेस्टमेंट के तौर पर ट्रांसफर कर सकती है? तो बेटा क्या ये पब्लिक का पैसा इनडायरेक्टली इस प्राइवेट कंपनी के पास आ गया? तो क्या ये प्राइवेट कंपनी पब्लिक के पैसे का इस्तेमाल कर रही है? बिल्कुल। और क्या इस पर लॉ स्ट्रिक्टली लग रहा है, लीनियंटली लग रहा है? तो क्या ये होना ठीक है? तो बेटा इसी को टारगेट करने, करने के लिए बना इसका एक प्रोवाइजो। पढ़िए पब्लिक कंपनी का प्रोवाइजो। नेचर लाइफ कह रहा है सर क्या याद करना है क्या नहीं, ये कैसे पता चलेगा? तो जो जो याद करना है वो मैं डेली याद कराऊंगा, तो वो याद करना है। अरे बनी कुछ बात? तो क्या कहा इसने भाई? Provided that a company which is subsidiary of a company not being a private company shall be deemed to be a public company for the purpose of this act, even where such subsidiary company continues to be a private company in its, क्या कह गए? हाँ जी, कोई बच्चा इसकी इंटरप्रिटेशन समझाना चाहे? हाँ तो कोई नहीं भाई, देना है किसी को भाई?
सर इसमें लिखा है कि अगर कोई भी प्राइवेट कंपनी को कोई पब्लिक कंपनी सब्सिडरी बना लेती है अपनी, तो वो भी इस एक्ट के अंदर एक पब्लिक कंपनी मान ली जाएगी।
हम्म। तो उन्होंने कहा सर आज अगर कोई प्राइवेट कंपनी है और कोई पब्लिक कंपनी इस प्राइवेट कंपनी को अपनी सब्सिडरी बना ले, तो इस प्राइवेट कंपनी को वैसे ही अपने आर्टिकल्स के हिसाब से प्राइवेट है, पर क्या मान लिया जाएगा? It will deemed to be a public company. इसको हम कह देते हैं डीम्ड पब्लिक कंपनी, कि वैसे तो पब्लिक नहीं थी पर इसको पब्लिक मान लिया जाएगा, मतलब इस पर पूरा कंपनीज एक्ट अब आगे से प्राइवेट कंपनी की तरह लगेगा पब्लिक की तरह। तो जो भी प्राइवेट कंपनी के फायदे इसको मिलते थे, क्या वो फायदे छिन जाएंगे? यस बेटा, इस लाइन का इंटरप्रिटेशन तो यही है, बस वर्ड बाय वर्ड इसको एक बार बता दो कि वर्ड बाय वर्ड ये इंटरप्रिटेशन कैसे आई।
रुक जाओ एक सेकंड, एक सवाल है सर, दीपक कह रहा है सर क्या सारी गवर्नमेंट कंपनीज पब्लिक कंपनीज होती हैं? नहीं, जरूरी नहीं है जी। आज अगर किसी प्राइवेट कंपनी में सरकार 51 खरीद ले तो क्या उसको भी आप गवर्नमेंट कंपनी बोल सकते हो? यस। तो किसी भी कंपनी में जब सरकार का 51 आ जाता है वो गवर्नमेंट कहलाती है। बाकी जब गवर्नमेंट कंपनी का टॉपिक आएगा तब सीखेंगे। हाँ जी please.
Provided that a company which is a subsidiary of a company not being a private company, मतलब कोई भी अगर company
Provided that a company which is subsidiary of a company not being a, तो इसमें बेटा ये जो पहला वर्ड कंपनी है, लेट्स सपोज हम एग्जांपल ले लेते हैं, एक कंपनी है एच लिमिटेड और एक कंपनी है एस प्राइवेट लिमिटेड।
company not being a private, तो वो कम
अब आप ज-, जैसे जैसे लाइन रीड करते जाओ एग्जांपल फिट करते जाना। प्रोवाइडेड दैट अ कंपनी, यहां पर पहली लाइन में जो वर्ड कंपनी आ रहा है वो किसको रेफर कर रहा है, एच लिमिटेड को या एस प्राइवेट लिमिटेड को?
एच लिमिटेड को
एच लिमिटेड को। ओके,
that a company
कोई नहीं, कोई नहीं, आराम से take your time.
sir H limited public थी या
H limited तो पब्लिक होगी ना, लिमिटेड, और वो एस प्राइवेट लिमिटेड तो वो प्राइवेट है।
हाँ।
हम्म।
सर नहीं, वो प्राइवेट वाली आई है वहाँ पे।
अच्छा, यहां पर प्राइवेट आएगा, तो आप कह रहे हो ये एस प्राइवेट लिमिटेड को रेफर कर रहा है, ठीक है, ओके चलो पढ़ो।
हाँ हाँ, private limited is a subsidiary of a company, ये पब्लिक वाली है,
अच्छा, ये which is subsidiary of a company, ये एच लिमिटेड है।
ये पब्लिक वाली है, हाँ,
बेटा एक छोटा सा सवाल आपसे और, वो कह रहे हैं provided that a company which is subsidiary of a company not being a, तो क्या मैं यहां पर इन वर्ड्स को कट करके पब्लिक लिख सकता हूं?
पर प्राइवेट कंपनी. Yes sir, yes sir,
दैट इज, क्या मैं लिख सकता हूं subsidiary of a public company?
company.
हाँ जी, क्या मैं ये लिख सकता हूं या नहीं? Provided that a company which is subsidiary of a public company, उसने लिखा है company not being a private, तो क्या यहां पर मैं पब्लिक लिख सकता हूं?
Yes sir,
कितने बच्चे कहते हैं सर लिख सकते हैं, कितने कहते हैं नहीं सर यहां पर पब्लिक लिखना शायद ठीक ना हो।
yes
हाँ जी बताओ क्यों ठीक नहीं हो सकता बेटा, क्या गलती हो सकती है अगर मैं यहाँ पर इन वर्ड्स को कट करके पब्लिक लिख दूं? व्हाट्स द इशू? माइक दे देना एक बार, बैठो बैठो आप, वेट करो। हाँ जी आप बताओ यहाँ पर पब्लिक लिखने में क्या दिक्कत है?
सर पब्लिक और प्राइवेट के अलावा भी कंपनीज हो सकती है।
फॉर एग्जाम्पल वो कह रहे हैं सर पब्लिक और प्राइवेट के अलावा भी, अगर पब्लिक प्राइवेट के अलावा कोई कंपनी होती है फिर तो भाई की बात ठीक है, तो उसका कोई एग्जाम्पल, कोई ऐसी कंपनी जो पब्लिक और प्राइवेट कोई भी नहीं होती?
वन पर्सन कंपनी।
ध्यान रखना बेटा, ओपीसी बाय नेचर एक प्राइवेट कंपनी है, प्राइवेट कंपनी का टाइप है ओपीसी। और कोई example? Section 8, section 8 company, banking company, section 8, charitable company, section 8 बोल तो दिया, charitable, government company, inactive company, government बोल तो दिया।
हाँ जी, तो जो सवाल है बेटा वो ये है कि क्या हमारे देश में प्राइवेट या पब्लिक कंपनी के अलावा भी कोई कंपनी हो सकती है? फॉर एग्जांपल सेक्शन 8। तो बेटा आपके लिए एक सवाल उठता है, section 8 company by nature it is either a private और पब्लिक कंपनी और it is a separate class of company altogether. कितने बच्चे कह रहे sir it is by nature either a private या पब्लिक कंपनी, सेक्शन 8 कंपनी। कितने कह रहे नहीं sir it is a separate class altogether, एक अलग ही कंपनी है। ध्यान रखना बेटा, section 8 company by nature it is either a private या पब्लिक कंपनी। बस जब कोई प्राइवेट या पब्लिक कंपनी चैरिटेबल काम करने का अच्छा या मन बना ले तब उसे सेक्शन 8 का लाइसेंस लेना पड़ता है, तब जाकर वो सेक्शन 8 में जाती है। जब किसी प्राइवेट या पब्लिक कंपनी में सरकार हिस्सेदारी खरीद ले तो उसको क्या बोलने लग जाएँगे? गवर्नमेंट कंपनी। जब कोई प्राइवेट या पब्लिक कंपनी काम ही करना बंद कर दे तब उसको हम कह सकते हैं डोरमेंट कंपनी। तो ध्यान रखना, कोई भी कंपनी बाय नेचर क्या होगी, या तो प्राइवेट या पब्लिक, क्योंकि लॉ ने पब्लिक को डिफाइन ही ऐसे किया है। क्या कहा है उन्होंने? पब्लिक कंपनी का मतलब क्या है? जो प्राइवेट नहीं है। अगर वो अलग से कोई तीसरी क्लास ऑफ कंपनी बनाना चाहते हैं फिर वो पब्लिक कंपनी की अलग डेफिनेशन देते हैं। उन्होंने अलग डेफिनेशन नहीं दी, उन्होंने कहा जी जो प्राइवेट नहीं है ऑटोमेटिकली पब्लिक है। तो कोई भी कंपनी बेसिस रजिस्ट्रेशन या तो प्राइवेट होगी या पब्लिक होगी ही होगी। Is this clear to everyone? तो क्या मैं यहां पर कट करके पब्लिक लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकते हैं बेटा, ध्यान रखना। हाँ जी, सेक्शन 8 में कन्वर्ट नहीं होती। प्राइवेट कंपनी जब चैरिटेबल काम करती है तो वो सेक्शन 8 के प्रावधानों में गवर्न हो जाती है। बाय नेचर तो वो प्राइवेट ही थी। हाँ, बाय नेचर तो प्राइवेट ही है, बस सेक्शन 8 के चैरिटेबल काम और करने लग गई। ठीक, ध्यान रखना, कोई भी कंपनी प्राइवेट या पब्लिक में से कोई होगी। हाँ जी प्लीज भाई को माइक दे दो पीछे फिर से। किस पे? इस पे प्राइवेट के बिल्कुल लगेंगे, सेक्शन 8 के अलग से लगेंगे। और जब सेक्शन 8 पर आएंगे सिखाएंगे आपको, चिंता मत करिए। हाँ जी प्लीज आप इंटरप्रिटेशन पूरी कर दीजिए। Provided that a company provided that S private limited which is subsidiary of H limited shall be deemed to be a, please continue.
Shall be deemed to be public company for the purposes of this act. जो, अ, प्राइवेट लिमिटेड है वो पब्लिक लिमिटेड मान ली जाएगी इस एक्ट के अंदर, even where such subsidiary company continues to be a private company in its articles, चाहे उसके आर्टिकल्स में उसे प्राइवेट कंपनी ही माना गया हो, लेकिन
चाहे उसके आर्टिकल में आरएलपी वाली बात है तो है, कोई फर्क नहीं पड़ता, फिर भी लॉस पर कैसे लगने लग जाएगा बेटा ऐसा public company.
है public company.
Is clear to everyone? हाँ जी बनी बात, वेरी गुड, नाइस। तो ध्यान रखना बेटा, इस तरीके से आप प्रोवाइजो का इंटरप्रिटेशन करेंगे और यही बात यहां पर लिख भी लेना। तो ऊपर स्पेस आ रहा है, छोटी सी नोटिंग यहीं कर लो। अगर छोटी छोटी नोटिंग आपको लगता है आप कर पाते हो तो यहीं कर लो, वरना ब्लैंक पेज यूज कर लेना। अरे छोटी सी, इसमें क्या गाने हैं?
अरे दिख रहा है सबको? चलो जी, और लिख ही रहे तो एक और एग्जांपल लिख लो। Yes Anurag, only two type of companies in Companies Act, public या प्राइवेट। निहारिका, गवर्नमेंट निधि ये सब बाय नेचर पब्लिक या प्राइवेट ही होती है। जैसे निधि कंपनी बाय नेचर एक पब्लिक कंपनी होती है, पर जब वो पब्लिक कंपनी मन बना ले कि मैं सिर्फ अपने मेंबर से पैसा लूंगी, सिर्फ उन्हें लोन देने का काम करूंगी, तब उसे निधि कंपनी वाले सेक्शन में गवर्न कर दिया जाता है। वो भी बाय नेचर प्राइवेट या पब्लिक है। टॉपिक आएगा सीखेंगे, क्यों चिंता कर रहे हो? वो एक यूनिक केस है, मान लो ने लिखा ही वो है, मोर देन नहीं लिखा, एग्जैक्ट 51 पे होगा या उससे थोड़ा ज्यादा। हाँ जी, लिख लिया सबने? लिख लोगे इस जन्म में? तो जी एच लिमिटेड की सब्सिडरी है एस प्राइवेट लिमिटेड, तो एस प्राइवेट लिमिटेड तो बन गई डीम्ड पब्लिक कंपनी। फिर इसी में एक दूसरा एग्जांपल बेटा हमने बनाया, एच प्राइवेट लिमिटेड की सब्सिडरी है एस लिमिटेड। सबसे पहला सवाल बेटा, क्या एक पब्लिक कंपनी किसी प्राइवेट कंपनी की सब्सिडरी हो भी सकती है या नहीं? क्या एक पब्लिक कंपनी किसी प्राइवेट कंपनी की सब्सिडरी हो भी सकती है या नहीं? कितने बच्चों को लग रहा है यस हो सकती है? ध्यान रखना बेटा, बिल्कुल हम ऑलरेडी एग्जांपल ले चुके हैं टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड। तो बिल्कुल एक प्राइवेट कंपनी अगर चाहे वो पब्लिक कंपनी को अपनी सब्सिडरी बना सकती है, एज पर law पॉसिबल है। पर अगर उसने ऐसा कर दिया तो हम एच प्राइवेट लिमिटेड को क्या मानने लग जाएंगे? क्या मानने लग जाएंगे? प्राइवेट कंपनी। ध्यान रखना, लॉ मेकर उसे डीम्ड पब्लिक कंपनी सिर्फ कब मानता है? अगर वो किसी पब्लिक कंपनी की क्या है? सब्सिडरी। अगर वो किसी पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी है तब डीम्ड है, पर अगर वो किसी पब्लिक कंपनी की होल्डिंग है फिर ये law नहीं लगेगा, फिर तो वो नॉर्मल प्राइवेट कंपनी है। पर बेटा हम एस को क्या मानने लग जाएंगे? डीम्ड प्राइवेट या वो पब्लिक ही रहेगी? देखना ये आपकी पब्लिक ही रहेगी। तो जबरदस्ती law ने जितना बताया बस वही law पढ़ना है, अपने हिसाब से जबरदस्ती मत लिख देना कि हाँ वो भी डीम्ड हो जाएगी ना। तो उन्होंने कहा सिर्फ सब्सिडरी होने पर ही आप डीम्ड पब्लिक कंपनी कहलाएंगे। अरे बनी कुछ बात? चलिए बेटा, तो this is all about this section. तो ध्यान रखना ये आ जाता है आपका डीम्ड पब्लिक कंपनी। एक और सवाल पूछ लो। अच्छा कह रहे कौन सा आप मानोगे? <laughs> पूछ लो।
चलो बेटा, सवाल आपके लिए आ रहा है। एक कंपनी है एच लिमिटेड, उसने 70% वोटिंग पावर लेट से होल्ड कर रखी है एस प्राइवेट लिमिटेड की। क्या S private limited deemed public company है? एस प्राइवेट लिमिटेड ने 60% होल्ड कर रखे हैं जेड प्राइवेट लिमिटेड के। So what is the status of Z private limited? What is the status of Z private limited? कितने बच्चे कह रहे सर ये भी पब्लिक हो जाएगी, कितने कह नहीं सर ये तो प्राइवेट ही रहेगी ऑब्वियसली, पब्लिक क्यों हो जाएगी? इसके बेटा दो लॉजिक हो सकते हैं, इसके दो लॉजिक हो सकते हैं। अगर कोई बच्चा मेरे को दोनों रीजनिंग दे पाए कि जेड प्राइवेट लिमिटेड को आप पब्लिक क्यों मान रहे हो, बताओ फटाफट। तो आप कहना चाह रहे हो जेड जो है वो एच की भी सब्सिडरी है? बेटा सवाल उठता है, भाई कह रहे हैं सर ये जो जेड प्राइवेट लिमिटेड है ना ये एस की तो सब्सिडरी है पर ये साथ में एच की भी सब्सिडरी है। सवाल उठता है जी क्या ये एच की सब्सिडरी है? क्या बेटा सब्सिडरी की सब्सिडरी भी मेरी सब्सिडरी होती है? तो ध्यान रखना बेटा ये एक लॉजिक हो गया। तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि ये प्राइवेट कंपनी पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी है? यस, तो क्या ये डीम्ड पब्लिक बन जाएगी? बिल्कुल। और दूसरा लॉजिक क्या है इसके बेटा जो इमीडिएट होल्डिंग कंपनी है वो अब एक प्राइवेट कंपनी है या वो भी एक पब्लिक मान ली गई है? वो भी डीम्ड पब्लिक है। तो अगर वो भी डीम्ड पब्लिक है तो ये भी क्या बन जाएगी आपकी पब्लिक कंपनी। Is clear everyone? एक और सवाल पूछ लूं, जवाब अभी नहीं दे पाऊंगा, तो पूछो या नहीं, फिर कहोगे बताते नहीं हो। बेटा क्या Z private limited H limited की सब्सिडरी है? अरे क्या Z private limited H limited की सब्सिडरी है? क्या Z private limited S private limited की भी सब्सिडरी है? तो Z प्राइवेट लिमिटेड की होल्डिंग कौन है? अच्छा ये भी तो सोचना था, ये तो मैंने फाउंडेशन में सोचा ही नहीं। मुझे, मैं आज पढ़ के नहीं आया, मैं आज नहीं दे पाऊंगा, नेक्स्ट क्लास में पढ़ के आऊंगा फिर मैं जवाब दूंगा। ओ सवाल में कुछ दम है? कितने बच्चे कह रहे सर इसकी होल्डिंग होगी एस प्राइवेट लिमिटेड, कितने कह रहे सर इसकी होल्डिंग होगी एच लिमिटेड, कितने कह रहे सर इसकी होल्डिंग होगी दोनों। अच्छा एक कंपनी की एक से ज्यादा होल्डिंग्स हो सकती हैं, पॉसिबल है? सीखेंगे सब्सिडरी कंपनी के टॉपिक में।
एनीवेज, तो दिस इज ऑल अबाउट बेटा आपका पब्लिक या प्राइवेट कंपनी। तो सारी आपकी पब्लिक एंड प्राइवेट कंपनीज की बातें पूरी हुई। तो ध्यान रखना बेटा, बेसिस रजिस्ट्रेशन आप कंपनीज का विभाजन कर सकते हैं। It can either be a public company और it can either be a private company. और अगर आप प्राइवेट कंपनी इनकॉर्पोरेट करते हो बेटा, प्राइवेट कंपनी को फर्दर सब कैटेगराइज किया जा सकता है इनटू थ्री पॉइंट्स। या तो वो प्राइवेट कंपनी हो सकती है ओपीसी, या वो हो सकती है एक स्मॉल कंपनी, या बच गई अदर्स। अदर्स मतलब जो ना तो ओपीसी है ना स्मॉल, एक नॉर्मल प्राइवेट कंपनी है। तो प्राइवेट कंपनीज को इस तरीके से डिवाइड किया जा सकता है। तो देखते हैं भाई इसमें ओपीसी का क्या मतलब है। तो देखना भाई क्या लॉ मेकर ने ओपीसी को डिफाइन कर रखा है। दिल थाम कर पढ़ना बेटा, फिर से चक्कर ना आने लगे तो मैं डेफिनेशन पढ़ के। नाश्ता कर रखा है, अब तो लंच भी करना होना चाहिए था। <laughs> नाश्ता कर रखा है, अच्छा डिफाइन कर रखा है, क्या बात कर रहे हो? मैं तो आ रहा हूं ना, A B C D F G H I J K L M. बिल्कुल जी, ओपीसी डिफाइंड तो है। और बेटा क्या जबरदस्त डेफिनेशन लॉ मेकर ने दिया, मतलब दिल खुश हो गया डेफिनेशन पढ़ के। क्या कह रहे हैं जी? One person company means a company which has only one person as a member. तो एक ऐसी कंपनी है बेटा जिसमें एक ही मेंबर होगा, ठीक है। तो ध्यान रखना only one person as is member. तो बेटा जो ओपीसी का कॉन्सेप्ट है वो इंडिया में पहली बार कंपनीज एक्ट 2013 ही लेकर के आया था। इससे पहले इंडिया में एक अकेले इंसान को कभी भी कंपनी इनकॉर्पोरेट करना अलाउड नहीं होता था। विद कंपनीज एक्ट 2013 वन पर्सन कंपनी का कॉन्सेप्ट आया। उसका रीजन क्या रहा? पहले इंडिया में लिमिटेड लायबिलिटी के लिए आपको सिर्फ कंपनी बनाना अलाउड होता था। तो पहले अगर लोग कंपनी ना बनाकर फर्म बनाते थे, फर्म में दिक्कत आती थी अनलिमिटेड लायबिलिटी की। तो उसका सॉल्यूशन लॉ मेकर ने दे दिया था एलएलपी एक्ट से। 2008 में वो एलएलपी एक्ट लिया और उन्होंने कहा जी आप फर्म का लिमिटेड लायबिलिटी का फीचर कंबाइन करके एलएलपी बना सकते हो। पर फिर एक अकेला इंसान आ गया है जी, वो कह रहे जी मेरे पास कोई पार्टनर तो नहीं है, तो क्या मैं धंधा करते वक्त अपनी लायबिलिटी को लिमिट नहीं कर सकता? क्या मैं अपने लॉसेस को सिर्फ बिजनेस लॉसेस तक रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकता? तो उस चीज को रिकॉग्नाइज करते हुए नया कंपनीज एक्ट ओपीसी का फीचर लेकर के आया और एक ओपीसी यहां पर इंकॉर्पोरेट कर दी गई। एक और सवाल पूछूं बेटा, आज आपने ओपीसी बनाई, ओपीसी के नाम में धंधा किया और आपने 10 लाख रुपए का इनकम कमाया, इस पर कितना टैक्स लगेगा? फ्लैट रेट या स्लैब रेट? फ्लैट या स्लैब? कंपनी बनाई, कंपनी ने 10 लाख कमाए, टैक्स कितना? फ्लैट या स्लैब? कितने बच्चे कह रहे हैं फ्लैट, कितने कह रहे नहीं सर स्लैब बेनिफिट मिलेगा ऑब्वियसली, अकेला इंसान है कंपनी में। तो बड़ा अगर अकेले ओपीसी बनाई है तो क्या मैं और ओपीसी सेम है या अलग अलग है? सेपरेट लीगल एंटिटी तो वहां भी है ना। और स्लैब का बेनिफिट इंडिविजुअल को मिलता है या कंपनी को? इंडिविजुअल। तो कंपनी जब 10 कमाएगी तो क्या स्लैब बेनिफिट आएगा, डायरेक्ट पे करेगी फ्लैट रेट? और जी जब मैं वो पैसा उस कंपनी से डिविडेंड के फॉर्म में निकालूंगा क्या मुझे दोबारा टैक्स देना पड़ जाएगा? बिल्कुल ध्यान रखना। तो कंपनी ओपीसी अगर बनाते हो काम धंधा करने के लिए, दिक्कत आपको फेस करनी पड़ सकती है। तो this is the concept of OPC. ध्यान रखना भी, ओपीसी में हमेशा कितने मेंबर होंगे और कितने डायरेक्टर होंगे?
मेंबर एक ही होगा, डायरेक्टर लगाओ इस पे स्टार, डालो ब्लैंक पेज का नंबर, और ब्लैंक पेज का नंबर भी बता दो। हाँ गा लो, माइक दे देना भाई को, गाना गाएगा। हाँ जी, कौन सा ब्लैंक पेज आ रहा है? One point two one two five, नालायक। वैसे अगर आपका मन करे टू वन पे भी कर सकते हो, पर बाकी टू फाइव पे ही कर लो। मन करे तो हाथ पे भी लिख सकते हो, मन का तो क्या है। चलो, अरे क्या कह रहे हो, तरीके से बोलो फिर। हाँ। एक गाना, हम बिल्कुल मौका मिलेगा। अच्छा। हाँ बताओ, लिख ले, कुछ कर भी नहीं रहा, बता जबरदस्ती। हाँ। प्रिंस पूछ रहा सर टाइमिंग दो से पाँच हो सकती है क्या? बिल्कुल हो सकती है, अगर विजेंद्र सर और आधा घंटा पहले जल्दी छोड़ दें, उनसे बात कर ले, मेरे को कोई दिक्कत नहीं। हाँ जी, हाँ मैं थोड़ी ना कुछ कह रहा हूँ, मेरे को क्यों <laughs> उसको वो भाई यहाँ पर कह रहे सुबह और जल्दी निकलना पड़ेगा, तो कह तो आप लोग निकलो फेस टू फेस वाले, मेरे को क्या लेने देना, वो लाइव वाले ये कह रहे। सर एक डाउट है। अच्छा, जो ये लाइन है restricts the right to transfer it shares, तो इसमें क्या कंपनी अपने आर्टिकल में लिखकर चाहे तो वो रिस्ट्रिक्शन, जो चाहे वो रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है। हाँ अंशिका, वो जो चाहे वो रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है, law ने वो फ्लेक्सिबिलिटी दी हुई है, बस वो रिस्ट्रिक्शंस रीजनेबल होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, क्या वो ये कह सकती है शेयर कभी ट्रांसफर ही नहीं होगा, ये रिस्ट्रिक्शन है, कर लो मजे। नहीं, इस टाइप की चीजें नहीं, इस पर केसेस हुए हैं कि जो रिस्ट्रिक्शन हो वो रीजनेबल हो, ऐसी रिस्ट्रिक्शन हो जिनको पूरा किया जा सके, अनरीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस नहीं। राहुल, हाँ ये हुई ना कुछ बात। राहुल कह रहे सर आप क्या क्लास थोड़ी देर और एक्सटेंड कर सकते हो, ये हुआ सवाल। हाँ बताओ, आई होप आपने फिल इन द ब्लैंक्स कर लिए होंगे बेटा खुद से। तो मिनिमम मेंबर पब्लिक कंपनी में कितने? प्राइवेट में, ओपीसी में एक ही, कोई मिनिमम मैक्सिमम है ही नहीं, वहां तो एक ही रहेगा हमेशा। मैक्सिमम पब्लिक में इनफाइनाइट, प्राइवेट में 200, ओपीसी में तो हमेशा एक। मिनिमम डायरेक्टर पब्लिक कंपनी में कितने? ओके, प्राइवेट में, ओपीसी में एक। ये बात आपकी निकल करके आती है सेक्शन 149 ऑफ द कंपनीज एक्ट से। Maximum director in a public company can be 15, private can be 15, OPC can be 15 और 1। पक्का बनोगे, ध्यान रखना जी। मैक्सिमम डायरेक्टर हर कंपनी में कितने होते हैं? 15। चाहे आप ओपीसी हो, प्राइवेट, पब्लिक, हर किसी में आप चाहो तो 15 डायरेक्टर्स तक अपॉइंट कर सकते हो। क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आज मैंने अकेले ने कोई कंपनी इंकॉर्पोरेट करी जिसमें पैसा सिर्फ मेरा लगा हुआ है, पर कंपनी का स्केल ऑफ ऑपरेशन इतना वाइड है कि बिजनेस चलाने के लिए मुझे ज्यादा लोग चाहिए। तो लोग कहते हैं जी अगर आपको ज्यादा डायरेक्टर्स हायर करने हैं, उनकी ज्यादा सैलरी देने को आप रेडी, तो कोई दिक्कत नहीं, आप मैक्सिमम डायरेक्टर्स 15 अपॉइंट कर सकते हो। बस यहां पर लिख लेना बेटा, कैन बी इंक्रीज्ड, मतलब अगर कोई कंपनी चाहे तो क्या वो 15 से ज्यादा डायरेक्टर्स भी अपॉइंट कर सकती है? बिल्कुल। वो कह जी मेरे को रन करने के लिए कम से कम 20-25 लोग लगेंगे, इतना बड़ा बिजनेस है, तो it can be increased by passing SR. तो ये बात लॉ ने लिख दी कि आप मैक्सिमम डायरेक्टर्स की लिमिट बढ़ा सकते हो एसआर पास करके। सृष्टि कह रही sir can employees jointly hold the share with someone outside the company? Yes. नहीं सृष्टि, उस केस में एग्जम्पशन का फायदा नहीं मिल पाएगा क्योंकि एक और पर्सन आ गया जो आपका नॉन एम्प्लॉय है। तो ध्यान रखना जी, can be increased by passing SR. तो किसी भी कंपनी में आप स्पेशल रिजोल्यूशन पास करके मैक्सिमम डायरेक्टर्स की लिमिट बढ़ा सकते हो। Is this clear to everyone? कोई सवाल? ओपीसी में एसआर कैसे पास होगा? एसआर तो मेंबर पास करता है ना नालायक, ये मेंबर ही एक है। तो सवाल उठता है बेटा, पूरा कंपनी एक्ट पढ़ोगे, जगह जगह लिखा होगा ये काम करने के लिए ओआर चाहिए, ये काम करने के लिए एसआर चाहिए, और अगर ओपीसी के लिए कुछ अलग से नहीं लिखा तो क्या ओपीसी को भी वो काम करने से पहले ओआर या एसआर चाहिए? बिल्कुल चाहिए। वो बात ओपीसी पर भी लिखते हो, ध्यान रखना बेटा, ओपीसी भी ओआर या एसआर पास करेगी, पर सर वहां तो एक अकेला मेंबर है, तो बेटा ओपीसी को भी ओआर या एसआर पास तो करना होता है, बस वो ओआर एसआर पास करने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। वो बात लिखी हुई है कंपनी एक्ट के सेक्शन 122 में कि अगर ओपीसी में कोई भी डिसीजन आपको लेना है तो आप मेंबर से उसका डिसीजन पूछ लीजिए, उसका डिसीजन आप मिनट्स में लिख दीजिए, मेंबर से करवा लीजिए साइन, और माना जाएगा जनरल मीटिंग हुई थी और माना जाएगा ओआर या एसआर पास हुआ है। तो इस तरीके से आप डिसीजन मेकिंग करते हो। और इसमें बेटा जो मैंने मिनट्स बोला, मिनट्स क्या होते हैं? What do you mean by minutes? Meeting के रिटर्न रिकॉर्ड्स, कि जो मीटिंग हुई थी उसमें क्या डिस्कशन हुआ, क्या डिसीजन हुआ, उसके रिटर्न रिकॉर्ड्स एक कंपनी को मेंटेन करने होते हैं एज पर सेक्शन 118, 118, तो उन्हीं को हम कहते हैं मिनट्स ऑफ द कंपनी। तो ध्यान रखना बेटा, इस तरीके से ओपीसी में आप मैक्सिमम मिनिमम डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हो। अनुराग कह रहे सर एक पर्सन मैक्सिमम कितनी कंपनी का डायरेक्टर बन सकता है? बताओ जी। वो कह रहे जी एक पर्सन कितनी कंपनीज में डायरेक्टर बन पाएगा मैक्सिमम? अच्छा मेंबर कितनी कंपनी के बन सकते हो आप?
अनलिमिटेड। तो क्या मैं चाहूं तो आज इंडिया में 50 पब्लिक कंपनीज के शेयर खरीद सकता हूं, 50 प्राइवेट के, 50 ओपीसी के? ओपीसी बस उसकी एक्सेप्शन है, ध्यान रखना। ओपीसी मेंबरशिप आप सिर्फ एक सिंगल ओपीसी में एक्वायर कर सकते हो। Coming down to directorship, director में कितनी कंपनी का हो सकता है बेटा, ये बात आपको मेंबर्स के टॉपिक में सीखने को मिलेगी, डायरेक्टर्स के टॉपिक में। तो बेटा जब आप सीए फाइनल लेवल पर डायरेक्टर्स का चैप्टर पढ़ोगे, वहां पर एक सेक्शन आता है 165, वो आपको सिखाता है कि एक इंसान मैक्सिमम कितनी कंपनीज में डायरेक्टर हो सकता है। जनरली उसकी लिमिट होती है 20 जनरली। हाउएवर वहां पर एक 10 की लिमिट भी आती है। अब वो 20 और 10 क्या है उसमें मैं नहीं जाऊंगा, पर अगर सिंपली मैं आंसर करूं maximum limit generally it's 20, however 10 की भी एक लिमिट है। तो कभी आप वो सेक्शन पढ़ोगे आपको पूरी क्लैरिटी उस पर मिल जाएगी। चलिए, आपकी ओपीसी, आप अकेले मेंबर हो, आपने मेरे को डायरेक्टर अपॉइंट कर रखा है, मेरे को डिसीजन लेना था, law ने कहा ओआरएसआर पास कराओ, तो मैं कहूंगा मेंबर बता दो आपका डिसीजन क्या फेवर में हो? अरे हो गया नहीं हो? हो, मैंने मिनट्स में लिख दिया मेंबर फेवर में, साइन करो, कर दिए, हो गया ओआरएसआर पास, बस। चलो एनीवेज, तो दिस इज ऑल अबाउट आपका वन पर्सन कंपनी। आ जाइए भाई क्लासिफिकेशन ऑफ कंपनीज पर। तो basis registration, company can be a public company, it can be a private company, private company can be OPC, या private company can be a, या private company can be a small company. तो ये एक प्राइवेट कंपनी आपकी हो सकती है स्मॉल कंपनी, और स्मॉल कंपनी आपका डिफाइंड है सेक्शन 2 क्लॉज 85। तो आज ये भी सेक्शन 2 क्लॉज 85 पर जॉन पूछ रहे हैं सर डायरेक्टर मैक्सिमम 15 हो सकते हैं, ये कौन से सेक्शन में लिखा है? ये 149 में लिखा है जॉन, सेक्शन 149। और बेटा जितने मर्जी चांद सितारे तुम चाहो उतने इस पर लगा देना, जितने चांद सितारे आप चाहो सेक्शन 2 क्लॉज 85 के बाजू में लगा देना। Very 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 important topic for exams, भर भर कर इस पर सवाल आते हैं, सब्जेक्टिव भी आते हैं, एमसीक्यू भी आते हैं। Very very important topic for your exams, तो जितने मर्जी चांद सितारे चाहें आप लगा लेना। तो देखते हैं भाई what do we mean by small company. Small company का यहां पर मतलब क्या है? तो law कह रहे हैं जी small company means a company other than a public company paid up share capital of which does not exceed rupees 50 lakh or such higher amount as may be prescribed, which shall not be more than 10 crores, and turnover of which as per its profit and loss account for the immediately preceding financial year does not exceed 2 crore, or such higher amount as may be prescribed, which shall not be more than 100 crore. क्या कह गया? पढ़ो इसको दोबारा से।
प्रिंस कह रहे हैं फाउंडेशन में आया था सर ना, फाउंडेशन में भी आपका ये टॉपिक है, फाउंडेशन में आप बहुत सारा कंपनी से पढ़ जाते हो। चले जी, तो बेटा किसी भी कंपनी को स्मॉल कंपनी बनने के लिए लॉ मेकर ने कितने क्राइटेरिया सेट करे हैं? दो। कि आपको ये दो क्राइटेरिया पूरा करने हैं। एक क्राइटेरिया तो आपका पेड अप कैपिटल का है, एक क्राइटेरिया आपका टर्नओवर का है। तो अगर आपकी पेड अप कैपिटल या टर्नओवर विद इन लिमिट है तो आप स्मॉल बन सकते हो। सबसे पहले एक बार पेड अप कैपिटल की बात करते हैं, सेकंड पॉइंट पर बाद में आएंगे, पहले पेड अप कैपिटल को डिस्कस करते हैं। तो कह रहे हैं जी स्मॉल कंपनी एक ऐसी कंपनी है अदर देन पब्लिक जिसकी paid up capital does not exceed what amount, 50 lakh और such higher amount as may be prescribed which shall not exceed 10 crore. रुक जाते हैं यहां पर, कोई बच्चा मुझे इस लाइन का इंटरप्रिटेशन बताना चाहे, ये लाइन कहना क्या चाह रही है? यहां पर 50 भी लिखा है, 10 भी लिखा है, 4 भी लिखा है। देना यार माइक ऑन, इस भाई को देना, हैंड रेज कर लो एक बार प्लीज। बेटा क्यों ऐसी बात बोलते हो कि छुप के नीचे नीचे वो बात बोलनी पड़े? हाँ जी प्लीज।
सर इट मीन्स कि पार्लियामेंट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को प्रिस्क्राइब लिमिट जो 50 लैक्स है उसके ऊपर अप टू 10 करोड़ करने की परमिशन दी है, लेकिन वो पेड अप शेयर कैपिटल की लिमिट 50 लाख से कम और 10 करोड़ से ज़्यादा सेंट्रल गवर्नमेंट भी नहीं कर सकती।
और करी कितनी है?
4 करोड़।
सबको बात समझ में आए भाई ने जो कहा? किसी को कंफ्यूजन? फिर से रिपीट कर दो एक बार लाइन बाय लाइन पढ़ के। गुड,
Paid up share capital of which does not exceed 50 lakh और सच
रुक जाते हैं यहाँ पर। तो पहले पार्लियामेंट ने क्या कहा, पेड अप कैपिटल उसकी कितनी हो सकती है?
50 लाख
मैक्सिमम 50, मिनिमम 50।
मिनिमम 50
हाँ कोई नहीं, कोई नहीं, आराम से। मैक्सिमम 50, मिनिमम मैक्सिमम जी 50 से ज्यादा नहीं हो सकती, तभी तो छोटी कंपनी रहेगी। 50 मिनिमम होगी तो बहुत बड़ी कैपिटल होगी। हाँ जी, तो डज नॉट एक्सीड 50 आगे, और such higher amount
और that may be prescribed by the central government
which shall not be more than, that is parliament आगे कह रही है, वो कह रही है जी देखो पहले तो मैंने लिमिट 50 बता दी है, पर आगे मैं एक बात और कह रही हूं।
10 crore.
पार्लियामेंट ने क्या कहा कि 50 की लिमिट को अगर कोई चाहे तो बढ़ा सकता है, और कौन बढ़ा सकता है? सीजी। तो वो सीजी को एक पावर दे रही है और आप इस लिमिट को बढ़ा सकते हो। बेटा क्या सीजी चाहे तो 50 की लिमिट को 40 कर सकती है? क्या 50 की लिमिट को 40 कर सकती है? नहीं, उसको पावर क्या मिली है? Such higher amount as may be prescribe. तो आप इस लिमिट को बढ़ा सकते हो। आगे which shall not be more than 10, इसका क्या मतलब है
10 करोड़ से ज्यादा नहीं हो सकता।
कि सीजी आप कहां तक बढ़ा सकते हो उसको?
10 करोड़।
10 तक। और बेटा फाइनली सीजी ने रूल्स बनाकर इस लिमिट को बनाया कितना है? 4। ये पिछले साल तक बेटा, पिछले साल के स्टार्टिंग अगर मैं कहूं, पहले कितनी हुआ करती थी? 2। सीजी ने उसको चेंज करके अब कितना कर दिया है? 4। अगर आप में से किसी ने 2 करोड़ पढ़ रखी है, ध्यान रखना वो पुरानी लिमिट थी, it has now been amended and the current present limit is 4 CR। तो 4 करोड़ एक किसी भी कंपनी की मैक्सिमम पेड अप कैपिटल हो सकती है। बहुत अच्छे बेटा, नाइस। तो ध्यान रखना बेटा, लॉ मेकर ने स्मॉल कंपनी को कैसे डिफाइन किया? उसने कहा जी स्मॉल कंपनी एक ऐसी कंपनी है जिसकी मैक्सिमम पेड अप कैपिटल कितनी होगी। पार्लियामेंट ने कहा जी देखो पहले मैं लिमिट सेट कर रहा हूं 50 लाख की, maximum paid up share capital या paid up share capital shall not exceed 50 lakh.
और such higher amount as may be prescribed and that prescribed amount can not exceed what? 10 crore. And CG के पास बेटा जो पावर है वो 50 की लिमिट को बढ़ाने की तो है, पर सीजी उसको सिर्फ कहां तक बढ़ा सकता है? 10 तक। दैट इज सीजी आप चाहो तो इस लिमिट को 10 तक लेकर जा सकते हो। तो बेटा पहले सीजी इस लिमिट को 2 तक लेकर गया था, पर रिसेंटली सीजी ने इस लिमिट को बढ़ाकर कहां तक ले गया? 4। तो करंटली द लिमिट इज 4 सीआर। अगर किसी भी कंपनी की पेड अप कैपिटल 4 करोड़ तक है तब उसे स्मॉल बोला जा सकता है। तो सीजी ने बेटा लिमिट को 4 किया। यहां पर आपके लिए एक सवाल, अगर बेटा 4 की लिमिट को बढ़ाकर 8 करना हो तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? क्या बेटा मेरे को इसके लिए पार्लियामेंट के पास जाने की कोई जरूरत है? ये काम सीजी सीधा एक नोटिफिकेशन निकाल कर कर देगी। बेटा सीजी को बस एक नोटिफिकेशन निकालनी है, ये काम हो जाएगा। और अगर इस लिमिट को बढ़ाकर मुझे 20 करना हो तो क्या करना पड़ेगा? क्या एमसीए नोटिफिकेशन निकालकर ये काम कर सकती है? कर ही नहीं सकती। तो क्या करना पड़ेगा? हमें एक बिल बनाकर पार्लियामेंट के पास लेकर जाना पड़ेगा, लोकसभा राज्यसभा प्रेसिडेंट साइन करेंगे, तब जाकर वो लिमिट बढ़ पाएगी, क्योंकि पार्लियामेंट ने सीजी को पावर देते वक्त उसकी पावर पर एक रिस्ट्रिक्शन लगा दी, आप मैक्सिमम 10 तक इसको लेकर जा सकते हो। Is this clear to everyone? बेटा पेपर में अगर सवाल आएगा और आप पेपर में लिख देते हो let's suppose small company means a company other than public company जिसकी पेड अप कैपिटल मैक्सिमम है 4 करोड़, पर दूसरा बच्चा लिख रहा है उस paid up capital is maximum 50 lakh और such higher amount as may be prescribed which shall not exceed 10 crore and the prescribed limit is 4 crore। क्या बेटा दोनों का आंसर ठीक है? पर क्या दोनों को बराबर नंबर मिलेंगे? नहीं जी, आंसर तो दोनों का ही ठीक है क्योंकि लिमिट तो अल्टीमेटली 4 है, पर आपके आंसर की क्वालिटी लैकिंग थी क्योंकि आपने सारी बातें वहां पर नहीं बताई। तो पेपर करने के बाद आपको लगेगा तो सही कि मैं तो सब कुछ सही लिख के आया हूं, नंबर क्यों नहीं आया, क्योंकि आपने बाकी बातें वहां पर नहीं बता रखी। तो ध्यान रखना पेपर में सब चीजें तरीके से मेंशन करना पड़ेगा और इसको तरीके से याद करना, बिकॉज बच्चा यहाँ पर ऊटपटांग लैंग्वेज लिख देता है, 50 lakh higher amount is 10 crore prescribed is 4, 50 higher can be 10। नहीं, आपको प्रॉपरली लिखना पड़ेगा that maximum is 50, this limit can be increased up to 10 and finally the prescribed limit is 4। ये बात आपके आंसर में जब तरीके से निकल कर आएगी तब आपको पूरे नंबर मिलेंगे, वरना आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। Is clear to everyone? अरे बनी कुछ बात? तो बेटा आज एक कंपनी है, लेट्स सपोज टाटा स्टील लिमिटेड, और मैंने आपको बताया जी टर्नओवर अभी के लिए भूल जाते हैं, इस कंपनी की पेड अप कैपिटल आपकी आ रही है 3.5 करोड़ की। क्या ये स्मॉल कंपनी है? टर्नओवर भी विद इन लिमिट है, टर्नओवर अभी के लिए डिस्कस नहीं कर रहे। क्या ये स्मॉल कंपनी है? हाँ। बेटा ये क्या है? Tata Steels, that is by nature ये क्या है? एंड पब्लिक कंपनी कभी भी स्मॉल नहीं हो सकती। पहली लाइन में उसने क्या है, company other than a public, that is small company by nature हमेशा कौन सी कंपनी होगी? प्राइवेट। पब्लिक कंपनी को आप कभी भी स्मॉल कंपनी का दर्जा नहीं दे सकते। तो अगर वो पब्लिक कंपनी है, चाहे पेड अप टर्नओवर जितनी मर्जी हो, पब्लिक कंपनी को कभी भी स्मॉल का दर्जा नहीं मिलता। ध्यान रखना, इस पर एक बार इंस्टीट्यूट ने एमसीक्यू बनाया हुआ है, तो इस टाइप के ट्रिक क्वेश्चन बन सकते हैं। ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना कि वो प्राइवेट कंपनी की बात कर रहा है पब्लिक की। Is this clear to everyone? अरे बनी बात।
बेटा आज एक कंपनी है लेट्स सपोज आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड, और मैंने आपको बताया आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड की इक्विटी शेयर कैपिटल जो ऑथराइज्ड कैपिटल उसके मेमोरेंडम के क्लॉज में लिखी हुई है दैट इज 5 करोड़, पर कंपनी ने आज तक इशू एंड पेड अप कर रखी है 3 करोड़। क्या ये स्मॉल कंपनी है? मेमोरेंडम के कैपिटल क्लॉज में 5 करोड़ लिखा है, कंपनी ने आज तक 3 करोड़ के शेयर उसमें से इशू किए हैं, क्या ये स्मॉल है? क्यों है? कि बेटा हमें कौन सी कैपिटल देखनी है? लॉ ने साफ साफ लिखा है कौन सी कैपिटल, ऑथराइज या पेड अप? पेड अप। तो जाना हमें पेड अप से मतलब है, पर कल को अगर उसने 2 करोड़ के शेयर और इशू कर दिए फिर क्या वो स्मॉल रहेगी? नहीं, फिर उसका स्मॉल कंपनी का टैग छिन जाएगा। पर अभी तक तो ये बिल्कुल स्मॉल कंपनी है। इज दिस क्लियर? बेटा आज एक कंपनी है आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड, उसने इक्विटी शेयर कैपिटल इशू कर रखी है 3 करोड़ की, स्मॉल है या नहीं है? अरे है या नहीं है? साथ में बेटा उसने प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी इशू कर दी 2 करोड़ की, स्मॉल है या नहीं है? स्मॉल है या नहीं है? अरे बेटा स्मॉल कंपनी में कैपिटल देखते वक्त मेरे को सिर्फ इक्विटी देखनी है, प्रेफरेंस भी देखनी है? दोनों क्यों देखनी है? क्योंकि लॉ ने पेड अप इक्विटी कैपिटल लिखा है या पेड अप शेयर कैपिटल लिखा है, और जब भी बेटा word paid up share capital आएगा क्या उसमें इक्विटी प्रेफरेंस दोनों काउंट हो जाएंगे? रखना बिल्कुल। पर क्या डिबेंचर यहां पर हम काउंट करेंगे? नहीं, डिबेंचर आप यहां पर काउंट नहीं करेंगे। बेटा आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड है, इक्विटी शेयर कैपिटल उसकी आ रही है 3 करोड़ की, और उसने प्रेफरेंस शेयर कैपिटल इशू कर दी 1 करोड़ की, स्मॉल है या नहीं है? है या नहीं है? 3 करोड़ की इक्विटी कैपिटल है, 1 की प्रेफरेंस, स्मॉल है या नहीं है? क्या एग्जैक्ट 4 पर स्मॉल बनेगी या नहीं? एग्जैक्ट 4। कितने बच्चे कह रहे सर यस स्मॉल है, एग्जैक्ट 4 पर भी स्मॉल बनती है? कितने कह रहे नहीं सर एग्जैक्ट 4 पर नहीं बनेगी। ध्यान रखना लॉ ने क्या कहा है, डज नॉट एक्सीड व्हाट, 4 करोड़। तो क्या 4 करोड़ तक आपको अलाउड है? बिल्कुल, तो 4 या उससे कम है चलेगा, इतना आप कैपिटल बिल्कुल रख पाएंगे। तो बिल्कुल इस वजह से स्मॉल है। पर जी स्मॉल कंपनी हो या नहीं वो सिर्फ आपकी पेड अप कैपिटल पर डिपेंडेंट नहीं है। साथ में आपको एक और चीज का ध्यान रखना है, किसका? टर्नओवर। और देखते हैं भाई टर्नओवर के लिए लॉ मेकर ने क्या कहा। तो जी small company paid up capital तो आप देख लेना किस लिमिट से ना टपे, पर साथ में आपकी टर्नओवर कितने से नहीं टपनी चाहिए, turnover of which as per the profit and loss account of the immediately preceding financial year does not exceed what, 2 crore or such higher amount as may be prescribed which shall not exceed 100। तो पार्लियामेंट ने पहले खुद से लिमिट बेटा कितनी बताई, 2, और फिर उसने क्या कहा, सीजी अगर आप चाहो आप इस लिमिट को बढ़ा तो सकते हो, पर सिर्फ कहां तक, 100। और सीजी ने बेटा 2 की लिमिट को बढ़ाकर कहां तक ले गई, 40। पहले 20 होती थी पर अब ये बढ़कर कितनी हो चुकी है, 40। तो टर्नओवर की लिमिट कितनी है बेटा, 40। एंड सेम सवाल आपके लिए आ रहा है बेटा, जब हम टर्नओवर देख रहे हैं, लेट सपोज आज टर्नओवर की पहली लिमिट पार्लियामेंट ने बताई थी 2, कहा था बढ़ाकर कर सकते हो 100, करंटली द लिमिट इज 40। तो अगर 40 से 80 करना है, ये पावर किसके पास है? पर अगर 100 से 120 करना है, इसके लिए किसके पास जाना पड़ेगा? पार्लियामेंट के पास। ये पावर सीजी आपके पास नहीं है, उसके लिए पार्लियामेंट के पास बिल बनाकर लेकर जाना पड़ेगा। Is this clear to everyone? तो आज के दिन में बेटा कट शॉर्ट करके अगर हम कहें, स्मॉल कंपनी के लिए पेड अप कैपिटल की लिमिट कितनी है, 4, और स्मॉल कंपनी के लिए टर्नओवर की लिमिट कितनी है, 40। तो 4 एंड 40 it's the current limit. Is this clear to everyone?
जो बेटा, तो बेटा आपके लिए एक सवाल आ रहा है, लेट्स सपोज एक कंपनी है आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड, और इस कंपनी की मैंने आपको बताया इस कंपनी के बेटा पेड अप कैपिटल आपकी आ रही है दो करोड़ की, और इस कंपनी की टर्नओवर आपकी आ रही है तीस करोड़ की। क्या ये स्मॉल है या नहीं है? अरे है या नहीं है? फिर मैंने कहा जी इस कंपनी की पेड अप कैपिटल है पांच करोड़ की, टर्नओवर है सौ करोड़ की, क्या स्मॉल है या नहीं है? फिर मैंने कहा जी इसकी पेड अप कैपिटल आ रही है दो करोड़ की, पर टर्नओवर आ रही है पचास की, स्मॉल है या नहीं है? कितने बच्चे कह सर नहीं है, कितने का सर है? ध्यान रखना बेटा, क्या ये स्मॉल होगी? नहीं, क्योंकि बेटा जो दो कंडीशन आपको दी गई है दोनों में से कोई भी कंडीशन पूरा करने से काम चलेगा या दोनों पूरी करनी पड़ेगी? दोनों क्यों पूरी करनी है? और अच्छे ध्यान रखना बेटा, इन दोनों के बीच में क्या लिखा हुआ है? एंड। तो ध्यान रखना जब भी law में कभी भी अगर वर्ड एंड आ जाए, एंड क्या होता है बेटा? कंजंक्टिव, जो दो बातों को जोड़ता है। और अगर बीच में यहां पर और आ जाता, और का इफेक्ट क्या होता है? वो होता है डिसजंक्टिव, वो दो बातों को तोड़ता है। तो ऊपर ये बात लिख लेना कि the word and is conjunctive and the word or is disjunctive. Shivam will come to that, आपको आंसर मिल जाएगा। अरे बनी कुछ बात, तो क्या आप मेरे एक और सवाल का जवाब देने को तैयार हैं? बड़ा एक कंपनी है आईजीपी प्राइवेट लिमिटेड ही, पेड अप कैपिटल मैंने आपको बता रखी है, इसकी paid up capital within limit है और इसकी पेड अप कैपिटल आ रही है तीन करोड़ की। क्लियर है? अब आगे बेटा मैंने आपको बताया इस कंपनी का अभी एक साल खत्म हुआ इक्कीस बाईस, इस साल बेटा इसकी टर्नओवर लगभग आपकी आई तीस करोड़ की। फिर एक फाइनेंशियल ईयर बेटा खत्म हुआ बाईस तेईस, और बाईस तेईस वाले साल में बेटा इसकी टर्नओवर लगभग आ गई इकतालीस करोड़ की। आपको बताना है क्या बाईस तेईस में इस कंपनी को स्मॉल मानोगे या नहीं? पेड अप कैपिटल तीन करोड़ है, टर्नओवर करंट ईयर का इकतालीस करोड़ है, क्या ये स्मॉल है या नहीं है? कितने बच्चे कह रहे सर है, कितने के सर नहीं है? ऑब्वियसली स्मॉल नहीं है, तो है या नहीं है? फिर से पूछ रहा हूं, कितने बच्चे कह रहे सर स्मॉल है, कितने कह रहे सर नहीं स्मॉल नहीं है? क्यों नहीं है बेटा? वो कह रहे सर फोर्टी वन है। अब टर्नओवर वाली लाइन दोबारा से पढ़ो, समझ में आ जाएगा। हाँ जी, स्मॉल है या नहीं है? बिल्कुल है बेटा। क्यों है? क्योंकि कोई भी कंपनी किसी पर्टिकुलर ईयर में स्मॉल है या नहीं, उसके लिए क्या आप उसकी उस साल की टर्नओवर देखोगे? नहीं, टर्नओवर कब की देखनी है? प्रीसीडिंग ईयर। तो पेड अप तो तीन थे, और क्योंकि पिछले साल की टर्नओवर कितनी थी? तीस, क्या ये स्मॉल हो जाएगी? यस। और बेटा जैसे ही अगला साल आया तेईस चौबीस, इस कंपनी की टर्नओवर आई पैंतीस करोड़ की। अब आपको बताना है जी तेईस चौबीस में ये कंपनी स्मॉल है या नहीं है?
क्यों नहीं है? क्योंकि पिछले साल की टर्नओवर कितने से टप गई? चालीस से ज्यादा। और जी अगर इसकी चौबीस पच्चीस में टर्नओवर लेट सपोज आई अड़तीस करोड़, तो क्या ये चौबीस पच्चीस में स्मॉल है या नहीं है? क्या चौबीस पच्चीस में? क्योंकि बेटा बाईस तेईस में स्मॉल थी, स्मॉल कंपनी का टैग इसे मिला हुआ था, अगले साल स्मॉल कंपनी का टैग इससे छिन गया, तो अब उससे अगले साल जब हम देख रहे हैं तो क्योंकि प्रीसीडिंग ईयर का चालीस से कम है, तो क्या इसे स्मॉल कंपनी का टैग दोबारा मिलेगा, या अगर एक बार टैग छिन गया तो फिर स्मॉल नहीं बनोगे? दैट इज जो सवाल है बेटा ये, और इस पर इंस्टीट्यूट का एमसीक्यू भी है कि जी जो स्मॉल कंपनी का क्राइटेरिया है वो आप हर साल ईयर ऑन ईयर अलग अलग चेक करोगे, या अगर एक बार स्मॉल कंपनी का टैग छिन गया तो छिन गया, फिर दोबारा स्मॉल नहीं बन सकते, क्योंकि एक बार टर्नओवर टप चुकी है। एक आंसर मेरे पास है सर, दो कॉन्सिक्यूटिव ईयर तक स्मॉल रहना पड़ेगा। अच्छा ये भी एक आंसर है, अच्छा होगा। वो कह रहे सर एक बार स्मॉल कंपनी का टैग मिल गया तो दो साल तक मिलेगा, या नहीं मिला तो दो साल तक छिन जाएगा, ऐसा कुछ कह रहा होगा बच्चा। क्या लग रहा है बेटा? law आपके सामने बेटा, मैं अपने मन से तो कुछ बताऊंगा नहीं, law आपके सामने, उसी में सारा आंसर लिखा है। बताओ जी, जितना law आपने देखा है पढ़ा है उसके हिसाब से क्या ये इस साल स्मॉल कंपनी होनी चाहिए? डेफिनेटली यस, क्योंकि करंट ईयर में स्मॉल है या नहीं उसके लिए मेरे को पिछले साल की टर्नओवर देखनी है, वो विद इन लिमिट है तो क्या ये स्मॉल हो जाएगी? डेफिनेटली यस। तो it will definitely be a small company. That is वही, क्या एक कंपनी का एक साथ ऐसा हो सकता है कि एक साल स्मॉल है फिर स्मॉल नहीं है, फिर स्मॉल है फिर स्मॉल नहीं है, दैट इज क्या ईयर ऑन ईयर क्राइटेरिया बदल सकता है? डेफिनेटली यस। तो ध्यान रखना बेटा, year on year criteria change हो सकता है। इज दिस क्लियर? बस एक सवाल यहां पर रह गया सर, इक्कीस बाईस में ये कंपनी स्मॉल है या नहीं? अगर आपको कोई डेटा चाहिए तो मेरे से मांग लेना। इक्कीस बाईस में ये स्मॉल है या नहीं, ये नहीं देखा हमने, उसके लिए हमें क्या देखना है, इसके पिछले साल का डेटा। पर जी दिक्कत यह है पिछले साल का डेटा अवेलेबल नहीं है क्योंकि ये कंपनी इनकॉर्पोरेट ही इक्कीस बाईस में हुई है। मैंने कब बताया था? मैंने तो नहीं पूछा, मेरे को तो नहीं याद पड़ता, मैं पूछा। हाँ जी, तो क्या ये इक्कीस बाईस में स्मॉल मानी जाएगी या नहीं? इनकॉर्पोरेट ही इसी साल हुई है, टर्नओवर पिछले साल की देखने, पिछला साल है ही नहीं, इनकॉर्पोरेट ही नहीं हुई थी, तो स्मॉल माने या ना माने? माने या ना माने? सीखते हैं अगले क्लास में। टेक केयर, बाय। नहीं नहीं, प्राइवेट, नॉर्मल प्राइवेट की तरह स्मॉल कंपनी का टैग है ना, पर प्राइवेट तो है ही। एक सेकंड रुक जाओ, लाइव स्टूडेंट्स को निपटा दो उसमें एक बार। लाइव स्टूडेंट्स अगर आपका कोई डाउट है तो पूछ लीजिए।
चिन्मय कह रहे डेटा इनएडिक्वेट। <laughs> हाँ चिन्मय डेटा इनएडिक्वेट तो है क्योंकि पिछला साल नहीं है, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए देखते हैं। प्रिंस टाइमिंग दो से पाँच आप किस वजह से कह रहे हो, क्या पर्पस है वो बताओ भाई, वरना सही चल रहा है बैच। वेलकम राहुल। एंड भाई जितने भी हमारे यूट्यूब पर आज बच्चे जुड़े हुए हैं बेटा, आज ही आपकी यूट्यूब पर लास्ट क्लास थी, अगली क्लास आपकी ऐप पर ही चलेगी। तो जितने भी बच्चे हमारे पास रजिस्टर्ड है सबके पास ऐप का लिंक जा चुका है, तो next class won't be on YouTube, उस चीज़ का आप ध्यान रखना। कोई डाउट अगर है बेटा पूछ लीजिए। एंड जितने भी बच्चे भाई ऐप पर क्लास देख रहे हैं, अगर आप कनेक्टेड हो, आई होप आपको क्लास देखने में कोई दिक्कत ना आई हो, द क्लास वर्कड फाइन। अपना फीडबैक मेरे को जरूर देना कि बेटा अंश जीडी पर क्लास अपलोड होने में आप ये मानकर चलना दो से तीन दिन लग सकते हैं। जनरली मेरी टीम को मैं कह देता हूँ कि आप फास्ट पेस पर अपलोड करें, पर कई बार वो डिले हो सकता है। तो एक बार जब दस पंद्रह क्लास हो चुके होंगे ना, फिर आपको इतना महसूस नहीं होगा, अभी आपको ज्यादा लगता है। उपासना के सर गूगल ड्राइव पर कब से आएगी क्लास? उपासना गूगल ड्राइव के सारे स्टूडेंट्स की क्लासेस डिस्पैच होना स्टार्ट हो गया, बस उसमें आपको केवाईसी जरूर करना है। तो आपने केवाईसी में अपना आधार कार्ड या जो भी आईसीआई का रजिस्ट्रेशन प्रूफ है वो आई होप अपलोड कर दिया हो। वो जैसे आप अपलोड करेंगे आपको फास्ट पेस पर क्लास मिल जाएगी। चलो शिवम, मैं इंटरनली इस चीज़ को डिस्कस करता हूँ। सर जीडी ऑफ क्लासेस कैसे प्रोवाइड होगी? बाकी निखिल आपके लिए जो गूगल ड्राइव का लिंक आएगा, जैसे जैसे क्लास होती जाएगी दो तीन दिन के अंदर वो उसी लिंक पर आपके पास आती रहेगी, ठीक। तो जैसे जैसे क्लास होती जाएगी इट विल बी अपलोडेड। चलो थैंक यू आदित्य। हाँ आदित्य कोई नहीं कोई नहीं, वो मजाक ही कर रहा था मैं, डोंट माइंड इट। चलिए गाइस, और कोई डाउट एज सच मेरी स्क्रीन पर नहीं है, इनकेस कोई डाउट आपका रह गया होगा तो नेक्स्ट क्लास में पूछिएगा। Take care, bye bye. Nature life app का लिंक मैं Telegram पर भी शेयर कर दूंगा।